Hello what's up guys, my name is Vinod Bahadur Thapa and आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करना चाहूंगा मेरे ऑसम चैनल thapa टेक्निकल पे। बताना चाहूंगा guys, finally the best React JS course on YouTube में लेके आ गया हूं। आप देख सकते हो guys, complete zero to hero. जी हाँ गाइस, इस वीडियो को आप एंड तक जरूर देखिएगा, आप जीरो से हीरो जरूर बन जाओगे। आप जीरो नहीं हो बट फिर भी मैं आपको हीरो जरूर बना दूंगा, ठीक है। एंड गाइस आप बहुत क्लियरली देख सकते हो कि हम हमारे इस वीडियो में फ्रॉम बेसिक टू एडवांस सब कुछ देखेंगे react का, इंक्लूडिंग हुक्स। जी हाँ गाइस, हम हुक्स भी देखने वाले, बहुत मजा आएगा। एंड गाइस हम देखेंगे पांच प्रोजेक्ट्स एंड ये पांच प्रोजेक्ट्स आपको बहुत ही ज्यादा हेल्प करेगा ये समझने के लिए कि हम react में जो भी समझ रहे हैं उसको इन रियल वर्ल्ड प्रोजेक्ट्स या एप्लीकेशन में हम कैसे इंक्लूड कर सकते हैं, उसका हम कैसे यूज कर सकते हैं, वो मैं आज आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। एंड मैं आपको लिख के देता हूं guys, at the end of this video आपको बहुत ही ज्यादा नॉलेज हो चुका होगा एंड आपको जॉब पाने से कोई नहीं रोक सकता। ऑलराइट गाइस, अब हम बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Alright guys, what is React JS, इसको बताने से पहले मैं बताना चाहूंगा कि आज हम इस वीडियो में कौन कौन से प्रोजेक्ट क्रिएट करने वाले वो मैं आपको दिखाना चाहूंगा, ताकि आप में और एक्साइटमेंट बढ़े रहे एंड आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा गाइस, आपको बहुत ही ज्यादा मजा आने वाला है। तो सबसे पहला प्रोजेक्ट, जब हम जैसे जैसे react के जो बेसिक कॉन्सेप्ट उसको समझेंगे, हम साथ ही साथ ये प्रोजेक्ट पे वर्क करेंगे ताकि हम जो भी समझ उसको इंप्लीमेंट कैसे करें, रियल वर्ल्ड में वो कैसे यूज होता है वो आपको पता चले। We have our awesome website जहां पे मॉर्निंग में हमें कौन सा खाना मिलेगा, इवनिंग में क्या मिलेगा, लंच में क्या मिलेगा, डिनर में क्या मिलेगा एंड टोटल जो ऑल है वो सब कुछ आपको यहाँ पे मिल रहा है। आप देख सकते हो जब भी मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो पेज रिफ्रेश नहीं होता। This is the beauty of your React, ठीक है। एंड ये सब कैसे होगा आपको पता चलेगा। एंड द बेस्ट पार्ट, इसको पाने के लिए सिर्फ एक लाइन का कोड एंड ये जो कार्ड है मैं सिर्फ एक कार्ड बनाऊंगा, एक कार्ड का कंटेंट लिखूंगा, ये सब कुछ ऑटोमेटिक आ जाएगा। अब वो कैसे होगा आपको वीडियो देखना पड़ेगा, ठीक है। तो और first project will be restaurant website. जैसे जैसे हम बेसिक समझेंगे इस पर काम करेंगे। एंड नाउ गाइस, जब हमारा बेसिक कंप्लीट हो जाएगा तब हम थोड़ा एडवांस आएंगे, हम हुक्स के बारे में समझेंगे, पढ़ेंगे। तब गाइस मैं आपको दो डिफरेंस दिखाना चाहूंगा with the help of use state hooks and then useReducer hooks. And then guys आपको डिसाइड करना है कि दोनों में कौन सा बेटर है, ठीक है। आप देख सकते हो जब मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो इंक्रीमेंट होता है, जब मैं इस पर क्लिक करता हूँ ये डिक्रीमेंट होता है। एंड जब मैं जीरो के नीचे जाऊंगा तो मैं चाह के भी जीरो के नीचे नहीं जा सकता, उसमें भी हम कुछ फंक्शनैलिटी यूज करेंगे। तो गाइस ये जो प्रोजेक्ट है ये हम देखेंगे with the help of use state hooks and then useReducer hooks, ठीक है। वंस आपका ये हो जाता है देन हम देखेंगे with the help of useEffect hooks. जब मैं इस पर क्लिक करूंगा तो डेटा इंक्रीमेंट हो रहा है, लेकिन एक चीज आपने नोटिस ये नहीं किया होगा कि ऊपर चैट्स थ्री मैं क्लिक करता हूँ फोर तो ऊपर भी फोर दिखाई दे रहा है। इट मीन्स जब भी आप व्हाट्सएप या फेसबुक या मैसेंजर कहीं पे भी वर्क करते हो, जब न्यू न्यू मैसेज आता है तो ऑटोमेटिक चैट्स के बाद या मैसेजेस वो वहाँ पे अपडेट होके दिखाई देता है। तो वो कैसे हो रहा होगा react की मदद से वो मैं आपको बताऊंगा। तो इस तरीके से हमारा बेसिक, हमारा हुक्स जब कंप्लीट हो जाता है देन हम हमारा प्रोजेक्ट देखेंगे, जिसमें सबसे पहला एंड बहुत ही बड़ा प्रोजेक्ट होगा गाइस आपका ये टू डू लिस्ट। ये सिर्फ टू डू लिस्ट नहीं मैं दिखाता हूँ आपको। सपोज अगर आपको मार्केट में जाना है, ग्रोसरी बाय करनी है एप्पल, तो एप्पल आ जाता है। अगर सपोज आपको मैंगो बाय करनी है, ठीक है, एंड मैं मैंगो पे क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हो मुझे मैंगो आ जा रहा है। तो इसमें अब एक चीज़ नोटिस करो गाइस, मैं इस डेटा को डिलीट कर सकता हूँ, मैं इसको एडिट भी कर सकता हूँ। अगर मुझे डिलीट करना हो तो मैं डिलीट कर दूंगा। अगर मुझे सपोज एक और लिख दिया था मैं ऑरेंज एंड ऐड कर रहा हूँ, तो एक साथ मैं इन सबको रिमूव भी कर सकता हूँ। एंड सपोज कल के दिन मेरे को सिर्फ एक ही डेटा लेना था, लेकिन मुझे पता चला मुझे मैंगो सिर्फ नहीं, मुझे ग्रीन मैंगो चाहिए, हरे मैंगो, कच्चे आम चाहिए। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे इस पर जब क्लिक करता हूँ, बूम गाइस, देखो आइकन चेंज हो गया, मैंगो ऑटोमेटिक इधर आ गया। मैं यहाँ पे चल के इस तरीके से ग्रीन लिख दूंगा एंड अगेन इस पर क्लिक कर दूंगा एंड बूम, वापस मैंने सिर्फ उसी डेटा को ना तो कुछ एक ऐड किया ना तो कुछ डिलीट किया, उसको मैंने अपडेट भी कर दिया। तो वो सारे फंक्शनैलिटी जो कर्ड ऑपरेशन होता है, क्रिएट, रीड, अपडेट, डिलीट, वो सब कुछ इस एक वीडियो में। And the best part, and the best part हो तो मैं बताना ही भूल गया, एंड that is अगर मैं एप्पल पे क्लिक करता हूँ, कल के दिन अगर मैंने रिफ्रेश की गाइस एंड बूम गाइस, आप देख सकते हो कि इसको मैं चाहूँ अब जितना भी रिफ्रेश करूँ डेटा हमेशा मुझे वहीं पे मिलने वाला। तो हम इसमें लोकल स्टोरेज भी यूज़ करेंगे, ठीक है। एंड then guys हमारा मेन प्रोजेक्ट होने जा रहा है हमारा वेदर एप्लीकेशन ऐप, जहां पे हम रियल वर्ल्ड एपीआई के साथ वर्क करेंगे। एंड ये जो डेटा आप दिखाई दे रहा है आपको पुणे का दिखाई दे रहा है, पुणे का टेम्परेचर, पुणे में कब सनसेट होगी, ह्यूमिडिटी कितनी है, प्रेशर कितना है, विंड का क्या है, एंड मेरा करंट आप डेट एंड टाइम देख सकते हो। मैं वापस रिफ्रेश करूंगा फिर भी मुझे डेटा आ रहा है। सिर्फ पुणे ही क्यों, अगर मैं मुंबई लिखता हूँ एंड बूम गाइस, मुझे मुंबई का डेटा आप देख सकते हो, आइकन चेंज हो जाता है, हेज मुंबई कहाँ है इंडिया में, डेट टाइम सनसेट कब होगा, सारा डेटा जो भी कुछ हमें मिल रहा है वो रियल वर्ल्ड एपीआई के थ्रू मिल रहा है। वो एपीआई के साथ कैसे वर्क करना है, वो एपीआई आप कैसे गेट कर सकते हो, एपीआई की कैसे ये complete user interface awesome website आप क्रिएट कर सकते हो with the help of React JS, वो सब कुछ गाइस आज हम सिर्फ इस एक वीडियो में देखेंगे। सो एंड सिर्फ इंडिया का ही नहीं गाइस, आप चाहो तो बाहर देश का भी कर सकते हो। जैसे कि मैं पोखरा में बॉर्न हुआ, ठीक है, नेपाल में, तो मैं अगर मैं इस तरीके से पोखरा लिख देता हूँ, सर्च करता हूँ एंड बूम गाइस, आप देख सकते हो पोखरा एंड एनपी दिखा रहा है, मतलब Nepal, clouds, timing, wind, pressure, सब कुछ, सनसेट आपको बता रहा है कितने बजे होगा। एंड उसी तरीके से गाइस आप नेपाल क्या टोक्यो, लंदन, आपको जहां जो लिखना गाइस आप सब कुछ लिख सकते हो। देखो सब कुछ आपको यहाँ पे टोक्यो जापान बता रहा है। सो ये बहुत ही ज़्यादा ऑसम प्रोजेक्ट होने वाला है क्योंकि रियल वर्ल्ड एपीआई है, इसमें एपीआई के साथ कैसे वर्क करना है, कैसे आप ऑसम यूजर इंटरफेस क्रिएट कर सकते हो, सब कुछ आज हम सिर्फ इस एक वीडियो में देखेंगे। सो गाइस आपको इन सारे प्रोजेक्ट में सबसे बेस्ट प्रोजेक्ट कौन सा लगा नीचे कमेंट करके जरूर बताना। वीडियो को एंड तक जरूर देखिए, आपको बहुत कुछ सीखने मिलने वाला, आपको बहुत ही ज़्यादा मजा आने वाला है। And the best part, source code बिल्कुल फ्री है, तो आपको बिल्कुल टेंशन नहीं लेना। ऑलराइट गाइस, अब हम बिना किसी देरी के अपने वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। ऑलराइट गाइस, अब हमें देखना है कि what is the history of React JS and ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप देख सकते हो सबसे पहले 2010 में the first sign of React. जी हाँ गाइस, 2010 में क्या हुआ, फेसबुक ने गाइस पीएचपी के स्टैक में उन्होंने एक न्यू कॉन्सेप्ट को इंट्रोड्यूस किया जिसका नाम था XHP लेटर ऑन यही जो एस एक्स पी था गाइस, इसकी मदद से उन्होंने क्रिएट किया कंपोजिट कंपोनेंट्स। कंपोनेंट्स को ध्यान से सुनिएगा। एंड लेटर यही जो कंपोजिट कंपोनेंट था उसको एज अ सिंटैक्स उन्होंने react पे इंट्रोड्यूस करवाया था, ठीक है। ठीक उसके एक साल बाद like in 2011 and early prototype of React. And guys 2011 ही वो साल था जब फेसबुक के एक डेवलपर जॉर्डन वॉक को ये रियलाइज हुआ कि we need something big. Something big मतलब यूजर जब भी वेबसाइट के साथ इंटरेक्ट करता तो कुछ ऐसा हो जिससे यूजर जल्दी ना जाए, उस वेबसाइट के साथ चिपक के बैठे रहे, like we have our Instagram, ठीक है। तो आप देख सकते हो जॉर्डन वॉक वो सॉफ्टवेयर इंजीनियर थे जिन्होंने react को क्रिएट किया। एंड react का जो पहला वर्जन क्रिएट किया था उसका नाम इन्होंने रखा था फैक्स js. आप देख सकते हो यहाँ पे फैक्स js, ठीक है। एंड उसको उन्होंने इंप्लीमेंट किया था सर्च फीड में फेसबुक पे। देन लेटर ऑन उसको उन्होंने हमारा जो न्यूज़ फीड है वहाँ पे जो इन्फिनिट स्क्रॉल वाला जो इफेक्ट है वहाँ पे इसको इंट्रोड्यूस करवाया था। ठीक उसके एक साल बाद गाइस 2012 में something new had started at Facebook. Facebook में समथिंग बहुत ही बड़ा कुछ स्टार्ट हुआ था। एंड 2012 ही वो साल था जब फेसबुक ने इंस्टाग्राम को एक्वायर कर लिया था, उसको खरीद लिया था, ठीक है। एंड आप देख सकते हो Facebook acquire Instagram, consequently React just became the innovation that Instagram needed. आज के टाइम में गाइस फेसबुक से ज़्यादा लोग इंस्टाग्राम पे चिपके रहते हैं। एंड उसका बेस्ट पार्ट ये है क्योंकि वो बहुत ही ज़्यादा सिंपल, जिसमें ज़्यादा कुछ एड्स आते नहीं हैं। एंड मैं अगर आपको अपना दिखाऊं, यहाँ पे मैं चलता हूँ, आप देख सकते हो गाइस thapa टेक्निकल इंस्टाग्राम जरूर फॉलो कर लीजिएगा। यहाँ पे गाइस आप नोटिस करना, ये जो स्क्रॉल बार आपको दिख रहा है, ठीक है, मैं अगर एकदम बॉटम पे जाता हूँ, ये कभी बॉटम पे जाएगा नहीं, ये ऑटोमेटिक ऊपर आ जाएगा। ध्यान से देखो, ऑलराइट, आपने देखा गाइस ये ऑटोमेटिक ऊपर आ जाता है क्योंकि जब तक मेरे कंटेंट खत्म नहीं हो जाते गाइस ये स्क्रॉल खत्म नहीं होने वाला। जैसे नीचे आऊंगा वापस ऊपर आ जाएगा। सो इससे होगा ये कि गाइस यूजर वेबसाइट के साथ चिपका रहेगा, ओह माय गॉड और क्या हो सकता है, ऑलराइट, ओ, मतलब इस तरीके से गाइस यूजर चिपक के बैठा रहेगा क्योंकि हम उसको खत्म होने ही नहीं देंगे। इंस्टाग्राम कभी कंटेंट को खत्म होने ही नहीं देगा। ये तो फिर भी मेरा प्रोफाइल, अपना प्रोफाइल कौन नहीं देखेगा, दूसरे का ही देखेंगे, राइट। तो डेटा कभी खत्म नहीं होता। तो गाइस ये react के कारण पॉसिबल हुआ इन्फिनिट स्क्रॉल एंड बहुत सारे ऑसम चीज़ें, ठीक है। एंड सबसे ज़्यादा तहलका तब मचा दुनिया के नज़रों में जब 2013, ठीक एक साल बाद उन्होंने इसको गाइस पब्लिकली रिलीज कर दिया। इसका मतलब ये कि now Facebook publicly open source, open source React JS in May 2013। 2013 में फेसबुक ने React JS को ओपन सोर्स कर दिया। एंड उसके बाद गाइस आपको मालूम है तहलका मच गया। एंड आज के टाइम में guys React JS is one of the most, most valuable and most use front end library, ठीक है। फ्रेमवर्क को भी इसने टक्कर दे चुका है, like we have Angular, Vue, Svelte. So this is it guys, history इतना ही था। एंड लेटर ऑन तो आपको मालूम है गाइस, अगर ये इतना फेमस नहीं हुआ था तो मैं इसके ऊपर वीडियो नहीं बनाता, आप वीडियो नहीं देख रहे होते। ये आज के टाइम में one of the best front end library जो आपको आना ही चाहिए, ठीक है। तो गाइस अब हम समझते हैं what is React JS, and उसको समझने के लिए सबसे बेस्ट प्लेस रहेगा React JS का अपना खुद का ऑफिशियल वेबसाइट। तो अगर आपसे कोई पूछे what is react, आपको सिर्फ दो इसके डेफिनेशन देने एंड दैट्स इट, बात खत्म। एंड वो जो दो डेफिनेशन होगा, सबसे पहला that is React is a JavaScript library for building, for creating awesome website, awesome user interface, ठीक है।
तो ये जो डेफिनेशन है it is more than enough. इतना आपको समझना है, react फ्रेमवर्क नहीं है, ये जावास्क्रिप्ट की एक लाइब्रेरी है। लाइब्रेरी मतलब now there is no more dependency कि हाँ भाई ये घर का ढांचा ऐसा है तो ऐसा ही चाहिए मुझे, नहीं भाई। लाइब्रेरी मतलब जैसे जेक्वेरी, जब आपको मन हो कि जेक्वेरी के थ्रू मुझे अगर कुछ कॉल करना हो तो आप उसको यूज़ कर सकते हैं। सेम react भी एक लाइब्रेरी है, but it is more than jQuery, right. jQuery से बहुत ही बड़ा है, बहुत ही ज़्यादा एडवांस है, बहुत ही कुछ हमें इसमें मिलने वाला है। तो react की मदद से आप awesome website, awesome user interface create कर सकते हो। And we all know what is the difference between user interface and then user experience, ठीक है। जब भी आप इंटरनेट ओपन करते हो एंड जब भी आप W W W dot X Y Z dot com कुछ भी लिखते हो तो एक वेबसाइट आपके सामने ओपन हो जाता है। लाइक यहाँ पे हमने लिखा react JS dot O R G, तो ये एक मेरे सामने वेबसाइट आ चुका है। इस वेबसाइट में क्या है, सिर्फ यही वेबसाइट नहीं, बाकी के वेबसाइट में क्या होगा, आपका एक कंटेंट, ठीक है, सिंपल जो एच टी एम एल में हम लिखते हैं। देन गाइस आपके कुछ बटन्स, आपके उसमें कुछ इमेजेस होंगे, कुछ उसमें गिफ्ट्स होंगे, कुछ कोड एडिटर जैसे यहाँ पे दिखाई दे रहा है वही होगा, उससे ज़्यादा कुछ होगा नहीं होगा। तो ये सब कुछ आपको जो दिखाई दे रहा है उसको हम बोलते हैं कंटेंट ऑन इंटरनेट, एंड वही कहलाता है गाइस आपका यूजर इंटरफेस। तो जो कुछ भी आपको यहाँ पे अभी दिखाई दे रहा है आपके स्क्रीन पे, वो आपका कहलाता है user interface, UI design, UI developer. तभी यूआई डिजाइन, यूआई डेवलपर बोलते हैं ना, वो लोग react का कोड नहीं लिखते, फोटोशॉप, एडोबी एक्सडी, फिग्मा के थ्रू बना देते हैं, एंड देन हमें उसको react के थ्रू ये सब हम अब क्रिएट कर सकते हैं। जो पहले हम H T M L C S S से करते थे, वो अब मैं react के थ्रू, प्योर react के थ्रू ये सब कुछ कर सकता हूँ। तो आई होप आपको पता चल गया होगा कि जो भी वेबसाइट आपको दिख रहा है वो अब आप react के थ्रू क्रिएट कर सकते हो। यूजर इंटरफेस मतलब ये जो कुछ आपको दिखाई दे रहा है। एंड सेकंड डेफिनेशन जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, and that is React is all about your component. React is all about your component, बस that's it. What is component? छोटी छोटी चीज़ों को मिला के एक ग्रुप बनाना, that is your component. What is component, how to deal with component, how to create component, what is next state component, ये सब कुछ अगर आपको पता चल गया, you will be the next master of React JS. मैं लिख के देता हूँ, एंड इस वीडियो को आप एंड तक जरूर देखिएगा, and you will be one of the master of React JS later on. तो वो आप कितनी हार्डवर्क करते हो, आप कितना प्रैक्टिस करते हो, उस पर डिपेंड करेगा, क्योंकि अभी मैं जितना भी आपको समझाऊंगा आपको समझेगा, आपको बहुत मज़ा भी आ रहा होगा, बट आफ्टर वन मंथ टू मंथ आप भूल जाओगे यार क्या था ये, होता है ये, होता है ये, इट्स टोटली नॉर्मल, ठीक है। सो व्हाट इज कंपोनेंट? तो कंपोनेंट का बेसिक फंडा ये था, do not repeat yourself, that's it. And what is do not repeat yourself? ये जो फंडा है throughout this series, I mean throughout this video, ये कंप्लीट बहुत लंबा वीडियो होने जा रहा है। मैं आपको बताऊंगा कि कैसे सेम पीस ऑफ कोड जो आप बार बार रिपीट कर रहे हो उसको सिर्फ एक लाइन से आप कंप्लीट कर सकते हो। आप बहुत क्लियरली देख सकते हो यहाँ पे वी हैव अ कंपोनेंट्स, ये देखो डेक्लेरेटिव एक हेडिंग है, एंड देन वी हैव कुछ पैराग्राफ, एंड देन अगेन यहाँ पे एक पैराग्राफ है। सेम चीज सेम स्टाइल यहाँ पे रिपीट हो रहा है। कंपोनेंट आपका एक हेडिंग है, ये आपका एक पैराग्राफ है, ये आपका एक हेडिंग है, ये आपका एक पैराग्राफ है। तो एक बार अगर मैंने एक हेडिंग एक पैराग्राफ बना लिया और इसको एक डिव के अंदर मैंने रख दी, आई होप आपको एटलीस्ट एच टी एम एल आ रहा है, मैं जो कुछ भी बोल रहा हूँ, like what is div tag, heading tag, paragraph tag, image tag, ठीक है, तो वंस आपने ये एक डिव बना लिया, ठीक है, ये वाला जो भी पोर्शन है इतना, तो आप खुद देखो ना ये एंड ये कुछ चेंजेस है, कुछ चेंज नहीं, खाली एक चीज़ चेंज हो रहा है, दैट इज कंटेंट। कंटेंट हम कुछ भी लिख सकते हैं, सिर्फ कंटेंट चेंज हो रहा है, बाकी इसका स्टाइल, इसका जो यूजर इंटरफेस, अब आपको पता चल गया this is your user interface, जो एक यूजर को जो दिखाई दे रहा है सब कुछ सेम है, खाली कंटेंट चेंज हो रहा है। लेकिन अगर मैं H T M L and C S S के थ्रू करता, मुझे इनको बार बार रिपीट करना पड़ता, बट react में रिपीट नहीं करना। react में बस एक बार आपने ये एक डिव बना लिया ना, ये दो ऑटोमेटिक हो जाएगा। एंड I know आप सोच रहे होंगे वो ऑटोमेटिक कैसे होगा भाई, ऑटोमेटिक कुछ नहीं होता है, हमें कोड लिखना पड़ता है, लेकिन बहुत ही कम कोड, आप कह सकते हो एक या दो लाइन के कोड से ये ऑटोमेटिक आ जाएंगे। एंड डोंट वरी, वो सब कुछ हम देखेंगे धीरे धीरे, ठीक है। एंड सेम चीज़ अगर आप इस वेबसाइट को बहुत ध्यान से देखोगे, it is all about your component. Same heading, आपका एक पैराग्राफ, आपको यहाँ पे कोड एडिटर दिख रहा है एंड देन यहाँ पे आपको रिजल्ट आ रहा है। एक बार अगर आपने ये कंप्लीट पूरा बना लिया, ठीक है, ये पूरा का पूरा जो देख पा रहे हो ये कंप्लीट बना लिया, तो सेम वही है, सेम वही है, तो आप देख रहे हो, मतलब ये भी सेम वही है। तो एक डिव अगर आपने बना लिया यहाँ पे, तो बाकी सब नीचे वही सेम चीज़ रिपीट हो रहा है, खाली चेंज हो रहा है तो कंटेंट चेंज हो रहा है। लाइक यहाँ पे एक कंपोनेंट यूजिंग एक्सटर्नल, यहाँ पे खाली एन एप्लीकेशन लिखा, बाकी इसका जो स्टाइल है, इसका जो फॉन्ट है, बाकी जो लुक है, जो फील है, जो यूजर इंटरफेस है, सब कुछ सेम है। तो यहाँ पे do not repeat yourself का फंडा आएगा, कंपोनेंट्स का फंडा आएगा, जो कि react का मेन सेंटर ऑफ पॉइंट है कंपोनेंट्स, उसके थ्रू हम सिर्फ एक कोड लिखेंगे, हमारा सारा काम हो जाएगा। So this is it guys, and I hope आपको पता चल गया what is React. And throughout this video आपको और एकदम अच्छे से प्रैक्टिकली पता चल जाएगा कि व्हाट इज कंपोनेंट, react क्या है, सब कुछ आपको पता चल जाएगा। एंड दूसरा क्यों हम react यूज़ करें बोलने से गाइस, इसका एडवांटेज फेसबुक ने क्रिएट किया, इसको जब ओपन सोर्स कर दिया, नाउ आप गिटहब पे चेक कर सकते हो कितने फॉक्स है, इसको कितने लाइक्स है, ठीक है। So this is it guys. अब हम बिना किसी देरी के अपने वेबसाइट पे चलते हैं and that is thapa technical dot com, क्योंकि मैंने इसमें सब कुछ ऑलरेडी लिख चुका है। ऑल राइट गाइस, अब हम बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं बताना चाहूँगा ऑलरेडी अपने ऑसम वेबसाइट thapa टेक्निकल पे मैंने आज के दिन हम क्या-क्या करने वाले एंड बिल्कुल सोर्स कोड एकदम फ्री में सब ऐड कर चुका हूँ गाइस। तो हम इसी को फॉलो करेंगे एंड स्टेप बाय स्टेप समझेंगे कि क्या है क्या नहीं है, ठीक है। तो आप बहुत क्लियरली देख सकते हो गाइस, आज का वीडियो इसलिए भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि हम react का लेटेस्ट वर्जन दैट इज 17.0.2 हम इस पे वर्क करने वाले। तो इसको इंस्टॉल करने से पहले, इस पे वर्क करने से पहले हमें क्या-क्या प्री रिक्विजिट है उसको समझना बहुत जरूरी है, ठीक है। तो हम बहुत क्लियरली देख सकते हैं यहाँ पे लिखा कि install the recommended version of Node JS. तो मैंने ऑलरेडी यहाँ पे प्रोवाइड कर रखा, आपको खाली इस पे क्लिक करना है and this is it. You know, अगर आप मैक यूजर हो या लिनक्स यूजर हो या मेरी तरह विंडोज हो तो सभी के लिए ये अवेलेबल है। लेटेस्ट फ्यूचर पे नहीं, हम जाएंगे रिकमेंडेड फॉर मोस्ट यूजर, आपको इसको डाउनलोड कर देना है। आप देख सकते हो गाइस ये 29.2 एमबी का है। ये जब डाउनलोड हो जाता है गाइस आप सिंपली इसको इंस्टॉल कीजिएगा एंड जब आप इंस्टॉल कर लेते हो इट्स सुपर डुपर ईजी, ठीक है। आपको जस्ट मेक श्योर करना है कि आपके सिस्टम पे इंस्टॉल हो गया एंड टू मेक श्योर कि इंस्टॉल हुआ या नहीं we need to type node hyphen v. Already यहाँ सब कुछ है। हम क्या करेंगे गाइस, अगर आपके पास वी एस कोड एडिटर नहीं है तो आप सी एन डी ओपन कर सकते हो।
Else we gonna use V S code editor, ठीक है। कहीं पे भी आप V S code editor open कीजिए, खाली कंट्रोल एंड then backtick आपको प्रेस करना है, तो आपको गाइस इस तरीके से आपका टर्मिनल दिखाई देता है। मैं थोड़ा जूम कर देता हूँ आप लोगों के लिए थोड़ी देर के लिए, ठीक है। यहाँ पे गाइस आपको क्या लिखना है, नोड, सिंपल यहाँ पे मैं चलता हूँ, इस तरीके से आपको लिख देना है node hyphen and then V, basically node का वर्जन चेक कर रहे हैं एंड बूम गाइस, अगर आपका नोड का वर्जन 10 से ऊपर है या अगर आपको इस तरीके से वर्जन दिखाई देता है, इट मीन्स कि गाइस नोड प्रॉपरली इंस्टॉल हो गया है। अब हम इसमें अपना react एप्लीकेशन इंस्टॉल कर सकते हैं एंड ऑसम वेबसाइट हम क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं एंड सेम वही चीज़ मैं यहाँ पे भी करके दिखा देता हूँ, जूम कर देता हूँ थोड़ी देर के लिए। मैं यहाँ पे सिंपली लिख देता हूँ नोड हाइफन वी एंड आप देख सकते हो अगर वी एस कोड एडिटर नहीं है, अगर आप सबलाइम में यूज़ करना चाहते हो तो आप सिंपली इस तरीके से चेक कर सकते हो। दो ऑप्शन मैंने आपको बता दिया, ठीक है। एंड नाउ जो थर्ड पॉइंट बोलता है what is react, हमने ऑलरेडी समझ चुका है what is react, ठीक है। एंड react काम आता है ऑसम वेबसाइट यूजर इंटरफेस को बिल्ड करने के लिए। सिंपल ये फ्रेमवर्क नहीं है, ये एक लाइब्रेरी है, ठीक है। चलो ये मेरा पार्ट कंप्लीट हो चुका है। और गाइस नाउ फोर्थ बोलता है how to install React JS. मैंने ऑलरेडी कमांड यहाँ पे ऑलरेडी सब कुछ लिख के रखा हुआ है, ठीक है। पहले हम यूज करते थे नोड पैकेज मैनेजर एनपीएम, ठीक है, जो कि ग्लोबल इंस्टॉल कर देता था। बट नाउ गाइस उससे भी बहुत बेटर ऑप्शन हमारे पास है, दैट इज एनपीएक्स। ये नोड पैकेज मैनेजर का ही एक अंश है, ठीक है, जहां पे सिंपली एनपीएक्स क्या करता है, ठीक है, आपको रन करना है, आपको टेस्ट करना है, सिर्फ आप एनपीएक्स लिखिए, आपका वो इन्वायरमेंट क्रिएट करके दे देगा। ये ग्लोबली कुछ नहीं होने वाला, सिर्फ एक प्रोजेक्ट का ये अपना काम करके दे देगा, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, इसको हमें टाइप करना है ना। उससे पहले अब कौन सा कोड एडिटर हम यूज़ करें, ठीक है। मैं गाइस रिकमेंड करना चाहूँगा for this project V S code editor, ठीक है। सिंपली आप देख सकते हो मैंने ऑलरेडी इसके ऊपर वीडियो अपलोड कर चुका हूँ। सिंपली वीएस कोड एडिटर पे जाना है एंड डोंट वरी, उसका जो लिंक है, ठीक है, कैसे आप इंस्टॉल कर सकते हो मैं आपको बता दूंगा। यहाँ पे देखिए डाउनलोड है, यहाँ पे आप देख सकते हो डाउनलोड फॉर विंडोज, नहीं तो आप मैक या लिनक्स। सिंपली डाउनलोड करना है, इस तरीके से आप आ जाओगे, सिंपल है, ठीक है, एकदम बेसिक है ये। एंड देन आपको क्या करना है गाइस, आपको control and then back tick press करना है, ठीक है। आप देख सकते हो गाइस मैं ई ड्राइव के अंदर हूँ, react एक मेरा फोल्डर है, उसके अंदर एक और फोल्डर है दैट इज react 2021। It doesn't matter कि मैं किस फोल्डर में वर्क कर रहा हूँ, आप कोई भी फोल्डर ओपन कीजिए। आपको क्या करना है गाइस, आप लिख दीजिए M K D I R make directory, थोड़ा सा और जूम कर देता हूँ आप लोगों के लिए। हम एक फोल्डर क्रिएट करेंगे यहाँ पे, सो मैं लिख देता हूँ इस तरीके से गाइस, मैं सिंपली गाइस यहाँ पे इस तरीके से लिख देता हूँ complete hyphen react hyphen all right hyphen जाऊंगा, you know 2021, complete react in 2021, this is it. तो अब मैं अगर डी आई आर करता हूँ, आप देख सकते हो गाइस मेरे पास वो बन के रेडी हो चुका है, complete underscore react underscore twenty twenty one. अब भी जस्ट आपके सामने मैंने एक न्यू फोल्डर क्रिएट कर ली है। अब इस फोल्डर के अंदर हम अपना react का एप्लीकेशन क्रिएट करेंगे, ठीक है। एंड वो कैसे क्रिएट करना है उसके लिए we need to write N P X create react app and then आपका ऐप का नाम, आप कुछ भी लिख सकते हो। सो कैसे एन पी एक्स, ठीक है, क्रिएट हाइफन React and then app and then यहाँ पे गाइस अपना ऐप का नाम हम लिखते हैं गाइस और react, ठीक है, मैं लिख देता हूँ thapa, react thapa ऐप, कुछ भी लिख सकते हो आप, आप अपना नाम लिखिए, react आपका नाम देन ऐप, बस एंटर हिट कर दीजिए। तो guys now it's totally depend on your system कि आपका सिस्टम का जो आप कह सकते हो प्रोसेसर या आपका जो सीपीयू कितना स्पीड है, कितना फास्ट है, उसके बेसिस पे एल्स पाँच मिनट भी लग सकता है, दस मिनट भी, एक मिनट भी। ऑलराइट गाइस, तो आप देख सकते हो कि ये एकदम प्रॉपरली इंस्टॉल हो चुका है, ठीक है। इस तरीके से आपको कुछ दिखाई देता है, ये ऑलरेडी हमें बता रहा है कि आप क्या कर सकते हो, ठीक है। सेम कोड मैंने यहाँ पे लिखा है कि वंस जब आपका इंस्टॉल हो जाता है देन आपको अपना जो ऐप है जो भी आपने क्रिएट किया उसके अंदर आपको आना होगा with the help of CD, ठीक है। यहाँ पे भी इन्होंने बताया हुआ है कि सीडी अभी जस्ट मैंने जो क्रिएट किया था। गाइस फोल्डर के अंदर जाने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा अभी जस्ट हमने ये जो भी ऐप लिखा है वो ऑलरेडी यहाँ पे क्रिएट हो चुका है, आप देख सकते हो। मैं क्या करना चाहूँगा, मैं सिर्फ इसको ओपन करना चाहूँगा, ठीक है, बाकी दूसरे मुझे मतलब नहीं। मैं यहाँ पे चलता हूँ, ओपन फोल्डर में करता हूँ, आप देख सकते हो कि गाइस इसके अंदर है react 2021 एंड इस पोर्शन को मैं क्लिक करता हूँ and this is it. Now आपके सामने सिर्फ और सिर्फ कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहा होगा वेलकम, आपको ये देखो react Thapa app and this is it. तो अब हमने सिर्फ हमने जो ऐप क्रिएट किया था गाइस उसको मैंने ओपन कर लिया, बाय डिफॉल्ट जो है सो है, लेकिन मुझे यहाँ पे इसको रन करना है ना, तो सी डी मैं आपको दिखाता हूँ, देखो आपको लिखना पड़ेगा डी आई आर, तो हमें मिल रहा है कि react thapa ऐप एक है करके। तो इस तरीके से मैंने टैब प्रेस की, ऑटोमेटिक आ गया। नाउ अब मैं अपने प्रोजेक्ट के अंदर आ चुका हूँ, मुझे इसको रन करना है एंड मैं बहुत इजीली रन कर सकता हूँ with the help of N P M और यान स्टार्ट, ठीक है। आपको याद होगा हमें इसने रिकमेंड किया था यान, तो we will go with yarn, ठीक है। Both are almost same, yarn में कुछ और एक्स्ट्रा फंक्शनैलिटी मिलती है, अगेन शॉर्टकट की तरह like we have our N P X. तो N yarn and then start आपको लिख देना है, बीच में स्पेस देना है and this is it. The moment आप ये करते हो गाइस, आपका हेलो वर्ल्ड करके जो ये एप्लीकेशन है वो स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। तो ये जो वी एस कोड एडिटर इसको मैं हटा देता हूँ, हमने ऑलरेडी समझ चुका है what is react, ठीक है, कंपोनेंट बेस्ड सब कुछ, इसको भी मैं हटा देता हूँ। नोड js को मैं हटा देता हूँ, इसकी मुझे नीड है, एंड ये जो पोर्शन इसको भी मैं हटा देता हूँ, ठीक है। एंड बूम गाइस, आप देख सकते हो कि हमारा react का एप्लीकेशन फाइनली रन हो चुका है, बहुत ऑसम है, ठीक है। एंड दिस इज इट, इतना ही था इसका। तो अभी मैं क्या करता हूँ, इसको कम जूम कर देता हूँ एक और बार, चलो ठीक है। उसको गाइस मैंने सिंपली हाइड कर दी है, ठीक है। अब हम यहाँ पे चलते हैं, अब देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्या है। नेक्स्ट बोलते हैं अंडरस्टैंड द फोल्डर स्ट्रक्चर, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि इसका फोल्डर स्ट्रक्चर कैसा होगा, ठीक है। थोड़ा सा और जूम कर देता हूँ, आप देख सकते हो we have this public folder, यहाँ पे नोट मॉड्यूल्स, इससे ये पता चलता है कि हमारे इस प्रोजेक्ट में हमने कौन कौन से डिपेंडेंसी को ऐड कर रखी है। आप देख सकते हो वी हैव दिस react का लेटेस्ट वर्जन 17.0.2। आप अगर फ्यूचर में देख रहे हो एंड इन केस कुछ you know नहीं हो पा रहा, रन नहीं हो पा रहा, तो जो मेरा वर्जन दिखता है आप उसी को इंस्टॉल कीजिएगा। React हाइफन डोम है, react हाइफन स्क्रिप्ट है एंड देन वेब वाइटल्स, ये ज़्यादा कुछ ये बाय डिफॉल्ट आता ही आता है ये तो, ठीक है। एंड देन गाइस हमारे सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि ये जो पार्ट आपको दिख रहा है रन होते हुए, ये जो आइकन जो रोटेट कर रहा है कहाँ से दिख रहा है वो, ठीक है।
सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है आपका सोर्स फोल्डर एंड then आपका पब्लिक फोल्डर। पब्लिक फोल्डर को 90% केस में हम टच भी नहीं करेंगे, कुछ चीज़ें जो बस इंक्लूड करेंगे, बाकी कुछ नहीं करेंगे। And then we have our source folder, ठीक है। मैं आप लोगों को दिखाना चाहूँगा सोर्स फोल्डर पे सिंपली वही देखो इंडेक्स डॉट js, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये जो कुछ भी आपको दिखता है इसको आप हटा दो बस, ठीक है। इस तरीके से एज इट इज पड़ा हुआ है। And then we have our index dot C S S, dot C S S आपको मालूम है क्या होता है, app dot J S and बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, अभी थोड़ी देर में बताता हूँ। And then app dot C S S, dot C S S मतलब आपका normal C S S file, dot J S मतलब आपका जावास्क्रिप्ट का फाइल, एंड डॉट js मतलब ही आपका react का फाइल होता है यहाँ पे, ठीक है। एंड पब्लिक पे जाके index dot H T M L, क्योंकि अगर आपने वेबसाइट कभी भी क्रिएट किया डॉट एच टी एम एल ही है वो पेज जिसको हम होस्ट करते हैं, जो रन करता है, एंड इंटरनेट की दुनिया बस ही आपका डॉट एच टी एम एल के ऊपर ही है, ठीक है। एंड दिस इज इट, इतना ही था, ये index dot H T M L यहाँ पे पड़ा है। अब सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये कि ये मुझे दिख कैसे रहा है एंड हमारा react project रन कैसे हो रहा है, ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले क्या होता है guys, we have our app dot J S, ठीक है। ऐप डॉट js पे हमने जो कुछ भी लिखा रहा, हमारा जो एप्लीकेशन है इस पे हमने जो कुछ भी लिखा वो बेसिकली आपको यहाँ पे दिख रहा है। लाइक ये जो आइकन है, ये देखो आपका लोगो, ठीक है, ये लोगो मैं हटा दूँ तो गाइस आप देखोगे ये आपको दिखेगा नहीं। एंड हाँ, अभी एक चीज़ आपने नोटिस किया होगा कि मैं यहाँ पे चलता हूँ, कंट्रोल एस सेव करता हूँ, ये मुझे मिल रहा है, लेकिन इसको मैं जैसे ही हटा देता हूँ गाइस वो भी हट जाता है, तो ये ऑटोमेटिक रिफ्रेश हो जाता है, ठीक है। दिस इज इट, ये आपका लोगो, ये आपका जो भी एंड सेव टू रिलोड वो आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है। एंड देन बाकी ये एंकर टैग आपका ये जो लर्न react आपको मिल रहा है, ठीक है। तो इतना तो पता चल गया कि ऐप डॉट js के अंदर जो कुछ भी है वो आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है। लेकिन ऐप डॉट js में ऐसा क्या था जिसके थ्रू मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है, क्योंकि इसका तो हमने कुछ किया ही नहीं है, ना ही ये डॉट एच टी एम एल का फाइल है, सीधी बात है कि नहीं। तो मैं आपको बताता हूँ, ध्यान से देखिए एकदम। हाँ, जब हम इस तरीके से यहाँ पे काम कर रहे हैं ऐप डॉट js पे, हमने ऑलरेडी समझा था React is all about your component. तो बेसिकली ये एक कंपोनेंट है, सिर्फ एक कंपोनेंट है जो बस हमें दिखाई दे रहा है, कुछ नहीं कर रहा है। ये एक कंपोनेंट है जो सिर्फ दिखाने का काम कर रहा है। हमने ये जो मेरा कंपोनेंट है app component, basically app function, उसको हमने यहाँ पे एक्सपोर्ट किया हुआ है, export default and then app. अब हम चलेंगे हमारे इंडेक्स पे, सोर्स के अंदर ही हमारा इंडेक्स करके एक और फाइल है, जहां पे अब आप ध्यान से देखोगे तो ये जो ऐप डॉट js है उसको मैंने यहाँ पे किया इंपोर्ट। अभी हम थोड़ी देर में देखेंगे जब हम अपना पहला कंपोनेंट क्रिएट करेंगे, लेकिन ये हल्का बता रहा हूँ, यहाँ पे हमने उसको किया इंपोर्ट। इस कंपोनेंट को मुझे चाहिए था दुनिया को दिखाने के लिए in the form of website, तो मुझे इंडेक्स डॉट js में मैंने उसको गेट किया एंड वो जो हम गेट करते वो करते with the help of import, जो कि एक्मास्क्रिप्ट 2015 का ही एक पार्ट था। सिंपल, ये react का कुछ लेना देना नहीं है इसमें, ठीक है। लेकिन हमें इस तरीके से इसको गेट करना था उस ऐप वाले पेज को, उस ऐप वाले कंपोनेंट को। एंड देन आपको react डोम डॉट रेंडर लिखना है। बेसिकली ये देखो, ये बाय डिफॉल्ट दो ऐसे पैकेज है जो हमें react जब हम इंस्टॉल करते हैं ऑटोमेटिक मिल जाता है, ठीक है।
तो react डोम डॉट रेंडर मतलब दिखाओ, दिखाओ, ठीक है। तो react डोम डॉट रेंडर मतलब दिखाओ ऐप कंपोनेंट को। लेकिन अभी भी एक चीज़ है कि वो हमें डॉट एच टी एम एल में ही चाहिए, तो उसके लिए क्या कर रहा है गाइस, यहाँ पे देखो ये हमने ऑलरेडी जावास्क्रिप्ट में समझा है, आप टॉप पे देख सकते हो js इन 16 आवर्स, जरूर चेकआउट कीजिएगा। Document dot get element by I D, मुझे कहीं ना कहीं से रूट मिल रहा है, एंड रूट मिल रहा है इसका मतलब कि कोई ना कोई एक ऐसा एलिमेंट है जहाँ पे हमने आईडी इक्वल टू रूट लिखा है, जिसको मैंने यहाँ पे पास आउट कर दिया। तो ये जो मेरा ऐप कंपोनेंट है वो कोई ना कोई एक पेज होगा डॉट एच टी एम एल का, वहाँ पे एक डीप होगा जिसकी आईडी होगी रूट, मैंने उसको पास कर दिया। फाइनली ऐप हमारा जो भी है वो मेरे इंडेक्स डॉट js पे आया, वहाँ पे मैंने उसको गेट की, मैंने कहा रेंडर कर दो, दिखाओ बेसिकली। एंड कहाँ दिखाना है, ये वाला जो रूट एलिमेंट है वहाँ पे। एंड ये अब रूट एलिमेंट कहाँ होगा, वो होगा मेरे पब्लिक फोल्डर के अंदर इंडेक्स डॉट एच टी एम एल में, यहाँ पे आप देख सकते हो। एंड यहाँ पे आप देखोगे guys we have a div जिसकी आईडी है root, this is it, simple. तो ये है आपका actual dot H T M L file जो यहाँ पे रेंडर हो रहा है। एंड यहाँ पे जो भी डेटा आ रहा है वो गाइस आपके सोर्स फोल्डर के अंदर जो ऐप है, ऐप के through then index and then index के थ्रू आपका index dot H T M L में आ रहा है। तो इस तरीके से गाइस आपका ये react वर्क कर रहा होता है, ठीक है। एंड अगर ये रूट नहीं लिखता तो गाइस ये रन करेगा ही नहीं, तो डेट्स वाई मैंने बोला कि इन सबको हमें छेड़ना ही नहीं, ठीक है। तो इसको मैं हटा देता हूँ। एंड ये जो कुछ दिख रहा है गाइस, ये जो आपको कमेंट्स है इसको भी मैं हटा दे रहा हूँ। एंड मैं यहाँ पे चलता हूँ, इसको भी मैं हटा देता हूँ। चलो अब एकदम परफेक्ट दिख रहा है, नीट एंड क्लीन, ठीक है। इसको मैं हटा देता हूँ। ऐप डॉट js हमने देख ली, इंडेक्स डॉट js हमने देख लिया, आपको एटलीस्ट पता चला ये कैसे रन कर रहा है, ठीक है। नाउ जब फोल्डर स्ट्रक्चर हमने समझ लिया, वी नीड टू डिलीट या कंप्लीटली रिमूव द बॉयलर प्लेट। इसका मतलब ये होता है जो बाय डिफॉल्ट हमें मिल रहा है, मतलब इतने सारी चीज़ें हम क्या करेंगे, राइट। तो गाइस आपको क्या करना है, इंडेक्स डॉट js को एज इट इज रखो, ये जो index dot C S S है, ठीक है, एंड देन ये जो ऐप डॉट टेस्ट है इसको डिलीट कर दो, ठीक है। ऐप डॉट सी एस एस जो है इसको भी डिलीट कर दो, हमें नहीं चाहिए, ठीक है। ये जो है इसको भी हटा दो, एंड देन ये जो पार्ट है लोगो डॉट एस बी जी इसको भी आप हटा दो, ठीक है। मैंने दोनों हटा दिया, अब एज इट इज रखते, बाकी चलो ठीक है। सेटअप इसको भी हटा दो, इसकी भी क्या ही करेंगे हम, इसको भी मैंने हटा दिया, चलो ठीक है। सोर्स के अंदर सिर्फ दो ही चीज़ें, यहाँ पे ये जो लोगो दिखता है, देन ये जो लोगो लिखता है, इसकी हमें कोई नीड नहीं है, इसको मैं हटा दे रहा हूँ। फैब आइकन जो है चलो इसको भी रहने दो। तो अब आप देख सकते हो पब्लिक के अंदर सिर्फ इतना ही रह गया है, सोर्स के अंदर सिर्फ इतना ही चीज़ है, ठीक है। अब मैं यहाँ पे चलता हूँ index, we have our app. मैं एक बार देखना चाहूँगा कुछ मिल रहा है, आप देख सकते हो नो सच फाइल इस तरीके से गाइस यहाँ पे ना इनको लोगो मिल ही नहीं रहा। तो हमारे जितने भी बॉयलर प्लेट्स थे गाइस उसको हमने डिलीट कर दिया, जो कि बहुत औसम है। हमें एक एरर आ रहा है, उससे मतलब नहीं है, ठीक है। अभी हमें, हमें क्या देखना है, now what's new in React 17 version, we will see it after our first component. तो गाइस react 17 में नया क्या आया है वो हम जब हमारा पहला कंपोनेंट क्रिएट करेंगे उसके बाद देखेंगे, ठीक है। लेकिन अभी सबसे पहले हमें ये देखना है कि वी एस कोड एडिटर जब हम यूज़ कर रहे हैं तो हमारे लाइफ को ईजी करने के लिए देयर आर सम एक्सटेंशन जो हमें इंस्टॉल करना है, ठीक है।
तो मैं आपको बताता हूँ, देखो अभी ये जो ऐप है इसको एज इट इज़ रहने दो, इंडेक्स डॉट js को छू-, अ, मतलब छेड़ना भी मत, एज इट इज़ रहने दो। ऐप डॉट js को मैं क्या करता हूँ गाइस, इसको मैं कंप्लीटली हटा रहा हूँ, ठीक है। अभी फिलहाल के लिए मैं एज इट इज़ इसको छोड़ देता हूँ। मैंने ऐप डॉट js को कंप्लीटली रिमूव कर दिया, डिलीट कर दिया उसके अंदर जो भी कंटेंट था। तो कुछ एक्सटेंशन है, ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हो, ये आइकन को आप क्लिक करो एंड मैंने ऑलरेडी यहाँ पे आप लोगों को बता रखा है, that is V S code JavaScript E S six snippet. Copy करना, यहाँ पे इस तरीके से एंटर हिट कर देना। टॉप पे आप देख सकते हो सिंपली आपको इंस्टॉल करना है, मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल कर रखा है, डेट्स वाई इंस्टॉल दिखा रहा है। उसके बाद react के साथ वर्क करने के लिए we need to have this E S seven React Redux GraphQL, ये जो भी इसको कॉपी करो, यहाँ पे आके अगेन पेस्ट कर दो, एंटर हिट कर देना। एंड इसको भी मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल कर चुका है, आप भी जरूर इंस्टॉल कीजिए। ये दो एक्सटेंशन अगर आप इंस्टॉल कर लेते हो गाइस, लाइफ बहुत ईजी हो जाएगी, ठीक है। एंड मैं आपको बताता हूँ एक और एक्सटेंशन है जो आपकी लाइफ को और ईजी करेगा, लेकिन वो थोड़ी देर बाद। All right guys, now finally we have our hello world in React JS। बहुत थ्योरी होगी, बहुत बातें होगी, लेकिन अब फाइनली हमारा पहला जो प्रोग्राम है React JS में हेलो वर्ल्ड, वो हम कैसे रन कर सकते हैं, ठीक है। एंड जैसे कि मैंने आपको बता दिया कि ये वाला जो एक्सटेंशन है जरूर इंस्टॉल कीजिए, उसका फायदा मैं आपको बताता हूँ। लेकिन उससे पहले देखो what we need to write, we need to write import, ठीक है। मैं यहाँ पे चलता हूँ, देखो React arrow function component with export and this is it. मतलब कितना सिंपल था ये, है कि नहीं। एंड ये पॉसिबल हुआ गाइस बिकॉज ऑफ ये वाला एक्सटेंशन, ठीक है। मैं अगेन आपको दिखाता हूँ, React arrow function component with export and that's it. हम फंक्शनल कंपोनेंट देख रहे हैं, यहाँ पे आप देख सकते हो return and here we have our div. यहाँ पे मैं गाइस मैं सिंपली लिख देता हूँ इस तरीके से, simply, uh, welcome to Thapa, uh, technical channel, ठीक है। आप इस तरीके से गाइस कुछ भी बहुत इजीली लिख सकते हो। अब इसको एज इट इज में रखूंगा एंड यहाँ पे अगर मैं लेके चलता हूँ गाइस, मुझे ये जो एक एरर दिखाई दे रहा है इसको मैं एकदम ठीक करता हूँ। इसके लिए मुझे चलना पड़ेगा इंडेक्स डॉट js के अंदर। यहाँ पे जो फालतू की चीज़ें आपको जो दिख रही है इंडेक्स डॉट js के अंदर, ये जो इंडेक्स डॉट सी एस एस है इसकी मुझे कोई नीड नहीं है। कंट्रोल एस सेव करता हूँ एंड आप देख सकते हो जो वेब वाइटल्स दिखाई दे रहा है इसको भी आप हटा दो एंड यहाँ से भी आप इसको भी हटा दो। Control S save, control S save करो। यहाँ पे मैं चलता हूँ गाइस, आप देख सकते हो मुझे ये दिखाई दे रहा है जबकि ये नहीं दिखाई देना चाहिए था। एंड बूम गाइस, नाउ मैंने इसको रिफ्रेश कर दिया, आप देख सकते हो welcome to Thapa technical channel. So guys कैसा लगा आपको? हमने हमारा पहला एप्लीकेशन रन कर लिया react में, welcome to Thapa technical channel. मैंने आपको कहा था हेलो वर्ल्ड, वो बहुत ईजिली कर सकते हो। यहाँ पे सिंपली आप इस तरीके से लिख दो ना हेलो वर्ल्ड, क्या जा रहा है। कंट्रोल एस सेव करता हूँ, आप देख सकते हो हेलो वर्ल्ड, ठीक है। तो गाइस ये था हमारा पहला एप्लीकेशन हेलो वर्ल्ड। बट अब हमें ये समझना जरूरी है कि ये जो कुछ भी मैंने लिखा ये क्या लिखा मैंने, ठीक है। तो उसके लिए गाइस हम नीचे चलते हैं। नाउ हमारा जो बारहवां पॉइंट है वो है our first component in React JS। हमने समझा है in React JS everything is component. Once आपको पता चल गया कि कंपोनेंट कैसे वर्क करता है, उसके कुछ बेसिक रूल्स है, वो अगर आपको पता चल गया गाइस आपकी लाइफ बहुत ही ज़्यादा ईजी हो जाएगी, ठीक है। एंड कंपोनेंट्स जब भी आप क्रिएट करोगे देयर आर थ्री थिंग्स आपको ध्यान में रखना है। सबसे पहला इंपोर्ट react फ्रॉम react, ठीक है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे टॉप पे इंपोर्ट react फ्रॉम react. तो ये जो react का जो ये पैकेज है गाइस, बाय डिफॉल्ट मैंने आपको कहा दी मोमेंट हम जब वो npx create react app and then app का नाम लिख के जब हमारा एप्लीकेशन इंस्टॉल करते तो उसके साथ हमें मिलता है ये react का पैकेज भी, ठीक है। इसको हमें इंपोर्ट करना पड़ता है ताकि कल के दिन हम ये जो आपको एच टी एम एल जैसा जो दिखाई दे रहा है, जिसको हम समझेंगे लेटर ऑन, जिसको हम बोलते हैं जे एस एक्स, उसको हम लिख सकते हैं with the help of React, ठीक है। ये आपको बहुत इंपॉर्टेंट है, तो ये होना ही चाहिए, पहला आपका ये रूल है। दूसरा रूल बोलता है एनी वन फंक्शनल कंपोनेंट। जब आपने आपका पहला काम कंप्लीट कर लिया, ये आपका पहला काम होगा कि react को आपको इंपोर्ट करवाना था। दूसरा ये कि आपके react एप्लीकेशन के अंदर, आपके कंपोनेंट के अंदर एक ना एक फंक्शनल कंपोनेंट होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। विदाउट फंक्शनल कंपोनेंट आप क्या दिखाओगे, आप क्या शो करोगे? डेट्स वाई ये जो पोर्शन आपको दिखता है ये होता है आपका फंक्शनल कंपोनेंट। मैं वापस दिखाता हूँ, अगर वो आपको समझ में नहीं आ रहा होगा तो आपने ऑब्वियसली इस तरीके से F U N C T I M function, function का नाम यहाँ पे ऐप एंड देन इस, ये तो आपने जरूर देखा होगा क्योंकि एक्मा स्क्रिप्ट 2015 से पहले हम नॉर्मल फंक्शन इस तरीके से लिखते थे। एंड हाँ, जब मैंने ये लिखा, ये देखो, ये आपका एक फंक्शनल कंपोनेंट होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, सिंपल, ठीक है। सेकंड पॉइंट ये था। तीसरी बात ये है यहाँ पे, बट गाइस हम थोड़ी देर में देखेंगे कि we have a fat arrow function, जो देखते हैं अभी थोड़ी देर में देखेंगे, लेकिन एटलीस्ट पहला ये, दूसरा ये, ठीक है। एंड नाउ तीसरा जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो ये, एंड आपका ये जो फंक्शनल, uh, कंपोनेंट है it should always return J S X, मतलब हमेशा जे एस एक्स को रिटर्न करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। उसका क्या मतलब होता है, देखो इसके अंदर मैं चलता हूँ, फिलहाल अगर मैं कुछ भी नहीं लिखता हूँ, कंट्रोल एस सेव करता हूँ, आप देखोगे यहाँ पे मुझे गाइस कुछ नहीं आ रहा, मुझे बेसिकली एरर आ जाना चाहिए था। Alright, see nothing was return from render, कुछ हम रिटर्न नहीं करवा रहे, तो वो रिटर्न करना जरूरी है। And we need to write return. हाँ, अगर आप रिटर्न नहीं भी लिख के अगर सिंपली एच वन लिखते हो एंड इस तरीके से हेलो वर्ल्ड चिपका देते हो, यहाँ पे कंट्रोल एस सेव करता हूँ मैं, ठीक है। यहाँ पे मैं अगेन इसको रिफ्रेश करूंगा, हालांकि करने की नीड नहीं है, लेकिन उसके बावजूद भी मुझे एरर आ रहा है, nothing was return from render. इसका मतलब ये, तो इसका सिंपल सिंपल मतलब ये कि we need to return something from our functional component, ठीक है। मैं यहाँ पे चलता हूँ इस तरीके से return control S save, this is it, इतना लिखना है। एंड देन एक्सपोर्ट तो आपको मालूम है, हम एक्सपोर्ट इसलिए कर रहे हैं ताकि इंडेक्स डॉट js पे मैं उसको इंपोर्ट कर सकूँ, यहाँ पे आप देख सकते हो। एंड देन लेटर ऑन मैं उसको डॉट एच टी एम एल वाला जो मेरा पब्लिक फोल्डर के अंदर जो index dot H T M L है वहाँ पे मैं उसको पास कर सकूँ। एंड यहाँ पे इस तरीके से हम कंपोनेंट कॉल करते हैं, अभी आपको पता चल जाएगा जब हम नेस्टेड कंपोनेंट देखेंगे, ठीक है। तो control S save, control S save and boom guys, मुझे हेलो वर्ल्ड मिल गया।
So this is the actual way जिसके थ्रू आप अपना कंपोनेंट क्रिएट कर सकते हो एंड दिस इज इट. इतना अगर आपको पता चल गया React is all about your component only and that's it, ठीक है। आपका जो पहला ऑर्डर था वो कंप्लीट हो चुका है। हमें पता चल गया कि कंपोनेंट हम कैसे क्रिएट कर सकते हैं एंड बेसिक थ्री रूल्स मैंने आपको बता दिया, ठीक है। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ ध्यान देना कि गाइस react 17 आ चुका है, लेटेस्ट वर्जन 17 आ चुका है, तो वहाँ पे कुछ चीज़ें हैं जिसकी अब हमें नीड नहीं पड़ती, वो हम थोड़ा आगे देखेंगे। नाउ 13 बोलता after React 17.0 version now no need to write import React from React, this is it. मैं यही आपको बताना चाह रहा था कि 17 से पहले, ठीक है, ये मैंडेटरी था import React from React, but now guys अब हमें इसकी लिखने की नीड ही नहीं है। मैं कमेंट आउट कर देता हूँ, यहाँ पे मैं चलता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ, आप देख सकते हो गाइस मुझे फिर भी हेलो वर्ल्ड आ रहा है। मैं आपको लिख के देता हूँ गाइस, अगर आप पैकेज डॉट जेसन फाइल पे चलते हो एंड अगर आपका वर्जन 17 से कम है, मतलब 16 डॉट समथिंग कुछ भी है, तो अगर आप इंपोर्ट React फ्रॉम React नहीं लिखते हो तो गाइस आपका ये एप्लीकेशन क्रैश कर जाता था, क्योंकि हमें ये जो जे एस एक्स है एच टी एम एल जैसा दिखने वाला, उसको लिखने के लिए we need to import React, but after 17 का जो वर्जन है हमें इसकी कोई नीड नहीं पड़ती, आई मीन React लिखने की नीड नहीं पड़ती, ठीक है। तो आप लिखो ना लिखो इट डजेंट मैटर, बट बस एक अपडेट मैंने आपको दे दिया कि अब हमें ये लिखने की नीड नहीं पड़ती, डायरेक्टली आपका functional component and then export कर दो, जो कि हमारा एक्मा स्क्रिप्ट का ही एक पार्ट था। दिस इज इट, ठीक है। तो ये मेरा पार्ट कंप्लीट हो चुका। Now what is J S X and ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एंड इसके भी कुछ रूल्स है जो मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है, देखिए। एंड इसको देखने से पहले गाइस मैं आप लोगों को एक चीज़ बताना चाहूँगा, डैट इज़ कि ये जो हम कर रहे हैं ये हम बाहर की दुनिया को दिखा रहे कि हाँ इस तरीके से मैं अपना एप्लीकेशन क्रिएट कर रहा हूँ, but in reality under the hood React इसको कैसे वर्क करता है, ठीक है, React इसको कैसे देख रहा होता है, how React is actually look. ये जो मैंने लिखा है गाइस वो कुछ और तरीके से हम लिखते थे उसको, इस तरीके से जाता हूँ मैं गाइस, फैट एरो फंक्शन यूज़ करने वाला हूँ। सो कॉन्स्ट, ठीक है, ऑलरेडी फैट एरो फंक्शन मैंने, आप देख सकते हो, जरूर चेकआउट कीजिएगा। देन आपका फंक्शन का नाम आएगा that is your app equal to आपको guys parenthesis curly fat arrow and then आपका ये पैरेंथेसिस, ठीक है, इतना आपको लिखना है। देन ये जो रिटर्न कीवर्ड है वो आपको एज इट इज यहाँ पे लिखना है, ठीक है। ये अभी तक जो मैंने लिखा है ये तो बेसिक है, हमारा जावास्क्रिप्ट का ही एक पार्ट है। नाउ ये जो एच वन है इसको रेंडर एक्चुअल में कैसे हो रहा होता है, देखो ध्यान से देखना। वी हैव अ React, ठीक है, React dot, now we need to write a create element, क्योंकि मुझे एक न्यू एलिमेंट क्रिएट करना है एच वन का। आपको पैरेंथेसिस, सबसे पहले उस एलिमेंट का नाम that is my H one, then we need to pass props, जो अभी तक हमने देखा नहीं तो आपको बिल्कुल ध्यान नहीं देना, आगे थोड़ी देर में देखेंगे। एंड देन यहाँ पे आपको उसकी वैल्यू पास कर देनी है, वैल्यू जो भी हमने लिखा हो, तो इसको हेलो वर्ल्ड कॉपी करता हूँ एंड देन पेस्ट कर देता हूँ। अब एक चीज़ आप नोटिस करना है कि ये जो पार्ट है ये रन नहीं करेगा क्योंकि मैंने इंपोर्ट React नहीं किया। कंट्रोल एस सेव करता हूँ एंड दो कंपोनेंट का नाम हम सेम नहीं रख सकते, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इंटरव्यू में पूछ सकते हैं, तो इसको मैं कमेंट कर देता हूँ, ठीक है। मैं यहाँ पे चलता हूँ, आप देख सकते हो React is not defined, this is it guys. जैसे मैंने आपको बताया कि जो वर्जन 17 आया था, आप, आप ये नहीं लिखते हो तो भी चलता है, लेकिन अभी भी कहीं ना कहीं अगर आप पुराना जो ओल्ड अप्रोच है react का, अगर आपको इस तरीके से अपना काम करना होता रहता जहाँ पे आपको react डॉट यूज़ करना पड़ता, तो उस जगह पे गाइस आपको ये लगेगा ही लगेगा, चाहे आप वर्जन 17 यूज़ करो या कुछ भी यूज़ करो, डजेंट मैटर। आपको देखो हेलो वर्ल्ड आ गया। So guys I hope at least आपको पता चल गया कि react इसको किस तरीके से देख रहा होता है। हम तो कुछ इस तरीके से लिख रहे होते हैं, लेकिन react कुछ इस तरीके से कर रहा होता है। And and I really don't think guys कोई भी इस तरीके से लिखना पसंद करेगा, ठीक है। मैं आप लोगों को बता दूं, अगर यहाँ पे एक और डिव होता सपोज, एंड बिलीव में गाइस इस वीडियो को एंड तक देखिए, आपको बहुत कुछ सीखने मिलने वाला है। भले ही आ-, आप एक एक्सपीरियंस हो या आपने ऑलरेडी काम किया, फिर भी आपको बहुत कुछ नया इसमें मिलने वाला है, ठीक है। ये आई होप आपको नहीं पता था होगा ये इंपोर्ट react वाला, लेकिन इस तरीके से, ठीक है। ये जो डीप है मैंने कितनी इजीली ऐड कर दिया, ठीक है। लेकिन क्या हो मैं यहाँ पे कर सकता हूँ, नहीं कर सकता, यहाँ पे ध्यान से देखना। तो एक एक्स्ट्रा डीप अगर मुझे यहाँ पे ऐड करना पड़ता उसके लिए गाइस देखो ये जो हेलो वर्ल्ड वाला जो पार्ट दिख रहा है उसके बदले मुझे वापस ये पूरा का पूरा मुझे कॉपी करना पड़ता है इस तरीके से, ठीक है। मैं कॉपी कर रहा हूँ, यहाँ पे ये जो हेलो वर्ल्ड के बदले मैं इस तरीके से चिपका दे रहा हूँ, दिस इज इट. एंड यहाँ पे एच वन के बदले आ जाएगा मेरा इस तरीके से डीप। तो कंट्रोल एस सेव करता हूँ, नाउ बस दिस इज इट गाइस। एक डीप अगर ऐड हो जाता तो गाइस आपका एप्लीकेशन कुछ ऐसा देख रहा होता है, react मतलब कुछ इस तरीके से उसको मान रहा होता है। तो ये कौन लिखेगा, आप ये लिखना पसंद करोगे या सिंपल ये वाला तरीका? ऑब्वियसली गाइस ये वाला जो अप्रोच है हम इसको अप्लाई करेंगे, कौन लिख के बैठे यार इतना, ठीक है। लेकिन एटलीस्ट आपको पता चल गया ये, ठीक है। मैं यहाँ पे चलता हूँ, इसको अनकमेंट कर देता हूँ। एंड एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा guys, throughout this course we will use the fat arrow function. So ये जो फंक्शन है इसको मैं मारता हूँ गोल, इसके बदले मैं लिख दूंगा const app as it is equal to, and यहाँ पे आपका आ जाएगा फैट एरो। ऑसम, इतना सिंपल था ये, ठीक है। ये जो पोर्शन है अब इसको मैं हटा देता हूँ, एक काम करता हूँ रहने देता हूँ एज इट इज। अब मैं यहाँ पे चलूंगा तो भी मुझे हेलो वर्ल्ड मिल रहा है, ठीक है। Now what is J S X, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एंड जैसे जैसे हम कंप्लीट करते जाएंगे उसका एक प्रोजेक्ट पे हम वर्क करना स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। तो ये जो पोर्शन आपको दिखाई दे रहा है that is your div and then H one and then div को हमने क्लोज किया। तो ये दिखने में तो एच टी एम एल ही है, बट इन react हम इसको बोलते हैं J S X. And J S X बोलने का मतलब ये कि नाउ अब हम हमारे एच टी एम एल जैसे दिखने वाले पार्ट पे जावास्क्रिप्ट को भी यूज़ कर सकते हैं। दैट्स इट। हम पहले एच टी एम एल में जावास्क्रिप्ट यूज़ नहीं कर सकते थे, आई मीन कर सकते थे वो स्क्रिप्ट एंड ऑल टैग वैग वो सब लिख के, बट हम डायरेक्टली यहाँ पे जावास्क्रिप्ट यूज़ कर सकते हैं। And this is your J S X JavaScript extension and then X M L, ठीक है। तो अब इसके भी कुछ रूल्स है एंड रूल्स एक बार आपको पता चल गया गाइस, आपकी लाइफ बहुत ईजी हो जाएगी। सबसे पहले it always return a single element. इसका मतलब ये आपने नोटिस किया होगा मैंने क्यों यहाँ पे डीप लिखा, मैं कुछ भी लिख सकता था। देखो अभी मैंने एक डीप लिखा, ठीक, इसके नीचे मैं चलता हूँ एक पैराग्राफ चिपका देता हूँ।
ऑसम लिख देता हूँ मैं, ठीक है। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ इस तरीके से ऑसम, कंट्रोल एस सेव। अब आप देखोगे यहाँ पे मुझे एरर आ रहा है एंड बता रहा है कि ये जो भी है adjacent JSX element must be wrapped in an enclosing tag. समझ रहे इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यही है कि मुझे कुछ ना कुछ ये जो पैराग्राफ हमने जो बाहर लिख दिया, मुझे इसको किसी भी तरीके से कोई भी एक मेन डिव है उसके अंदर मुझे इसको एनक्लोज करना पड़ेगा, रखना पड़ेगा, क्योंकि हमारा जेएसएक्स सिर्फ एक ही चीज़ रिटर्न कर सकता है एक बार में। तो वो जो चीज़ है मैं यहाँ पे आपको दिखाना चाहूँगा, बहुत क्लियरली देख सकते हैं। वो जो एक चीज़ है वो इधर आपका डिव हो सकता है, इधर आपका कोई भी मेन या आर्टिकल या सेक्शन कोई भी आपका जो टैग हो वो हो सकता है, एल्स आपका वो react फ्रैगमेंट हो सकता है। तो इनमें से कोई ना कोई एक टैग आपको गाइस यहाँ पे यूज़ करना ही पड़ेगा as a main parent tag, and उसके अंदर आप सब कुछ लिख सकते हो, ठीक है। अगर यही डिप को मैं यहाँ पे क्लोज करने के बदले पैराग्राफ के नीचे क्लोज कर देता तो गाइस मुझे यहाँ पे ऑसम मिलेगा, लेकिन वहीं गाइस इसको मैं वापस बाहर चिपका देता तो मुझे वापस एरर मिलेगा, क्योंकि हम सिर्फ एक ही एलिमेंट को रिटर्न कर सकते हैं यूजिंग जेएसएक्स। तो ये पहला रूल है। एंड दूसरा रूल गाइस यही है, मैंने जैसे आपको बताया, इधर आपको डिव लिखना पड़ेगा, एस आप यहाँ पे सेक्शन लिख सकते थे, ठीक है, कॉपी एंड देन पेस्ट इस तरीके से कंट्रोल एस से, तो भी आपका ये रन कर जाएगा, ठीक है। तो सेक्शन या तो आर्टिकल या डिव, एंड सबसे बेस्ट पार्ट ये है, इन सबसे कहीं ज़्यादा बेटर होगा गाइस आपका react फ्रैगमेंट। ठीक है, आप इस तरीके से react dot fragment, and again आप गाइस react डॉट फ्रैगमेंट क्या हम यूज़ कर सकते हैं, अगर मैं इंपोर्ट ना करूँ react को, नहीं कर सकता, क्योंकि React is not defined. This is it guys. भले ही वर्जन 17 बोलता है कि अब आपको इंपोर्ट लिखने की नीड नहीं, लेकिन कहीं ना कहीं अभी भी कुछ ऐसी चीज़ें हैं जब हमें इसकी नीड पड़ती है तो वो हमें इंपोर्ट करना ही पड़ता है। लेकिन ये हम react डॉट फ्रैगमेंट क्यों लिखे जब इसका एक शॉर्टकट है, सिंटैक्टिक शुगर एक फॉर्मेट एंड दैट्स इट। खाली आपको opening tag and then closing tag use कर देना। इट मीन्स ये अभी जो मैंने आपको दिखा react फ्रैगमेंट का सिंटैक्टिक शुगर फॉर्मेट है, shortcut basically, and this is it. अब आपको वो जो इंपोर्ट react है उसकी भी नीड नहीं है, सिंपली ये आपका मेन टैग रहेगा, उसके अंदर आपको जो लिखना है लिख दो, पूरा का पूरा वेबसाइट का code copy and then paste कर दो, ठीक है। तो ये आपका दूसरा रूल था जेएसएक्स का। तीसरा रूल क्या, class name in place of class, simple. हाँ, अब ध्यान से देखना, मैं यहाँ पे चलता हूँ क्लास, हम पहले क्या लिखते थे, अगर मुझे कुछ क्लास ऐड करना रहता एंड मुझे कुछ सीएसएस अप्लाई करनी पड़ती तो मैं क्लास माई क्लास नेम कुछ भी आप लिख सकते थे ऐसे, ठीक है। But in React guys we already have class, ये जो एट्रीब्यूट है ये ऑलरेडी गेट कर चुका है basically class and then object हमने उप्स पढ़ा है, तो क्लास ये ऑलरेडी रिजर्व्ड है react में, तो हम सिर्फ क्लास यूज नहीं कर सकते, we need to write class name. This is it. आप एग्जांपल देख सकते हो, हम पहले सिंपली क्लास लिखते थे, बट अब अगर आपको सीएसएस अप्लाई करना है we need to write class name in place of class, ठीक है। ये तीसरा रूल था आपका। Need to close all non closing tags in JSX, ठीक है। इसका मतलब ये होता है, देखो मैं अगर आप चलता हूँ यहाँ पे इमेज है, आपने कभी नोटिस किया था कि जब भी हम एचटीएमएल लिखते तो हम कभी भी इमेज को क्लोज नहीं करते थे। हमारा ये जो इमेज टैग है हम इसको कभी क्लोज नहीं करते थे। क्लोज से मेरा मतलब है इस तरीके से, कभी किया हमने, नहीं किया ना। एच वन देखो ओपन क्लोज, पैराग्राफ आप देख सकते हो ओपन क्लोज, लेकिन हमने इमेज को कभी क्लोज किया नहीं किया है। बट गाइस JSX का रूल है कि चाहे दुनिया का कोई भी टैग हो, अगर आपने इसको किया ओपन, आपको क्लोज करना ही है। आप चाहो तो ऐसे क्लोज करो, आप अगर इस तरीके से क्लोज नहीं करना चाहते तो ये जो लास्ट का एक फॉरवर्ड स्लैश दिखता है वो यहाँ पे चिपका दो, दैट्स इट, ठीक है। इतना तो भी आपको करना ही पड़ेगा, तभी आपका ये रन करेगा। एल्स अगर आप इसको क्लोज नहीं क-, एक सेकेंड, अगर आप इसको, अ, एक, इसको मैं हटा देता हूँ, अगर आप इसको क्लोज नहीं करते तो गाइस हमें एरर आ रहा है। देखो यहाँ पे बहुत क्लियरली बता रहा है expected corresponding JSX closing tag for image. कैसा लगा आपको? react सब कुछ आपको बोल देता है, ठीक है। यहाँ पे आप क्लोज कर दो। एंड I know guys आप में से बहुतों को एक प्रॉब्लम अभी आ रही होगी, डेट इज जैसे ही मैं एच वन लिखता हूँ तो मुझे बहुत सारे ऑप्शन आ रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। आपको वो नहीं आने वाला, ठीक है, नहीं आता वो, तो वो भी मैं आपको एक शॉर्टकट बताऊंगा थोड़ी देर में, लेकिन रूल्स अभी समझना जरूरी है। And the last rule is use camel case for attributes. Attribute क्या होता है? जैसे ये मेरा इमेज है, इमेज के अंदर we have a source alt, ये एक एट्रीब्यूट है। उसी तरीके से यहाँ पे एक और एट्रीब्यूट रहता है गाइस आपका टाइटल, ठीक है। तो ये सब एक एट्रीब्यूट है, लेकिन कुछ ना कुछ एट्रीब्यूट ऐसे होते हैं जिसमें दो वर्ड्स का वो एक कॉम्बिनेशन होता है, राइट। जैसे we have our class name, ध्यान से देखो क्लास नेम का जो पहला लेटर है सी वो स्मॉल है, बट जो सेकंड वर्ड है नेम उसका पहला लेटर कैपिटल हो रहा है। सो ये जो फॉर्मेट है किसी भी अपने टेक्स्ट को लिखने का, उसको हम बोलते हैं कैमल केस कन्वेंशन, जहां पे सेकंड वर्ड का first letter must be capital, ठीक है। तो इस तरीके से गाइस आपका ये कैमल केस होना बहुत जरूरी है। एंड अगर मैं आपको दिखाऊं एक और इसका एग्जाम्पल, जैसे अगर हम इवेंट्स यूज करते थे, ठीक है, तो इमेज पे अगर कोई भी क्लिक करे तो कुछ हो जाए, ठीक है। मैं यहाँ पे चल के सपोज ये ऑसम पे सो ऑन क्लिक लिखते थे ना, बट यहाँ पे आपको ऑन एज इट इज है, but C must be capital, on click इस तरीके से, ठीक है। यहाँ पे आप कुछ भी फिर अलर्ट वलर्ट पास करा सकते हो। तो ये जो पोर्शन है गाइस ये आपका कैमल केस होना चाहिए। इस तरीके से गाइस आपका ये JSX का रूल है। इतना आप अगर आपको पता चल गया कंपोनेंट के रूल्स क्या है, कंपोनेंट कैसे क्रिएट करना है, what is JSX and JSX के रूल्स क्या है, आपका लाइफ बहुत ही ज़्यादा ईजी हो जाएगा, ठीक है। सो दिस इज इट, इतना मेरा पार्ट हो चुका। Now auto complete for React JSX very important. मैंने जैसे आपको बताया कि आप ऑब्वियसली सोच रहे होंगे मैं इस तरीके से इमेज लिखता हूँ तो मुझे इतने सारे ऑप्शन आ रहे होंगे, लेकिन आपको बिल्कुल ऑप्शन नहीं आ रहा होगा। आपको खुद से इमेज एंड देन क्लोज करो, ओपन करो, कितनी बार तो गलती हो जाती, कुछ ऐसा हो जाता है। तो उसके लिए गाइस मेरे पास ऑप्शन है, ठीक है, एक ट्रिक है, एंड दैट इज कि आपको सेटिंग को ओपन करना है, open setting JSON file located on the top right corner, and then ये जो कोड दिखता है इसको आपको डिट्टो कॉपी करनी है, ठीक है, एंड देन चिपका देना है। कैसे मैं आपको बताता हूँ, देखो ये देखो यहाँ पे आप देख सकते हो सेटिंग्स, ठीक है, यहाँ पे भी कंट्रोल प्लस आप इस तरीके से कॉमा भी क्लिक कर सकते हो। जैसे ही आप इस पे आ जाते हो टॉप पे देखिए एकदम टॉप राइट कॉर्नर पे ओपन सेटिंग जेसन फाइल, इस पे क्लिक करना है। एंड मैं आपको बताना चाहूँगा कि गाइस मैंने यहाँ पे जो है जावास्क्रिप्ट जावा इनिट करके लिखा होगा कहीं, तो भी थोड़ा कम जूम कर देता हूँ। एंड मैं एक बार ये देखिए यहाँ पे देखिए Emmet dot include languages JavaScript, JavaScript React, ये जो कोड है इसको कॉपी करना है एंड देन यहाँ पे आके इस तरीके से चिपका देना है, ठीक है। दिस इज इट, इतना ही आपको करना है। एक बार आपने चिपका दिया देन गाइस आप अपने एप्लीकेशन को वापस एक बार रीरन करना एंड आपका ये काम हो जाएगा। अब आप देखोगे कि जब भी आप यहाँ पे चल के इस तरीके से एच लिखते हो तो आपको सारा ऑप्शन आने वाला है एंड आपकी लाइफ बहुत ईजी हो जाएगी, ठीक है। सो दिस इज इट, ये था आपका जे एस एक्स जो कि दिखता है एच टी एम एल की तरह ही है बट ये आपका जे एस एक्स है। एंड एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ मैं यहाँ पे आपको दिखाना चाहूँगा एंड दैट इज कि अब इसके अंदर गाइस मैं इस तरीके से you know curly braces use कर सकता हूँ। तो यहाँ पे गाइस मैं इस तरीके से देखो थ्री प्लस थ्री <laughs> कुछ भी लिख सकता हूँ मैं, ठीक है। एक बार जब भी इस तरीके का आपको लंबा चौड़ा दिखाई दे एक बार बस आप रिफ्रेश कर दो एंड बूम गाइस देखो सिक्स तो मैंने नहीं लिखा था बट मैंने क्या किया कर्ली ब्रेसेस के अंदर थ्री प्लस थ्री लिखा, क्योंकि जे एस एक्स का यही बेस्ट पार्ट है, दिखता ये एच टी एम एल की तरह है, लेकिन अब मैं इसमें जावास्क्रिप्ट यूज़ कर सकता हूँ। इसके कुछ रूल्स है जो हमें फॉलो करना है एंड आप डायरेक्टली देखो एच टी एम एल में चलते चलते मैंने थ्री प्लस थ्री कर दिया है ना, ये कितना ऑसम, ठीक है। तो इसको मैं हटा देता हूँ। ऑलराइट गाइस, अब हम चलते हैं हमारे यहाँ पे। Now what is a nested components, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये जो पोर्शन अब मैं इसको हटा देता हूँ फाइनली। अब ध्यान से देखना, अभी तक हमने जितना देखा सो देखा, अब भी मैं एज इट इज रखता हूँ, इमेज को भी मैं हटा देता हूँ। अब नेस्टेड कंपोनेंट क्या होता है, क्योंकि आपका जो ये एप्लीकेशन है वो मल्टीपल कंपोनेंट से मिलकर बना होता है, react में जो भी कुछ होता है, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ गाइस, ये मेरा एक कंपोनेंट, नेस्टेड मतलब एक से ज़्यादा कंपोनेंट, ठीक है। तो guys now it's a task for you, आप खुद से एक कंपोनेंट क्रिएट करो। तो मैं यहाँ पे चलता हूँ कॉन्स्ट में एक कंपोनेंट क्रिएट कर रहा हूँ अपने नाम का, माई नेम, ठीक है। इस तरीके से मैं चलता हूँ and there is no such rule कि आपको इसका पहला लेटर कैपिटल लिखना है या स्मॉल लिखना है, but it's a better convention guys, अगर आप कैपिटल लिखोगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। Let's go with my name, ठीक है। मैं यहाँ पे चलता हूँ एंड दिस इज इट, ठीक है, इतना हो गया। मैं यहाँ पे क्या करूँगा गाइस, आपका पहला रूल है कि आपको रिटर्न कीवर्ड लिखना ही पड़ेगा because you need to return something and that is your J S X. Return मैं यहाँ पे लिख देता हूँ गाइस एच वन एंड मैं यहाँ पे लिख देता हूँ विनोद बहादुर एंड देन thapa, ठीक है, control S save, this is it. अब मैं ये चाहता हूँ कि मेरे यहाँ पे देखो, आप एक ध्यान से देखना, मुझे विनोद बहादुर thapa नहीं दिखाई देगा क्योंकि मैं सिर्फ ऐप को रन कर रहा हूँ, क्योंकि मैं सिर्फ मेरा ये जो ऐप कंपोनेंट उसको रन कर रहा हूँ। आप देख सकते हो मैं पास भी सिर्फ उसी को ही कर रहा हूँ। लेकिन क्या हो कि मैंने एक और कंपोनेंट क्रिएट कर लिया। अब इस कंपोनेंट को मैं इस कंपोनेंट के अंदर कॉल करना चाहता हूँ। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि एक बार ये आपको पता चल गया तो गाइस ये जो विनोद बहादुर thapa आप बार बार यहाँ पे उसको रिपीट करा सकते हो, ठीक है। कैसे होगा देखो, नेस्टेड कंपोनेंट क्या बोलता है, ये जो भी आपका कंपोनेंट का नाम है बेसिकली ये, ये एक फंक्शन है, ठीक है, एक फंक्शन है। ये फंक्शन को अब आप यहाँ पे कंपोनेंट बोलते हो, डेट सेट, ठीक है, functional component. Class based component हम नहीं देखने वाले क्योंकि आउटडेटेड हो चुका है, हालांकि फिर भी यूज होता है, बट दिस इज बेस्ट।
तो ये जो माई नेम है उसको कॉपी करना है, ठीक। मैं यहाँ पे चलना चाहूँगा इस जगह, चलो एक काम करता हूँ, फिलहाल के लिए मैं यहाँ पे चलता हूँ। इस तरीके से गाइस आपको ओपनिंग, ये जो आपको दिखाई दे greater than sign and then आपको my name and then close, this is it. तो अगर आप कोई भी फंक्शन, कोई भी कंपोनेंट के नाम को इस तरीके से पास कर देते हो एज अ टैग के फॉर्म में, कंट्रोल एस सेव करता हूँ and boom guys Vinod Bahadur Thapa. कैसा था ये, था ना ऑसम। अब इसी को ही गाइस मैं कितने भी बार चाहूँ तो पेस्ट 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 कर सकता हूँ। आप देखो मुझे विनोद बहादुर thapa आ रहा है। तो यही बेस्ट पार्ट है react का कि एक बार आपने कुछ भी बना लिया in the form of component, उसको आपको जहां मर्जी कॉल करो, जहां मर्जी यूज़ करो, जितनी मर्जी यूज़ करना आप यूज़ करो। आप देख सकते हो ये आपका कहलाता है नेस्टेड कंपोनेंट, जहां पे दो कंपोनेंट्स मैंने आपको एक ही फाइल के अंदर दिखाया ऐप डॉट js के अंदर, एंड एक कंपोनेंट के अंदर मैंने दूसरे कंपोनेंट को आपको दिखाया कि आप कैसे कॉल कर सकते हो। सिर्फ इतना ही नहीं, आप चाहो तो इस माई नेम के अंदर इसको भी कॉल कर सकते हो। सेम वही ऐप आपको यहाँ पे उठा के चिपका देना था, डेट्स इट, ठीक है। मैं चाहूँ इसको वापस कॉपी करके यहाँ पे भी रख सकता हूँ, मुझे दो दो बार विनोद बहादुर thapa आने वाला। तो गाइस ये आपका कहलाता है नेस्टेड कंपोनेंट। ऑलराइट गाइस, अब मैं इन सबको हटाना चाहूँगा। अब हम फाइनली, ठीक है, हमने बहुत बेसिक समझ लिया। react का बेसिक यही है, आपका कंपोनेंट, आपका JSX, नेस्टेड कंपोनेंट क्या होता है, एंड JSX के रूल्स, इंपोर्ट एक्सपोर्ट हमने ऑलरेडी देख ही चुका है, ठीक है। Alright, now what is CSS in React JS, वो सब देखने से पहले अब हम हमारा पहला प्रोजेक्ट स्टार्ट करते हैं। एंड व्हाट इज our पहला प्रोजेक्ट, देखिए guys, and this is it guys, आप देख सकते हो कि हमारा पहला प्रोजेक्ट होने जा रहा है। एंड जैसे जैसे हम और बेसिक समझेंगे React JS का, ठीक है, साथ ही साथ हम ये क्रिएट करते जाएंगे ताकि विथ प्रैक्टिकल आपको पता चले कि हाँ भाई इस तरीके से react आपका काम करता है। एंड देखो कितना ऑसम है ये, जब मैं ब्रेकफास्ट पे क्लिक कर रहा हूँ तो मुझे ब्रेकफास्ट मिलता है। इवनिंग पे जब मैं क्लिक करता हूँ तो गाइस मुझे ये इवनिंग्स के जो भी प्रोडक्ट्स है मुझे वो मिल रहा है। मैं अगर लंच पे क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हो यहाँ पे लंच एंड देन यहाँ पे लंच लिखा हुआ है, तो इसका मतलब है कि ये लंच के ही प्रोडक्ट्स है, ठीक है। एंड उसी तरीके से अगर मैं डिनर पे क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हो मुझे यहाँ पे डिनर दिखाई दे रहा है। एंड जब मैं ऑल पे क्लिक करूंगा तो गाइस हमारे जितने भी प्रोडक्ट्स है टोटल हमारे इस रेस्टोरेंट में मुझे वो सब कुछ दिखाई दे रहा है। तो ये जो कुछ भी हो रहा है गाइस ये हम एक एपीआई के थ्रू गेट करेंगे। एंड डोंट वरी, फिलहाल अभी हम अपना खुद का एपीआई क्रिएट करेंगे। एंड लेटर ऑन गाइस मैंने आपको ऑलरेडी बताया, जब हम टेम्परेचर ऐप देखेंगे उसमें हम हमारा रियल वर्ल्ड एपीआई के साथ वर्क करने वाले, ठीक है। तो अब हम वन बाय वन इसको समझते हैं कि इसके साथ हम कैसे वर्क कर सकते हैं एंड हमारे React JS का जो बेसिक्स है उसको और स्ट्रॉन्ग करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले वी हैव आवर पहला component and that is a complete पूरा का पूरा मेन्यू का जो नैव बार दिखाई दे रहा है वो हमारे एक कंपोनेंट होगा। एंड यहाँ पे आपको जो कुछ भी दिखाई दे रहा है ये भी एक कंपोनेंट है। सेम आपका नंबर, आपका ब्रेकफास्ट, आपका टाइटल, आपका ये जो भी है पैराग्राफ, रीड, कुछ भी एक image and then order now, same वो चीज़ यहाँ पे रिपीट हो रहा है। मतलब अगर मैंने एक कार्ड क्रिएट कर लिया तो ये ऑटोमेटिक मैं लूप चला दूंगा, कंपोनेंट को बार बार कॉल करूंगा एंड डेटा चेंज कर दूंगा, डेट्स इट। ये आपका react है, ठीक है।
ऑलराइट गाइस, तो सबसे पहले हम हमारे वी एस कोड एडिटर पे अगेन चलेंगे। मैं चलना चाहूँगा सोर्स पे, राइट क्लिक, एक न्यू फोल्डर आपको क्रिएट करना है, ठीक है। कंपोनेंट आपको यहाँ पे लिख देना है, दिस इज इट। अब हम one by one component create करेंगे एंड उस पर वर्क करेंगे। यहाँ पे चल के आपको एक और न्यू फोल्डर क्रिएट कर देना जहाँ पे हम लिखेंगे बेसिक्स, डेट्स इट, ठीक है। इस बेसिक्स के अंदर हम हमारा पहला ये प्रोजेक्ट करने जा रहे हैं एंड इसमें जो मेरा पहला नाम होगा मैं यहाँ पे लिख देता हूँ गाइस रेस्टोरेंट। आप कुछ भी लिख सकते हो, let's go with restaurant dot J S, ठीक है, डॉट js आप लिख दीजिएगा। एंड ठीक है, मैं यहाँ पे चल के एक और style dot C S S का भी फाइल क्रिएट करना चाहूँगा, style dot C S S. And ये जो style dot C S S है गाइस, मेरे पास ऑलरेडी इसका कोड पड़ा हुआ है, तो ये जो कोड है इसको मैं जल्दी से कर लेता हूँ कॉपी, ठीक है। सो गाइस बताना चाहूँगा मैंने already style dot C S S का कोड को कॉपी कर लिया, क्योंकि इसका सोर्स कोड मैं आपको बिल्कुल फ्री में देने वाला हूँ, तो आपको कोई टेंशन नहीं होगा। मैं फालतू में नहीं चाहता कि इतना लंबा सी एस एस कोड आपको एक्सप्लेन करके वीडियो की लेंथ एकदम लंबा कर दूँ, क्योंकि ये react वीडियो है ना कि सी एस एस वीडियो, ठीक है। फिर भी गाइस इसको मैं एज इट इज छोड़ देता हूँ, डेट्स इट। तो we have a style dot C S S and then we have our restaurant, ठीक है। तो सबसे पहले मुझे रेस्टोरेंट पे वर्क करना है एंड यहाँ पे मुझे आपको दिखाना है कि ये जो कार्ड है ये कैसे बन रहा है। एंड देन थोड़ी देर बाद हम समझेंगे कि ये मेनू का कार्ड कैसे बन रहा है। पर ले एटलीस्ट एक कंपोनेंट तो हम क्रिएट कर ले ये पार्ट, ठीक है। सो मैं यहाँ पे चलता हूँ एंड दिस इज इट. चलो ठीक है, ऐप डॉट js पे का इसमें react arrow function component with export, यहाँ पे मैं एज इट इज रख रहा हूँ। रेस्टोरेंट के अंदर सेम चीज करने वाला हूँ, React arrow function component with export and throughout this course guys मैं react को यहाँ पे लिख के रखने वाला हूँ। आपकी मर्जी, आप इसको लिखो ना लिखो, क्योंकि मैंने आपको बता दिया आफ्टर वर्जन 17 ये ना लिखो तो भी चल जाता है, बट फिर भी मैं इसको यहाँ पे एज इट इज रख रहा हूँ क्योंकि हमें बाय डिफॉल्ट ही मिल जाता है, ठीक है। एंड यहाँ पे इंस्टेड ऑफ डिव मैं react का सिंटैक्टिक शुगर फॉर्मेट यूज करने वाला हूँ। दिस इज इट, मैं एज इट इज रख देता हूँ। फिलहाल मैं जल्दी से एक एच वन में हेलो रेस्टोरेंट, आप कुछ भी लिख सकते हो यहाँ पे इस तरीके से रेस्टोरेंट चिपका देता हूँ मैं, ठीक है। कंट्रोल एस सेव, मैं चाहूँगा कि ये एटलीस्ट मुझे आउटपुट के फॉर्म में यहाँ पे दिखाई दे। अभी रिफ्रेश करूँगा नहीं दिखाई देगा, ठीक है। एंड आई थिंक ये रन भी, हाँ यही मैं आपको दिखाना चाहता था। डी आई आर, मुझे सी डी react के अंदर जाना है, सी एल एस करना है, डी आई आर, परफेक्ट. चलो अब मुझे यहाँ पे क्या करना है गाइस, इसको रन करना है। कैसे, आप चाहो तो एन पी एम भी लिख सकते हो, नहीं तो yarn and then start, yarn start लिखना आपका ये काम कंप्लीट हो जाएगा। एंड नाउ देखने वाली बात है कि हमें यहाँ पे कुछ नहीं मिलने वाला है, क्योंकि हमारा ये जो ऐप डॉट js इस पे कुछ भी नहीं है। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो लोकल होस्ट 3000 पे रन कर रहा होता है एंड हम इसको कितने पे भी रन करा सकते हैं। आगे हम जब प्रोजेक्ट करेंगे मैं आपको दिखाऊंगा कि एक मेरा 3000 पे रन कर रहा होगा, दूसरा 3001 पे, तीसरा 3002 पे, वो सब अलग अलग आपके ऊपर है, ठीक है। ये हमारे नेटवर्क का आईपी एड्रेस है जिसके थ्रू हम इसको रन करवा रहे हैं। दिस इज इट, ठीक है। तो कंट्रोल एस सेव कर देता हूँ। हेलो रेस्टोरेंट मुझे चाहिए सबसे पहले, लेकिन देखने वाली बात है कि मेरा app dot JS source folder के अंदर है directly as a first child, लेकिन उसके बाद we have a component, component के अंदर भी we have one folder basics, उसके अंदर जाके रेस्टोरेंट है। तो मुझे इस रेस्टोरेंट को ऐप डॉट js के अंदर गेट करना है, इंपोर्ट करना है।
That's why restaurant को हमने यहाँ पे किया एक्सपोर्ट। एंड जब भी आप डिफ़ॉल्ट लिखते हो, इसका मतलब कि गाइस मैं आपको अब भी बताता हूँ ये, ठीक है। यहाँ पे जब भी हम डिफ़ॉल्ट लिखते हैं तो मैं यहाँ पे चल के डायरेक्टली इंपोर्ट ये जो आपका रेस्टोरेंट का नाम है इसको कॉपी करता हूँ, यहाँ पे चिपकाता हूँ। फ्रॉम आपको लिखना है इस तरीके से, इस तरीके से फॉरवर्ड स्लैश आपका ऑटोमेटिक आ जाता है component, forward slash basics component restaurant. And ये जो डॉट js जो एक्सटेंशन है उसके लिए हमें डॉट js लिखने की नीड नहीं है क्योंकि बाय डिफॉल्ट ये उसको मान रहा होता है, ठीक है। That's it. आपने डिफॉल्ट लिखा इसलिए हम इसको एज इट इज़ लिख सकते हैं, ठीक है। लेकिन अगर यहाँ पे मैंने डिफॉल्ट नहीं लिखा होता तो हम इसको एज इट इज़ नहीं लिख सकते थे। एंड एंड गाइस अगेन ये जो पार्ट है ना, ये जो एक्सपोर्ट डिफॉल्ट इंपोर्ट डिफॉल्ट, ये ऑलरेडी हमारे एक्मा स्क्रिप्ट 2015 का हिस्सा है। जावास्क्रिप्ट आई मीन react का लेना देना नहीं है इससे, डेट्स वाई मैं इस पर इतना फोकस नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। एंड आप टॉप पे देख सकते हो मैंने ऑलरेडी एक्मा स्क्रिप्ट इन 2015 बना चुका हूँ, इसको जरूर चेकआउट कीजिएगा। ऑलराइट, इस रेस्टोरेंट को मुझे कॉपी करना है। आपको मैंने बताया था जब भी कोई कंपोनेंट को आपको दूसरे कंपोनेंट में कॉल करना हो तो इस तरीके से करते हैं, दैट्स इट, ठीक है। अब मैं अगर यहाँ पे चलूँगा एंड बूम गाइस मुझे हेलो रेस्टोरेंट आ गया। हेलो रेस्टोरेंट मैंने लिखा था यहाँ पे रेस्टोरेंट डॉट js के अंदर, ऐप डॉट js में मैंने कॉल करवाया एंड मुझे यहाँ पे अब आउटपुट आ चुका है वो, ठीक है। तो दिस इज इट. अब मुझे इसकी भी कोई नीड नहीं है। एंड फिर भी ये जो डिफॉल्ट वाला पार्ट है, अगर मैंने डिफॉल्ट नहीं लिखा होता आप देख सकते हो मुझे एरर आ रहा है। देन ये जो मेरा पार्ट है इसको मुझे स्क्वायर ब्रैकेट्स के अंदर लिखना पड़ता, I mean not square bracket, curly brackets के अंदर लिखना पड़ता, तब ये वापस मुझे इसको एक बार रिफ्रेश करना है। ऑलराइट गाइस, आप देख सकते हो ये काम नहीं कर रहा। मैं आपको एक शॉर्टकट बताऊं, यहाँ पे एक शॉर्टकट ये है कि जब आप डायरेक्टली सिर्फ एक्सपोर्ट करना ही चाहते हो तो इस एक्सपोर्ट को आप डायरेक्टली यहाँ पे इस तरीके से चिपका सकते हो ताकि आपको ये जो है ये लिखने की नीड ना पड़े। इतना करने मात्रा से भी आपको यहाँ पे कर्ली ब्रेसेस देना तो पड़ेगा ही। एंड जब भी ये देखे एक बार रिफ्रेश कर दो एंड बूम गाइस, आप देख सकते हो आपको वापस हेलो रेस्टोरेंट आ चुका है। लेकिन अब ये थोड़ा सा वेट लगता है, थोड़ा देखने में तो यू नो कॉम्प्लिकेटेड टाइप लगता है। डेट्स वाई गाइस जो हमें मिलता है हम उसी पे खुश है। तो इसको मैं हटा के बैक टू नॉर्मल एक्सपोर्ट मेरा ये हो जाएगा डिफॉल्ट। एंड ये जो रेस्टोरेंट है, एंड मेक श्योर करना कि यहाँ पे आपका फंक्शन का नाम या कंपोनेंट का नाम एंड आपका ये जो पार्ट है बोथ मस्ट बी मैच, ये सेम होने चाहिए, अलग नहीं होनी चाहिए, ठीक है। दिस इज इट. चलो ये मेरा पार्ट कंप्लीट हो चुका है। नाउ गाइस मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, मैंने ऑलरेडी एक सिंटैक्टिक का फॉर्मेट ले लिया है, तो मैं एक डीप लेना चाहूँगा। इसको मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे एक क्लास नेम देना चाहूँगा। सो मैं चलता हूँ यहाँ पे card and a hyphen and then इस तरीके से लिख देता हूँ कार्ड कंटेनर। सिर्फ इतना लिखने मात्र से हम देखते हैं क्या हो रहा है यहाँ पे। ऑल राइट, आप देख सकते हो restaurant is not exported, export default यहाँ पे परफेक्ट है। यहाँ पे ये जो पोर्शन इसको मैं अब हटा देता हूँ and this is it. And I think यहाँ पे कुछ गड़बड़ हुआ है गाइस। मैं डॉट फॉरवर्ड स्लैश जाऊँगा, restaurant, control S save, and I think now everything is perfect. Control S save करता हूँ। All right guys, everything is perfect क्योंकि हमने यहाँ पे अभी तक कुछ लिखा नहीं है। नाउ कार्ड कंटेनर के अंदर मैं चलना चाहूँगा, इसके अंदर मैं चलता हूँ ठीक है। क्लास नेम मैंने आपको ऑलरेडी बताया, यहाँ पे we have our card and as it is मैं छोड़ देता हूँ। अब इस कार्ड के अंदर गाइस वी हैव ये वाली बॉडी, थोड़ा सा कम जूम करता हूँ। ये जो पोर्शन दिख रहा है कार्ड तो मैंने लिख लिया एक कार्ड, अब इसके अंदर ये बॉडी के अंदर ये सारे डेटा आ रहा है, तो मैं यहाँ पे चलना चाहूँगा, एक डिव ले लेता हूँ, ठीक है। अब ये जो यूजर इंटरफेस है guys it's totally up to you कि आप इसको कैसे क्रिएट करना चाहोगे। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ कार्ड बॉडी एंड जब इतना मेरा काम हो जाता है गाइस, यहाँ पे सबसे पहले क्या है, वी हैव आवर नंबर, ठीक है। तो वो नंबर मुझे चाहिए सबसे पहले, कार्ड बॉडी के अंदर ही मैं चल रहा हूँ। तो गाइस अब सब कुछ मेरा स्पैन टैग के अंदर होने वाला है एंड मैं यहाँ पे चल के क्लास नेम लिख देता हूँ सिंपली कार्ड नंबर, इस तरीके से कार्ड एंड देन मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ नंबर, ठीक है। कार्ड नंबर लिख देता हूँ, यहाँ पे मैं चलता हूँ, यहाँ पे सिंपली फिलहाल के लिए वन लिख दे रहा हूँ। एंड देन गाइस लास्ट में वी हैव आवर सबटाइल, ठीक है। कंट्रोल एस सेव करता हूँ, यहाँ पे आप लोगों को लेके जाना चाहूँगा एंड आप देख सकते हो टॉप पे मुझे वन दिखाई दे रहा है, जूम कर, ये देखो <laughs> मुझे वन दिखाई दे रहा है। एंड ऑलरेडी जैसे कि मैंने आपको बताया गाइस सी एस एस हम यूज़ कर ही चुके हैं, ठीक है। एंड यहाँ पे बताना भी है कि how to use C S S. Guys it's super duper easy, जैसे हम नॉर्मल एच टी एम एल में सी एस एस यूज़ करते हैं, यहाँ पे भी हम सेम उस तरीके से इंटरनली कर सकते हैं, इनलाइन स्टाइल कर सकते हैं एंड हम यहाँ पे एज अ ऑब्जेक्ट भी सी एस एस को यूज़ कर सकते हैं, object in J S X, C S S in J S X आप उसको बोल सकते हो, ठीक है। बट मेरा पर्सनल फेवरेट रहेगा डायरेक्टली आप क्लास नेम के थ्रू कर सकते हो, नहीं तो स्टाइल कंपोनेंट आप कर सकते हो। लेकिन हम एकदम सिंपलेस्ट देखेंगे, दैट इज क्लास नेम, मैंने आपको बताया क्लास का नाम, ठीक है। ऑलरेडी आप देख सकते हो स्टाइल डॉट सी एस एस में सब कुछ तो है ही, ठीक है। मैं यहाँ पे चलना चाहूँगा, इस जगह पे मैं लिख देता हूँ इस तरीके से simply import and now guys यहाँ पे आपको dot forward slash and then style dot C S S, spelling आपको एकदम सही लिख देना है, style dot C S S, control S save करता हूँ एंड अब मैं यहाँ पे रिफ्रेश करूंगा, बूम गाइस आप देख सकते हो ये जो है कितने ऑटोमेटिक अब वन कितने अच्छे तरीके से गोल के अंदर आ चुका है, सब कुछ हो चुका है ये, क्योंकि हमारा जो सी एस एस है वो अप्लाई हो चुका है, ठीक है। एंड फिर भी मैं कुछ चीज़ें अभी आपको दिखाता हूँ थोड़ी देर में। अब मैं ठीक इसके नीचे चलना चाहूँगा, आ, मैं एक और स्पैन टैग यहाँ पे लिखता हूँ इस तरीके से, ठीक है। क्लास नेम मैं यहाँ पे देना चाहूँगा guys simply card hyphen and then author, इस तरीके से लिख देता हूँ मैं ऑथर, ठीक है। एंड अगेन यहाँ पे we have this subtitle, subtitle this is it. अब ये जो पार्ट है बेसिकली यहाँ पे हमारा कैटेगरी आएगा कि लंच है कि ब्रेकफास्ट है कि जो भी है। सो फिलहाल के लिए मैं इस तरीके से ब्रेकफास्ट लिख देता हूँ, ठीक है। कंट्रोल एस सेव करता हूँ तो आप देखोगे अब मुझे यहाँ पे ब्रेकफास्ट दिखाई दे रहा है। एक चीज़ मैं आपको दिखाना चाहूँगा, अगर सपोज आपको सी एस एस एक और तरीके से यूज़ करना था एंड इस वाले का कलर चेंज करना था आपको, तो सी एस एस में यहाँ पे इनलाइन भी यूज़ कर सकता हूँ, लाइक जैसे हम नॉर्मल करते थे स्टाइल, सिंपली मैं स्टाइल ये जो मेरा एट्रीब्यूट है यूज़ करूँगा will be equal to double curly braces, मतलब मुझे अब जावास्क्रिप्ट का एक पार्ट लिखना है, ठीक है। एंड यहाँ पे आपको एज अ ऑब्जेक्ट मानना पड़ेगा उस सी एस एस को कोड को, तो वो ऑब्जेक्ट लिखने के लिए एक और कर्ली ब्रेसेस, ठीक है। So double curly braces and now आप जो नॉर्मल लिखते हो कलर एंड देन आपको डबल कोट सिंगल कोट जो लिखना आप लिख सकते हो। कंट्रोल एस सेव कर देता हूँ, ठीक है। आप देख सकते हो कुछ ऐसा दिखता है एंड आपका वो रेड कलर हो गया। लेकिन गाइस ये कहीं ना कहीं थोड़ा सा लेंदी प्रोसेस है, क्योंकि आप क्या सोचोगे जब आप एक कर्ली ब्रेसेस उसके बाद एक और कर्ली ब्रेसेस एंड देन जाके आप कलर लिख रहे हो, उससे कहीं ज़्यादा बेटर तो सिंपली क्लास नेम चिपका दो ना। जैसे मैंने यहाँ पे किया कार्ड ऑथर एंड यहाँ पे मैं जाऊँगा, आप देख सकते हो मैं अगर टॉप पे लेके चलता हूँ, ये देखो कार्ड ऑथर एंड जैसे हम नॉर्मल जो सीएसएस करते हैं उस तरीके से जो नॉर्मल कर रहे हैं तो वही कर दो, किस लिए इतने मेहनत करना। तो ये एक ट्रिक था। दूसरा ये था गाइस, आप यहाँ पे अगर इतना कुछ आपको नहीं करना तो डिट्टो आप इसको उठा सकते थे। रिटर्न के ऊपर में चल के const my style will be equal to ये जो पोर्शन है, ठीक है, सेम उसको मैं पेस्ट कर दूंगा। तो यही जो पार्ट है ये मैंने यहाँ पे लिखा था, आपको याद है, उसको मैंने हटा के यहाँ पे चिपका दी, एक ऑब्जेक्ट मेरा बन गया। इसको मैं कॉपी करूँगा यहाँ पे पेस्ट। तो इस तरीके से आप अपना स्टाइल्ड कंपोनेंट भी क्रिएट कर सकते हो एंड बूम गाइस, मुझे फिर भी वो जो सेम रेड कलर है वो दिखाई दे रहा है। तो now it's totally up to you कि आपको क्लास नेम पसंद है, ये आपको ये जो थोड़ी देर पहले मैंने जो इन, इनलाइन स्टाइल दिखाया था वो पसंद है, या इस तरीके से अपना खुद का एक स्टाइल क्रिएट करो in the form of object. I mean JavaScript में हम ये जो पार्ट कर रहे हैं इसको हम ऑब्जेक्ट बोलते थे, ठीक है। एंड यहाँ पे भी ये एक ऑब्जेक्ट ही है, बट आप समझ लो कि ये भी एक तरीका है सीएसएस को इंक्लूड करने का आपके प्रोजेक्ट पे, ठीक है। लेकिन मैं ये ट्रिक नहीं अपनाने वाला, मैंने आपको बता दिया तीन डिफरेंट वेज जिससे आप सीएसएस इंक्लूड कर सकते थे। ऑलराइट गाइस, तो आप देख सकते हो कि मैंने जो बाकी के रिमेनिंग जो हमारे जेएसएक्स का जो पोर्शन था उसको मैंने लिख दिया, क्योंकि इसमें कुछ है ही नहीं, इतना ज़्यादा सिंपल था कि मैंने एक एच टू लिया, मैंने एक स्पैन टैग लिया जिसको कुछ कार्ड I mean कुछ क्लास नेम दिए, एंड ये जो आलतू फालतू जो भी लोअर स्पैम डिफॉल्ट टेक्स्ट जो एज इट इज चिपका दी। And if you don't know ये जो डिफॉल्ट टेक्स्ट आता है तो बेस कोड एडिटर पे सिंपली आपको लोअर लिख देना है, एंड उसके बाद आपको टोटल कितने वर्ड्स चाहिए, लेट्स गो विथ फिफ्टीन, आपको फिफ्टीन हिट कर देना है, एंड आप देख सकते हो आपको पंद्रह वर्ड्स आ जाता है, है ना, कितना ऑसम। एंड देन अगेन एक मैंने यहाँ पे जो रीड आपको दिखता है, ठीक है, तो उसके लिए मैंने यहाँ पे इस तरीके से ले लिया कार्ड रीड, एंड देन ये जो मेरा इमेज है उसके लिए we have this image tag, and last में ये जो ऑर्डर नाउ आपको दिखता है तो इस तरीके से मैंने लिख लिया है, एंड ये मेरा सीएसएस ऑलरेडी इंक्लूडेड है। मैं अगर यहाँ पे चलता हूँ उसको एक बार रिफ्रेश करूँगा तो मुझे वार्निंग आ रही है, एंड दैट इज बिकॉज कि image is not defined, right. अब ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एंड ये आपको समझना पड़ेगा कि react जब आप वर्क करते हो react एप्लीकेशन में how to deal with images, ठीक है। मैं आपको बताना चाहूँगा, आप चाहो तो इमेजेस को डायरेक्टली कॉपी एंड पेस्ट कर सकते हो, लाइक तो आप देख सकते हो मेरे पास एक इमेज, इसको मैं open image in new tab, and ये जो मेरा यूआरएल मिलता है इसको मैं कॉपी करके सोर्स पे, जैसे हम नॉर्मल एचटीएमएल में करते हैं ना, डिट्टो वो मैं यहाँ पे चिपका सकता हूँ, एंड अब मुझे वो एरर नहीं आएगा। आप देख सकते हो गाइस, एक सौ पिक्सल पे कुछ हो, आपको इस तरीके से दिखाई दे रहा है, ठीक है। इस तरीके से आपको वो दिखाई दे रहा है। लेकिन मुझे ये जो इमेज है, ये तो बहुत सारे मेरे इमेजेस है, तो वो मुझे कैसे मिलने वाला है। देखो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे चलता हूँ बैक, ये जैसा भी था, दिस इज इट. एंड हमारे पास ऑलरेडी इमेजेस नाम का एक फोल्डर है, जिसको अगर मैं कल के दिन पब्लिक फोल्डर के अंदर उस फोल्डर को ऐड कर दूँ वहाँ पे, तो गाइस मुझे कुछ नहीं करना पड़ेगा, ऑटोमेटिक वो सारी इमेजेस यहाँ पे ऑटोमेटिक आ जाएगा, ठीक है। लेकिन वो जो ऑटोमेटिक आने वाला जो पोर्शन है गाइस, वो हम लेटर ऑन देखेंगे हमारे बाकी के प्रोजेक्ट में। लेकिन अभी मैं आपको बताना चाहूँगा यहाँ पे जो भी डेटा हमें मिल रहा होगा बेसिकली एक एपीआई के थ्रू मिल रहा होगा। तो मैं यहाँ पे चलता हूँ, अब हम अपना एक एपीआई क्रिएट कर लेते हैं, ठीक है। एक न्यू फाइल क्रिएट करता हूँ, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ menu A P I dot J S file, ठीक है। बेसिकली जेसन होना चाहिए था, लेकिन इट्स टोटली फाइन. तो अब हम कैसे क्रिएट कर सकते हैं गाइस, सिंपल है, आपको लिखना पड़ेगा कॉन्स्ट, यहाँ पे लिख दीजिए menu will be equal to आपका इस तरीके से रहेगा guys, array of an object, simple, ठीक है। तो simply guys array of an object, क्योंकि हम मल्टीपल ऑब्जेक्ट, तो सबसे पहले यहाँ पे guys we must have ID, एक आईडी होनी जरूरी। की वैल्यू पेयर के वर्क में, आई I mean mean, उसके पेयर में ये काम करेगा की एंड देन आपकी वैल्यू यहाँ पे कुछ भी आप लिख दो, आपका इमेज का लिंक इधर आ जाएगा। यहाँ पे हमारा नेम आपको याद है, suppose we have our Maggi over here, comma करता हूँ name and then we have our category, ठीक है। सो कैटेगरी पे मैं चलता हूँ, कैटेगरी लाइक आपका ब्रेकफास्ट होगा कि लंच होगा कि कुछ भी हो, मैं फिलहाल के लिए एज इट इज चिपका दे रहा हूँ लंच लिख के, ठीक है। कैटेगरी के बाद guys we have our price, जिसको मैंने यहाँ पे इंक्लूड नहीं किया है, तो लाइक प्राइस अगर एक न्यूमेरिक है तो गाइस आप कुछ भी लिख सकते हो, उस पर डबल कोट्स यूज़ करने की नीड नहीं है। एल्स अगर आप स्ट्रिंग लिख रहे हो तो आपको डबल कोट्स देना जरूरी है। की में हमें डबल कोट्स की नीड नहीं पड़ती, वैल्यू पे हमें डबल कोट्स देनी पड़ती है। प्राइस के बाद वी हैव आवर डिस्क्रिप्शन, ठीक है। यहाँ पे मैं इस तरीके से लिख देता हूँ डिस्क्रिप्शन, एंड वही आपका लोरम स्पैम जो भी डिफॉल्ट होगा आप चिपका दो, ठीक है। एंड देन लास्ट में guys I think this is it, इतना ही है, <laughs> बाकी कुछ है नहीं। तो ये जो कुछ आपको दिखता है एज इट इज रखना है। एंड लास्ट में मैंने आपको ऑलरेडी बताया we need to export and then आपको लिखना पड़ेगा default and menu as it is, ठीक है। एंड दिस इज इट. तो ये जो होता है ये आपका गाइस कहलाता है एपीआई। फिलहाल तो ये एज इट इज आपको बेसिक लग रहा होगा, लेकिन आगे आने वाले प्रोजेक्ट में हम गाइस रियल वर्ल्ड एपीआई के साथ वर्क करेंगे, ठीक है। एंड मेरे पास ऑलरेडी हमारा एपीआई का पूरा कंप्लीट डेटा मैंने आपको बता दिया। And this is it guys, जो मैंने क्रिएट किया था ये वही है, कुछ एक्स्ट्रा स्पेशल नहीं है। Const menu, array of an object, multiple object है, आईडी, मेरा इमेज, मेरा नाम, कैटेगरी, प्राइस एंड देन मेरा डिस्क्रिप्शन, ठीक है। यहाँ पे आप इमेजेस पे बहुत ध्यान से देखो, इमेजेस फोल्डर के अंदर forward slash Maggi dot JPEG, तो वही मैं आपको बताना चाह रहा था कि ये जो इमेजेस है गाइस, इसको मैं ऑलरेडी अपना जो बाय डिफॉल्ट मेरा जो पब्लिक फोल्डर है वहाँ पे इमेजेस नाम का एक फोल्डर होगा, उसके अंदर आपके you know जो भी रेस्टोरेंट में टोटल कितने प्रोडक्ट्स है उनकी इमेजेस, आप जो इमेज है वो वहाँ पे ऐड कर सकते हो एंड सिंपली यहाँ पे दिखा सकते हो। ऑल राइट गाइस, तो आप देख सकते हो कि मैंने हमारा ही जो पब्लिक फोल्डर है उसके अंदर एक फोल्डर ऐड कर दिया इमेजेस का, एंड वी हैव मतलब ऑसम इमेजेस, वाओ।
मोमो। <laughs> ठीक है, तो इस तरीके से हमारा ये इमेजेस यहाँ पे आ चुका है एंड इसी इमेजेस को गाइस मैंने यहाँ पे बहुत इजीली इमेजेस फॉरवर्ड स्लैश जो भी है उसको मैंने गेट कर लिया सिंपल, ठीक है। तो मेरा ये जो एपीआई है इसका तो काम कंप्लीट हो चुका है, जहाँ पे image, name, category, price, description, इसको हटा रहा हूँ। स्टाइल की भी मुझे कोई नीड नहीं है, ठीक है। दिस इज इट, ये मेरा रेस्टोरेंट का काम कंप्लीट हो चुका है। अब अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ तो गाइस अभी भी आपको दिखाई नहीं देगा क्योंकि मुझे उस मेन्यू का जो एपीआई है उसको गेट करना है, ठीक है। सो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे मैं चलता हूँ, ये जो मेरा मेन्यू एपीआई है उसको मुझे यहाँ पे गेट करना है। सो इम्पोर्ट, ध्यान से देखना मैं कैसे कर रहा हूँ, मेन्यू फ्रॉम डॉट फॉरवर्ड स्लैश, अब डायरेक्टली, हाँ, क्योंकि उसके ऊपर तो कोई फोल्डर है नहीं, ये तो डायरेक्ट है। एंड नाम क्या लिखा था हमने, हमने लिखा था गाइस, आप ध्यान से देखो कि मैंने उसको बाहर किया हुआ है, तो मैं मेन्यू एपीआई को इसके अंदर चिपका दूंगा एंड देन मैंने मूव कर ली। This is it, menu API. अब सब एक ही फोल्डर के अंदर है। So menu API, that's it. And मुझे डॉट js लिखने की नीड नहीं है, ठीक है, फिर भी मैं लिख देता हूँ, चलो ठीक है, कंट्रोल एस सेव कर दिया मैंने, दिस इज इट. अब गाइस मुझे क्या करना है कि ये जो भी मेरा डेटा दिखाई दे रहा है ये सिर्फ एक तो है नहीं, ये तो मल्टीपल है क्योंकि बहुत सारे हैं, ठीक है। एंड मेरे यहाँ पे जितने भी डेटा है मेरे मेन्यू के अंदर वो सभी मुझे वन बाय वन यहाँ पे डेटा चाहिए, ठीक है। तो उसके लिए अब गाइस हम क्या करेंगे, यहाँ पे इसको हम लूप चलाने वाले, ठीक है। मुझे मालूम है अभी तक हमने प्रॉप्स के बारे में नहीं समझा, लेकिन फिर भी गाइस अब हम देखते हैं हमारा हुक्स के ऊपर। एंड दैट इज जो सबसे पहला आता है use state hooks. It's super duper easy, मैं आपको बताता हूँ देखो कैसे करना है। इसको हम और बेटर तरीके से आगे समझेंगे, लेकिन यहाँ पे भी देख लीजिए, ठीक है। तो यूज स्टेट हुक्स का काम है गाइस किसी भी डेटा को गेट करके रखना, अपने पास होल्ड करके रखना। तो कैसे लिखते हैं यूज स्टेट, आपको इस तरीके से लिखना है एंड देन एक पैरेंथेसिस दे देना। इसके अंदर गाइस आपका आता है इनिशियल डेटा, ठीक है, ठीक है, डेट्स इट। यहाँ पे आपको इक्वल टू देना है। नाउ आपका ये जो यूज स्टेट है guys, it returns an array of two element, ठीक है, एक एरे रिटर्न कर रहा है जिसके अंदर दो एलिमेंट्स होंगे, ठीक है। ये देखो मैं यहाँ पे चलता हूँ, कॉन्स्ट इस तरीके से लिख देता हूँ कॉन्स्ट। यहाँ पे देखो अब वो दो एलिमेंट क्या है, सबसे सबसे पहले होता है आप गाइस आपका स्टेट वेरिएबल, ठीक है। एंड यहाँ पे आप कुछ भी नाम लिख सकते हो, लाइक मुझे ये जो स्टेट वेरिएबल चाहिए, ये जो मुझे यूज स्टेट की यूज़ है वो मुझे मेन्यू को होल्ड करने के लिए, मुझे अपने एपीआई को स्टोर करने के लिए, ठीक है। सो गाइस मैं यहाँ पे इस तरीके से लिख दूंगा मेन्यू डेटा लिख देता हूँ, मेन्यू डेटा कॉमा, ठीक है। ये पहला मेरा एलिमेंट है जो कि स्टेट वेरिएबल है। एंड देन जो मेरा सेकंड एलिमेंट होगा वो होगा मेरा अपडेटेड फंक्शन, ठीक है। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ एंड इसका एक कन्वेंशन आपको सेट लिखना है एंड देन जो भी आपने इधर लिखा उसी को ही लिख दो कैपिटल के इस तरीके से, सेट मेन्यू डेटा। तो ये मेरा यूज स्टेट, यहाँ पे मैं डेटा को होल्ड कर सकता हूँ। डेटा को बेसिकली मैनेज करने के लिए आपके react एप्लीकेशन में आपका जो स्टेट है, आपका जो डेटा है उसको मैनेज करने के लिए we use use state, that's it, data को मैनेज करने के लिए, ठीक है। एंड यही आपका स्टेट मैनेजमेंट कहलाता है। एंड बहुत सभी लोग इसके बदले रिडक्स भी प्रीफर करते हैं, बट हुक्स इज ऑसम, ठीक है। दैट्स इट. ये आपका इनिशियल डेटा, ये आपका menu data basically state variable, ये आपका अपडेटेड डेटा। तो यहाँ पे आपका जो भी डेटा होगा वो इसका करंट डेटा कहलाएगा। यहाँ पे जो भी डेटा होगा वो हमारे स्टेट वेरिएबल का करंट डेटा कहलाएगा। एंड यहाँ पे मैं चाहूँगा कि मेरा डेटा हो ये मेन्यू, एंड मैं इस तरीके से पास कर दूँ, दैट्स इट, ठीक है। तो गाइस मैं कंट्रोल एस सेव कर दे रहा हूँ। अब ये जो मेरा मेन्यू डेटा है, हम जल्दी से चलते हैं यहाँ पे एंड देखते हैं what is our this menu data. Control S save करना चाहूँगा। यहाँ पे आप देख सकते हो दो डेटा है जो हमें वार्निंग दे रहा है। सबसे पहले बता रहा है use state is not defined. तो गाइस इसको डिफाइन करने के दो तरीके, पहला तो आप डायरेक्टली यहाँ पे इस तरीके से react डॉट लिख सकते हो, तब आपको इसकी वैल्यू पता चलेगी कि हाँ हमने इंपोर्ट किया है। अगर आपको इसको इंपोर्ट नहीं करना है तो भी गाइस आपको ये react ना लिख के ये जो आपका यूज स्टेट इसको कॉपी करिए, ठीक, react के बाजू में square brackets and that's it. इस तरीके से आप इसको यूज़ कर सकते हो। सो दिस इज इट. हम इस तरीके से यूज स्टेट जो हुक है उसको हम डिफाइन कर सकते हैं, ठीक है। आगे हम एक और इसका एग्जांपल देखेंगे, बहुत औसम मजा आ जाएगा आपको। एंड मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा, फिलहाल के लिए ये जो पार्ट है इसको मैं हटा देता हूँ क्योंकि इसके कारण गाइस हमें वार्निंग आ रही होती है। एंड दैट्स इट. आप देख सकते हो एकदम सब कुछ परफेक्टली रन कर रहा है। लेकिन अब गाइस ये जो सेम डेटा है इसको मुझे बार बार रिपीट करना है क्योंकि मेरे पास बहुत सारे डेटा है। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे एक दो एंड आई थिंक यहाँ पे ये जो thapa thapa दिखाई दे रहा है गाइस, ये मैंने एक्चुअली कुछ एक डेटा ऐड कर दिया वहाँ पे thapa, दैट्स वाई वो सबके साथ आपको दिखाई दे रहा है, लेकिन इसको मैं अभी हटा दूंगा, ठीक है। तो ये जो मल्टीपल डेटा आप देख सकते हो एक दो तीन चार पाँच छः, तो ये सभी कंपोनेंट्स को मुझे लूप पे चलाना है। अब मैं कैसे चलाऊंगा ध्यान से देखना। मैं सबसे पहले क्या करता हूँ, हमने जो नेस्टेड कंपोनेंट का जो फंडा पड़ा था वो इसको अपना लेते हैं, ठीक है। तो ये जो डेटा है इसको मैं दूसरे पेज पे ऐड करके रखना चाहूँगा, बेसिकली दूसरे कंपोनेंट पे, ताकि ऑसम दिखाई दे। मैं यहाँ पे चलता हूँ, एक न्यू फाइल क्रिएट कर लेता हूँ। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ गाइस इस तरीके से menu card react arrow function component with export. देखो कितनी जल्दी हो जाता है। मैं यहाँ पे चलता हूँ, ये जो रेस्टोरेंट है गाइस मैं जानबूझ के धीरे धीरे कर रहा हूँ क्योंकि आगे आने वाले प्रोजेक्ट में मैं एकदम फिर फास्ट करना शुरू कर दूंगा, ठीक है। क्योंकि एक बार आपको ये पता चल गया कैसे काम कर रहा है, देन हमें इतना कोई टेंशन होगा नहीं। दैट्स इट. अब इसकी मुझे कोई नीड नहीं है यहाँ पे। अब फाइनली हमारा जो प्रॉप्स का जो फंडा है वो आने वाला है वहाँ पे, ठीक है। एज इट इज मैं हटा देता हूँ, कंट्रोल एस सेव करता हूँ, दिस इज इट, ठीक है। एंड एक चीज़ हमेशा याद रखना, जब भी आप हुक्स यूज़ करोगे ये आपका ये जो फंक्शनल कंपोनेंट है उसका पहला डेटा होना चाहिए, मतलब ठीक उसके नीचे आपको इसको ऐड करना है। आप रिटर्न के नीचे इसको ऐड नहीं कर सकते, एल्स आपको वार्निंग आ जाएगा, ठीक है। आप इस तरीके से नहीं कर सकते ये, ठीक है। कुछ डेटा आ नहीं रहा, लेकिन फिर भी रूल के हिसाब से हुक्स सबसे टॉप लेवल पे, एकदम टॉप हिरार्की पे आपको लिखना ही पड़ता है। अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पे ऑलरेडी मेन्यू कार्ड है, इसको मैं कॉपी करूँगा, ठीक है। इसको मैंने किया कॉपी, यहाँ पे ऑलरेडी एक्सपोर्ट तो की हुई है मैंने। यहाँ पे मैं चलूँगा टॉप पे, ध्यान से देखना, इंपोर्ट मेरा मेन्यू कार्ड फ्रॉम, आपको लिखना है dot forward slash menu card, that's it. आपका ये काम हो गया। कंट्रोल एस सेव कर लेता हूँ। अब इसको मुझे यहाँ पे दिखाना है, शो करना है, ठीक है। एक कंपोनेंट के अंदर दूसरे कंपोनेंट को कैसे करेंगे, सिंपल, एंड दैट्स इट, आपका काम हो गया ये, ठीक है।
अब मैं अगर यहाँ पे चलता हूँ मुझे वापस वो डेटा दिखाई दे रहा है, लेकिन एटलीस्ट मेरा जो मेन पेज है वो एकदम नीट एंड क्लीन दिखाई दे रहा है। अब हमें क्या करना है गाइस, यहाँ पे आप देख सकते हो कि मैंने कुछ लिखा कि नहीं यहाँ पे। Alright, now we need to understand how to use props in React JS, ठीक है। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये जो मेरा मेन्यू है, ठीक है, जो कि फिलहाल अभी इसके अंदर है, मेन्यू डेटा के अंदर है, उसको मुझे यहाँ पे पास करना है एंड इसको मुझे लूप पे चला देना है, ठीक है। इसको मुझे वन बाय वन जितने भी मेरे मेन्यू, आई मीन मेरे एपीआई के अंदर जितने भी ऑब्जेक्ट है उतने कार्ड्स मुझे लगेंगे। फिलहाल तो ये एक ही है, मुझे दो बनाने के लिए इसको कॉपी करके पेस्ट, आप देख सकते हो मुझे दो मिला, लेकिन मुझे दो बार कोड को रिपीट करना पड़ा। तो एक सेकेंड, मैंने कॉपी तो की नहीं <laughs> कॉपी तो किया ही नहीं, ऐसे चिपकाए जा रहा था मैं। दिस इज इट। आप देखो तीन के लिए मुझे इसको तीन बार कॉपी पेस्ट करना पड़ा। तो ये कितना लेंदी, आप समझ रहे हो मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। तो क्या हो मैं सिर्फ एक लाइन का कोड लिखूँ, ये ऑटोमेटिक जितना हमें चाहिए उतना ये लूप पे चलता जाए, ठीक है। तो उसके लिए गाइस हमें प्रॉप्स पास करना पड़ता है यहाँ पे। एंड मैं चाहूँगा कि ये जो मेरा कंपोनेंट है वहाँ पे ये जो डेटा है वो मुझे मिल जाए, ताकि ये एक मेरा एरे है, एरे में हम मैप मेथड यूज़ करेंगे, अपना काम हो जाएगा, ठीक है। तो प्रॉप्स कैसे पास करना है, देखो जो भी आपका डेटा रहता है उसको कॉपी करो एज ए एट्रीब्यूट। पहले ये आपका एट्रीब्यूट है, नॉर्मल हम जब भी टैग यूज़ करते हैं तो वी हैव एट्रीब्यूट, राइट। जैसे अगर मैं इमेज यूज़ करता हूँ तो ये क्या एक एट्रीब्यूट है ना। उसके बाद हम क्या यूज़ करते हैं, एक इक्वल टू यूज़ करते हैं। एंड अब डेटा अगर आपको पास करना है in the form of props, तब आपको यहाँ पे एक कर्ली ब्रेसेस देना है, ठीक है। एंड ये जो डेटा है ये आपको पास करना है, तो आपको इस तरीके से लिख देना है, दिस इज इट। तो ये एक ट्रिक है जिसके थ्रू हम डेटा पास कर सकते हैं from one component to other component, from parents to child. हमेशा data from parent to child, top to bottom जो हिरार्की वहीं पे ही होता है, ठीक है। इतना आपको ध्यान में देना है, तो इतना ध्यान रखना, फ्रॉम टॉप टू बॉटम आप डेटा बहुत इजीली पास आउट कर सकते हो। एंड वहीं पर ही प्रॉप ड्रिलिंग करके एक प्रॉब्लम आता है जिसको मैंने ऑलरेडी डिफाइन कर चुका है। आप वीडियो खत्म हो जाएगा तब देख लेना, लेकिन अभी इतना हमें मैटर नहीं करेगा, ठीक है। तो menu data and then we have our menu data, ठीक है। नाम कुछ भी लिख सकते हो यहाँ पे, लेकिन ये जो नाम आपने कुछ भी लिखा है यही सेम को कॉपी करो एंड प्रॉप्स जब आपने वहां से भेज दिया, आपको अब उसको यूज करना है। तो ये जब आपका दिख रहा है यहाँ पे, ये in the form of parameter आपको उसको एक्सपेक्ट करना है, आई मीन एक्सेप्ट करना है, एंड आपको कर्ली ब्रेसेस के अंदर मेन्यू डेटा लिख देना है। दिस इज इट। मैं यहाँ पे चल के मेन्यू डेटा एक बार आपको दिखाना चाहूँगा कि ये कैसा दिख रहा होता है, ठीक है। सो कंट्रोल एस सेव कर देता हूँ एंड मैं यहाँ पे चलता हूँ, एक बार मैं इंस्पेक्ट करना चाहूँगा, कंसोल पे जाना चाहूँगा and this is it guys. आप देख सकते हो मुझे एरे के अंदर टोटल नौ ऑब्जेक्ट मिल रहे हैं, देखो एक दो तीन। तो इसी को ही मुझे गाइस अब लूप पे चलाना है, ठीक है। ये देखो अब मैं लूप पे कैसे चला सकता हूँ, इसको मैं कमेंट कर रहा हूँ, ध्यान से देखना। रिटर्न के अंदर मैं चलूंगा, ठीक इसके नीचे मैं चलूंगा इस तरीके से कर्ली ब्रेसेस, ठीक है। एंड हमने already what is map method समझ चुका है गाइस। अगर आपको नहीं idea what is map method, please ये वीडियो जरूर चेकआउट कीजिए। जेएस इन वन वीडियो मैंने मैप मेथड बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया एरे के अंदर कैसे वर्क करता है। सो, मेरा ये जो मेन्यू डेटा है, मेन्यू डेटा ठीक है, ध्यान से देखो dot map method simple curly braces fat arrow function मैं इसके अंदर यूज़ करने जा रहा हूँ, डेट्स इट, ठीक है। यहाँ पे गाइस मेरा जो आएगा, थोड़ा सा जूम कर देता हूँ आप लोगों के लिए, करंट एलिमेंट आपका इंडेक्स नंबर, ठीक है, एंड आपका एरे, वो उसकी हमें कोई नीड नहीं, फिलहाल सिर्फ करंट एलिमेंट मुझे अगेन रिटर्न तो करना है ही जैसे भी, ठीक है। इस तरीके से मैं चलता हूँ, ये जो पोर्शन दिख रहा है डिव आपका, इसको मैं कर लेता हूँ कंप्लीटली कॉपी एंड यहाँ पे मैं चिपका दूंगा इस तरीके से, दिस इज इट, ठीक है। अब एक चीज़ मैं आपको दिखाना चाहूँगा, यहाँ पे मैं चल के react का सिंटैक्टिक शुगर फॉर्मेट यूज़ करना चाहूँगा, बॉटम पे भी सेम, क्योंकि गाइस हमें एक ना एक चीज़ रिटर्न करना ही रहता है। एंड मैंने आपको बताया था कि ये react फ्रेगमेंट सबसे बेस्ट है, ठीक है। कंट्रोल एस सेव कर देता हूँ। अब अगर मैं यहाँ पे लेके चलता हूँ, बूम गाइस, ये देखो मुझे सारा का सारा डेटा आ गया, सेम मैगी, ये जो कुछ भी लिखा है ये मुझे नौ बार दिखाई दे रहा है। एंड यहाँ पे गाइस आई थिंक कि हमने कुछ ना कुछ कहीं गड़बड़ किया जिसके थ्रू मुझे ये कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहा है। ऑलराइट गाइस, तो आई जस्ट रियलाइज कि हमने एक जो मेन क्लास है उसको तो मिस आउट कर दिया था, that is main card container, ये जो है, ठीक है, मेन्यू डेटा जहां हमने लिखा है, ठीक, वहाँ पे मैंने इसको क्लोज कर दिया। तो अब होगा ये बूम गाइस, देखो सब मैगी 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 मुझे टोटल नौ बार आ रहा। तो अब मेरे एपीआई के अंदर चाहे जितने भी डेटा हो ऑटोमेटिक वो आते रहेंगे, ठीक है। कल के दिन अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ, एक सेकेंड, कॉपी करता हूँ, पेस्ट, एंड मैं यहाँ पे दस लिख देता हूँ इस तरीके से, कंट्रोल एस सेव करता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ। तो गाइस अब आप देखोगे मैं यहाँ पे एक बार रिफ्रेश करना चाहूँगा, आप देख सकते हो मुझे एक और डेटा आ गया क्योंकि मैंने जस्ट ऐड किया। So this is the beauty of your loop, ठीक है, जिससे अब आपको कुछ नहीं करना, एक बार आपने कोड लिखा ऑटोमेटिक यहाँ पे वो अपडेट होता जाएगा। दिस इज इट गाइस, इसको मैं हटा रहा हूँ यहाँ से। तो इस तरीके से मैंने एक मेन्यू कार्ड बनाया एंड डेटा यहाँ से मैंने पास कर दिया है, ठीक है। अब मैं आपको एक चीज़ दिखाना चाहूँगा कि ये जो मैंने लिखा एकदम परफेक्ट है, लेकिन यहाँ पे एक वार्निंग आ रही होगी, डेट इज़ की कंसोल पे guys, not console, actually warning हमें मिलना चाहिए लेकिन मिल नहीं रहे, <laughs> ये बहुत अजीब वाली बात होगी। एंड डेट इज़ जब भी आप इस तरीके से मैप मेथड यूज़ करते हो, we need to pass a key, हमें की पास करना रहता है, ठीक है। तो इस आ, मैं यहाँ पे चलता हूँ, ठीक है, जो मेरा पार्ट दिख रहा है यहाँ पे मैं इस तरीके से की जो हमारा एट्रीब्यूट है वो पास करना चाहूँगा। एंड यहाँ पे मैं क्या करता हूँ गाइस, हमें मालूम है कि हमारा ये जो करंट एलिमेंट है, current element dot I D, we have a I D over here, जिससे हमारा काम वो कम्प्लीटली हो जाएगा। एंड अब एक एक चीज़ देखो, ये जो मेरा वन है, वन के बदले गाइस मैं यहाँ पे चलना चाहूँगा, मेरा करंट एलिमेंट के पास सारा डेटा आ चुका होता है। So current element dot I D मैं यहाँ पे लिखना चाहूँगा इस तरीके से डॉट आई डी, ठीक है। मैं यहाँ पे रिपीट करता रहूँगा इसको कॉपी, एंड देन यहाँ पे जो ब्रेकफास्ट है गाइस, इंस्टेड ऑफ ब्रेकफास्ट वहाँ पे जो भी था उसका नाम, तो आप देख सकते हो गाइस वो बेसिकली नाम है, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ नेम। सिर्फ इतना लिखने मात्रा से भी अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ, सो गाइस आप दिखाई दोगे यहाँ पे देखो मैगी, आलू पकौड़ा, कॉर्न। तो गाइस इस तरीके से आप देख सकते हो मैंने बाकी का जो तीन है उसका नाम लिखा है यहाँ पे, ठीक है। आईडी हमारा यहाँ पे आईडी आ जाएगा।
सब टाइटल जो भी है कार्ड बॉडी में, एंड यहाँ पे मैंने नाम लिख दिया, ठीक है। सॉरी, ये जो नाम आपको दिखाई दे रहा है बेसिकली ये मुझे कॉपी करना है यहाँ पे, एंड इसको मैं गाइस यहाँ पे पेस्ट कर दूंगा, दिस इज इट। तब आप देखोगे मैगी, आलू पकौड़ा, कॉर्न, पिज्जा, छोला, नॉन वेज थाली, तो ये ऑटोमेटिक आ गया। So this is the beauty of your React, जहाँ पे आपने एक कंपोनेंट क्रिएट कर लिया एंड दैट्स इट, आपका सारा काम हो गया, ठीक है। सो मैं डिस्क्रिप्शन लिखना चाहूँगा यहाँ पे, सेम इसी को ही कॉपी करता हूँ। अब फाइनली हमारा ये जो इमेज है, ठीक है, एंड हाँ मैंने आपको कमेंट तो बताया नहीं guys, simply control and then अगर आप क्वेश्चन मार्क प्रेस करते हो या फॉरवर्ड स्लैश क्लिक करते हो तो गाइस आपका एक कमेंट हो जाता है। आई थिंक ये बहुत ही बेसिक था। तो simply guys current element dot आपको आया यहाँ पे इमेज लिख देना है इस तरीके से, ठीक है। एंड इतना लिखते ही एंड बूम गाइस आप देख सकते हो आपको सारा डेटा आ चुका। सो गाइस कैसा लगा था ये कितना ऑसम, इसी बात पे गाइस एक लाइक जरूर बनता है एंड सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया तो गाइस जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। चलो इतना मेरा एक काम कंप्लीट हो चुका। अब गाइस मैं क्या करता हूँ, वापस बैक टू यहाँ पे मैं चलता हूँ। मुझे गाइस अब ये मेरा नैप बार चाहिए, तो एक कंपोनेंट मैंने क्रिएट की, उसको लूप पे चला दिया, सब कुछ मिल गया। अब मुझे ये मेरा नैप बार चाहिए, ये ब्रेकफास्ट लंच जो भी है, ठीक है। तो मैं चलता हूँ वापस इस जगह पे। यहाँ पे ध्यान से देखो guys, we have one nav. मैं इस तरीके से हमारा जो एच टी एम एल का सिमेंटिक लेआउट है उसको मैं यहाँ पे यूज़ करूँगा एंड मैं यहाँ पे इस तरीके से नैप बार लिख दूंगा, ठीक है। इतना लिखने मात्र से लेट से कुछ होता नहीं गाइस, कुछ भी पता नहीं चल रहा है। मैं यहाँ पे चलता हूँ एंड देन सिंपली गाइस मैं कुछ डीप है एंड एक बार मेरा यहाँ पे क्लासेस सब सेट हो जाएगा ना गाइस, आपको मज़ा आ जाएगा, ठीक है। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ बी टी एन ग्रुप इस तरीके से, ठीक है। बेसिकली सी एस एस के क्लासेस ऑलरेडी मैंने अप्लाई कर ही चुका। एंड देन इसके अंदर वी हैव अ बटन, इसको कुछ क्लास नेम देना चाहूँगा and that is B T N, ठीक है। मैं यहाँ पे चलता हूँ, we have a group and then hyphen hyphen items, ठीक है। आइटम आपको लिख देना है, सिंपल कंट्रोल एस सेव करना है। इतना लिखने मात्र से यहाँ पे आप देख सकते हो हल्का सा कुछ झलक मुझे दिखाई दे रहा है, ठीक है। अब वो झलक पाने के लिए भी गाइस मैं यहाँ पे चलना चाहूँगा, इस तरीके से मैं लिख देता हूँ ब्रेकफास्ट, ठीक है। मैं लिख दे रहा हूँ ब्रेकफास्ट, कंट्रोल एस सेव करता हूँ एंड अब आप देख सकते हो मुझे ब्रेकफास्ट मिल रहा है, बहुत ही ज़्यादा ऑसम। नाउ गाइस अब मैं क्या करूँगा, यही सेम बटन को कॉपी करूँगा। मैं चाहूँ तो यहाँ पे भी लूप चल आई मीन चला सकता था, बट चलाऊंगा नहीं, क्योंकि इस वीडियो के एंड में मैं अभी आई मीन ये जब हम प्रोजेक्ट करें इसके थोड़े बाद में मैं आपको बताऊंगा एक शॉर्टकट ट्रिक, एकदम ऑसम ट्रिक, जिससे react की मदद से ये जो सेम पीस ऑफ कोड जो आप बार बार लिख रहे हो उसको आप और शॉर्ट कैसे कर सकते हो, ठीक है। मैं यहाँ पे फिलहाल के लिए एज इट इज लिख देता हूँ लंच एंड यहाँ पे लेट्स गो विथ ऑल। चलो ठीक है, कंट्रोल एस सेव करता तो गाइस अब आप देख सकते हो मेरा breakfast, lunch, evening, dinner and all, and कुछ इस तरीके से आपको ये दिखाई दे रहा है। अब मैं चाहूँगा कि जब मैं ब्रेकफास्ट पे क्लिक करूँ तो मेरे इन सभी कार्ड कंपोनेंट में ब्रेकफास्ट के लिए कौन सा प्रोडक्ट है जिसको मैं खा सकता हूँ उसको ही मुझे सिर्फ दिखाना है। लाइक हम यहाँ पे करें ब्रेकफास्ट के लिए we have this awesome breakfast, ठीक है। तो गाइस अब मैं बहुत इजीली कर सकता हूँ, क्योंकि मुझे क्या चाहिए, अगर मैं ब्रेकफास्ट पे क्लिक कर रहा हूँ, आपको मालूम है हमारा ये जो एपीआई है यहाँ पे एक सेक्शन है दैट इज योर, आप देख सकते हो कैटेगरी, एंड वहाँ पे लंच है, यहाँ पे इवनिंग है। तो मुझे किसी तरीके से ये जो भी मैंने यहाँ पे लिखा ब्रेकफास्ट उसको मुझे यहाँ पे ये जो मेरा कैटेगरी उसके साथ मैच करना है। अगर दोनों मैच कर गए तो सिर्फ वही कंपोनेंट वाला जो कार्ड है उसको मुझे शो करना है, ठीक है।
अब आपको मज़ा आने वाला है, कैसे देखो it's super duper easy and मतलब मज़ा आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे हम एक और जावास्क्रिप्ट का फंक्शन देखने जा रहे हैं, देखो कैसे। जब भी ब्रेकफास्ट पे कोई करेगा क्लिक, मुझे एक फंक्शन चलाना है, ठीक है। एंड फंक्शन हम चलाने के लिए मुझे स्क्वायर ब्रैकेट्स लिखना पड़ेगा। एंड मेरा जो फंक्शन का नाम होगा गाइस वो होगा मेरा फिल्टर, ठीक है। मैं लिख देता हूँ फिल्टर आइटम। एंड यहाँ पे गाइस मुझे बेसिकली एक आर्गूमेंट पास करना पड़ेगा जिससे मुझे ये पता चलेगा कल के दिन अगर मैं फिल्टर आइटम को जब डिफाइन करूँगा इस तरीके से, यहाँ पे मैं चलता हूँ, देखो कैसे लिख देता हूँ कौन मेरा filter item fat arrow function. अब आप मुझे बताओ, मुझे पता कैसे चलेगा कि यूज़र ने ब्रेकफास्ट पे क्लिक किया या लंच पे, तो मुझे कुछ ना कुछ आर्गूमेंट पास करना पड़ेगा ना। तो ब्रेकफास्ट के लिए मैं क्या करूँगा, यहाँ पे ब्रेकफास्ट पास कर दूंगा इस तरीके से, डबल कोट्स के अंदर मैं लिख दूंगा ब्रेकफास्ट, ठीक है। स्पेलिंग सही लिख देता हूँ मैं, दिस इज इट. तब अब मैंने क्या बोला कि मैं एक फंक्शन को कॉल कर रहा हूँ जिसके अंदर मैंने एक आर्गूमेंट पास कर दिया एंड मैं यहाँ पे उसको डिफाइन कर रहा हूँ एंड यहाँ पे मैं उसको एक्सपेक्ट कर रहा हूँ। एंड मैं यहाँ पे लिख देता हूँ गाइस सिंपली कुछ भी लिख सकता हूँ, मैं लिख देता हूँ लेट्स गो विथ कैटेगरी, ठीक है, कैटेगरी लिख देता हूँ, चलो ठीक है, कंट्रोल एस सेव कर दे रहा हूँ। तो सिंपली गाइस मैंने इस तरीके से यहाँ पे कैटेगरी पास कर दी, मेरा आर्गूमेंट मेरा पैरामीटर, ठीक है। यहाँ पे जाऊँगा, कुछ इतना मतलब है नहीं, बट एक चीज़ याद रखो, जब भी आप फंक्शन को कॉल करते हो एंड देन अगर उसमें आप कुछ आर्गूमेंट पास कर रहे हो, better go with fat arrow function, ताकि वो अपने आप को बार बार कॉल ना करके बैठे वहाँ पे, ठीक है। ये आगे जाके बहुत एरर आने वाला, बहुत डिफिकल्टी होगी। सो एक आदत बिठा लो, फैट एरो फंक्शन के अंदर आप इस तरीके से फंक्शन को कॉल करो, ठीक है। जब मैंने फंक्शन को कॉल कर दिया, यहाँ पे मैंने कैटेगरी पास आउट कर दी, तो अब बहुत ईजिली मैं क्या कर सकता हूँ, कॉन्स्ट मैं लिख देता हूँ updated list will be equal to मेरा ये जो मेन्यू है, ठीक है, इसके अंदर ही तो मेरा पूरा कार्ड है ना, आपको याद है मेरा एपीआई यही है मेन्यू डॉट, ये एक हमारा एरे है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे फिल्टर मेथड यूज़ करने जा रहा हूँ, same like your map method जो हमने थोड़ी देर पहले देखा था। एंड यहाँ पे मैं लिख देता हूँ मेरा करंट एलिमेंट, ठीक है, हमारा जो भी करंट एलिमेंट होगा मुझे वो यहाँ पे मिलेगा। मैं सिंपली यहाँ पे चलता हूँ and it's super duper easy. मैं सिर्फ रिटर्न करना चाहूँगा मेरा ये जो करंट एलिमेंट है इसके अंदर ये जो कैटेगरी, अगर वो ट्रिपल इक्वल टू मैच करता है इस कैटेगरी से, तो मैं सिर्फ उसी को ही रिटर्न करना चाहूँगा, बाकी किसी को नहीं, ठीक है। एंड नाउ मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे चलता हूँ, सेट मेन्यू डेटा में मैं चलूँगा एंड ये जो मेरा मेन्यू आई मीन ये जो मेरा अपडेटेड लिस्ट है, एंड देन सिंपली मेरा ये जो अपडेटेड लिस्ट है इसको कॉपी एंड देन यहाँ पे पेस्ट कर दूंगा, दैट्स इट. मतलब सिर्फ और सिर्फ जो हमारा ब्रेकफास्ट वाली जो कैटेगरी है उसको ये फिल्टर आउट कर देगा, इस पर वो स्टोर कर देगा एंड वही सेम डेटा को मैंने वापस इस पर ऐड कर दिया। मैंने आपको बताया था ये था मेरा अपडेटेड फंक्शन एंड जब भी इसकी वैल्यू चेंज होगी वो हमारा करंट स्टेट वेरिएबल की वैल्यू चेंज कर देगा। अब मेन्यू डेटा के अंदर जो भी ब्रेकफास्ट वाला रहा होगा सिर्फ वही हमें दिखेगा। ध्यान से देखना, मैं यहाँ पे चलता एक बार रिफ्रेश कर रहा हूँ, मैं लंच पे क्लिक करूंगा कुछ नहीं होगा, इवनिंग पे कुछ नहीं होगा, बट द मोमेंट मैं ब्रेकफास्ट पे क्लिक करूंगा एंड बूम गाइस सी मेरे पास सिर्फ मैगी एंड देन कॉर्न, क्योंकि ये दोनों ब्रेकफास्ट कैटेगरी के अंदर आते हैं, तो मुझे सिर्फ और सिर्फ दो डेटा चाहिए था जो कि मुझे मिल गया। अब देखो बाकी कुछ काम नहीं कर रहा, लेकिन ब्रेकफास्ट पे दो डेटा मुझे आ चुका है।
सेम उसी तरीके से यही जो ऑन क्लिक है इसको मैं कॉपी करूंगा, ठीक है, एंड इस तरीके से मैं यहाँ पे लंच पे चिपका दूंगा। एंड अब मुझे कुछ नहीं करना, खाली ब्रेकफास्ट के बदले मुझे यहाँ पे L U N C H lunch लिख देना है, कंट्रोल एस सेव कर देना है एंड बूम गाइस, अब मुझे लंच के लिए दो मिल गया, ब्रेकफास्ट ये मेरा लंच। उसी तरीके से गाइस इसको मैं कॉपी करूंगा, ठीक है, यहाँ पे चल के इस जगह पे पेस्ट, इस जगह पे भी मैं करना चाहूँगा पेस्ट, एंड देन इस जगह पे भी मैं करना चाहूँगा पेस्ट, दैट्स इट। यहाँ पे गाइस मैं चल के इस तरीके से लिख देता हूँ इवनिंग, मैं यहाँ पे चल के इस तरीके से लिख देता हूँ गाइस सिंपली और डिनर। एंड यहाँ पे गाइस मुझे चाहिए फॉर ऑल, ठीक है, फिलहाल के लिए मैं एज इट इज छोड़ दे रहा हूँ, मेरे इवनिंग के लिए, मेरे डिनर के लिए, ब्रेकफास्ट, लंच, इवनिंग, डिनर सब कुछ मिल चुका है, लेकिन ऑल में मुझे अभी भी कुछ नहीं मिलेगा। एंड ये जो दो डेटा है बिकॉज ऑफ लंच आया, ठीक है, मुझे ऑल मतलब सब कुछ चाहिए। एंड सब कुछ कैसे मिलेगा, जब मैं सेट मेन्यू डेटा, मेरा जो ये अपडेटेड अब मेन्यू है, ठीक है, अपडेटेड फंक्शन है, थोड़ी देर में हम और समझेंगे इसके बारे में, मुझे उस पर सारा का सारा मेन्यू वापस ऐड कर देना है इस जगह पे। ये जो पार्ट देख रहे हैं, जब भी इस पर क्लिक करेगा फिल्टर को तो मुझे टच भी नहीं करना है, मैं यहाँ पे चलूँगा, सेट मेन्यू को क्लिक दूंगा एंड यहाँ पे चल के वापस मेन्यू चिपका दूंगा, मैं वापस पूरा मेन्यू ऐड कर दूंगा, कंट्रोल एस सेव। अब मैं यहाँ पे चलता हूँ डिनर ऑल पे एंड वापस मुझे सब आ गया। सो गाइस मेरा काम तो हो गया, dinner, evening, lunch and then breakfast. लेकिन एक पंगा है इसमें, एक पंगा वो ये है कि कल के दिन अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ, ठीक है, मेन्यू एपीआई पे मैं यहाँ पे चलता हूँ एंड अगर इस तरीके से मैंने कॉपी की एंड मैं यहाँ पे अगर चल दूँ and suppose instead of evening मैंने लिखा thapa, अब thapa करके कुछ है नहीं है, मतलब मैं कैसे पता लगेगा कि मैंने अब अपने रेस्टोरेंट पे एक और प्रोडक्ट, एक और आप कह सकते हो कंपोनेंट को ऐड कर दिया जिससे और वैरायटी हो जाएगी। लाइक सिर्फ ब्रेकफास्ट, लंच, इवनिंग, डिनर नहीं भाई, thapa नाम का भी एक पार्ट है जो आप कभी भी ब्रेकफास्ट के बाद भी खा सकते हो, लंच से पहले खा सकते हो, लेकिन यहाँ पे तो वो thapa दिख ही नहीं रहा। अब अगर यहाँ पे thapa वाला जो मैंने जस्ट कैटेगरी ऐड किया वो अगर दिख नहीं रहा है तो मैं सर्च भी नहीं कर पाऊंगा। अगर मैं ऑल पे चलता हूँ तो वो आपको यहाँ पे एकदम बॉटम पे दिखाई देगा। ये देखो, मैं एक काम करता हूँ, ये जो लास्ट वाला है समोसा के बदले मैं thapa लिख देता हूँ, ठीक है, जिससे आपको पता चलेगा कि हाँ भाई ये thapa ही था। इसको मैं एक बार रिफ्रेश करना चाहूँगा एंड एक चीज़ मैं आपको बताता हूँ, अगर ये रिफ्रेश नहीं होता है, इसको गाइस हम बोलते हैं हॉट रीलोडिंग प्रॉब्लम, जो कि react के वर्जन 17 में आया हुआ है एंड आपको ये मिल जाएगा। उसको मैं कैसे फिक्स करना है वो थोड़ी देर में बताता हूँ, लेकिन अभी मैं रिफ्रेश कर दूंगा तो अब आपको यहाँ पे thapa दिखने वाला है, ठीक है। वो ध्यान में रखना गाइस, मैं आपको एकदम एंड में बताऊंगा कि वो जो फिक्स है react वर्जन 17 का ही एक प्रॉब्लम था ये, लेकिन मुझे thapa आ गया। मैं चाहूँगा कि यहाँ पे मेरे जितने भी कैटेगरी हो, चाहे मैं चाहे जितना भी ऐड करूँ, ऑटोमेटिक वो यहाँ पे रिफ्लेक्ट हो एंड मैं अगर उस पर क्लिक करूँ तो उसका जो कार्ड है मुझे दिखाई दे, डेट्स इट, मुझे वो चाहिए, ठीक है। ये react बोल रहा है हमें चाहिए मतलब चाहिए। अगर आप खुद देखो, जब हम react यूज़ कर रहे हैं and same piece of code को हम बार बार रिपीट कर रहे हैं, क्या ये react हमें बोलता है हाँ भाई सेम पीस ऑफ कोड को लिख दो बार बार? नहीं बोलता। react बोलता है कंपोनेंट बना, काम चला अपना मस्त, ठीक है। तो ये do not repeat yourself वाली जो आइडिया है वो अब हमें फॉलो करना है। एंड वो मैं कैसे कर सकता हूँ, ध्यान से देखना। मुझे सबसे पहले क्या चाहिए कि मेरा ये जो मेन्यू एपीआई है इसके अंदर ये जो कैटेगरी है, ठीक है, मुझे इनमें से ऐसे कितने कैटेगरी है जो रिपीट हो रहा है, मुझे उस रिपीट को हटा के यूनिक कैटेगरी चाहिए, ठीक है। कैसे होगा मैं आपको बताता हूँ। देखो मैं मेन्यू कार्ड पे चल रहा हूँ, एक काम करता हूँ यहाँ पे मैं चलता हूँ, ध्यान से देखना। मुझे एक फंक्शन चलाना है, एकदम टॉप पे चल रहा हूँ मैं, हमारा जो रेस्टोरेंट कंपोनेंट है उसके भी ऊपर चल रहा हूँ। कॉन्स्ट लिखता हूँ मैं सिंपल इस तरीके से, ठीक है। थोड़ा सा जूम कर देता हूँ आप लोगों के लिए। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ इस तरीके से यूनिक यूनिक लिस्ट लिख देता हूँ मैं, ठीक है। Will be equal to guys, मैं यहाँ पे क्या करना चाहूँगा, मेरा ये जो मेन्यू है, ठीक है, ये वाली जो मेरी मेन्यू है इसके अंदर मेरा सारा डेटा है। मेन्यू डॉट मैप मेथड में चलाना चाहूँगा, फैट एरो फंक्शन इसमें मैं चिपका रहा हूँ सिंपल इस तरीके से। मैं क्या करूँगा, मेरे मेन्यू कार्ड के अंदर, आई I mean mean, मेरा मेन्यू एपीआई के अंदर जितनी भी कैटेगरी है वो सब का लिस्ट मुझे चाहिए। सबसे पहले तो मैं कैसे कर सकता हूँ, it's super duper easy. Current मेरा एलिमेंट, ठीक है, यहाँ पे ध्यान से देखोगे इसमें मैं सिर्फ रिटर्न करना चाहूँगा किसको, मेरा करंट एलिमेंट के अंदर जितनी भी कैटेगरी है, that's it, simple. Console dot log and ये जो मेरा आ, इसको मैं कॉपी कर देता हूँ यहाँ पे पेस्ट, दिस इज इट. अब मैं अगर यहाँ पे चलता हूँ, आप लोगों को रिफ्रेश करके दिखाता हूँ, आई मीन इंस्पेक्ट करके कंसोल पे, एंड दैट्स इट. मुझे मेरा देखो सिर्फ और सिर्फ कैटेगरी ब्रेक जो भी है लास्ट में मुझे वो thapa आ रहा है, मुझे मेरा आ, आप देख सकते हो कैटेगरी के सारे लिस्ट आ रहे हैं। लेकिन एक प्रॉब्लम है कि ये रिपीट हो रहा है। ब्रेकफास्ट है, then again we have breakfast इधर है, इवनिंग इवनिंग, तो मुझे रिपीट नीचे मुझे यूनिक डेटा चाहिए मेरे कैटेगरी का, ठीक है, ताकि मैं यहाँ पे रख सकूँ। एंड देखो रेस्पॉन्सिव भी है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे गाइस, हमारे पास एक डेटा स्ट्रक्चर है जो कि एक्मास्क्रिप्ट 2019 में आया था एंड बहुत ही ऑसम है। डेट इज मैं ये जो मेरा मेन्यू है, ठीक है, इस कंप्लीट के पोर्शन को गाइस मैं इसको ब्रैकेट्स आई मीन पैरेंथेसिस के अंदर रखना चाहूँगा। एंड यहाँ पे we have to write new set, आपको खाली न्यू सेट लिख देना है, कंट्रोल एस सेव करना है। एक बार मैं रिफ्रेश करना चाहूँगा एंड बूम गाइस, नाउ मुझे सिर्फ breakfast, evening, lunch, dinner and then thapa दिखाई दे रहा है। अब इसमें एक प्रॉब्लम है कि ये जो डेटा मिल रहा है गाइस इट्स एन ऑब्जेक्ट, मुझे उसको एरे में कन्वर्ट करना है। तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, ये जो न्यू जो दिख रहा है इसको मैं डायरेक्टली इस तरीके से स्क्वायर ब्रैकेट्स के अंदर रख दूंगा। एंड आई थिंक मुझे पहला वाला ये जो था गाइस पैरेंथेसिस, हाँ new set and then parenthesis मैंने रॉन्ग बोल दिया उस समय, बट ये मेरा स्क्वायर ब्रैकेट्स के अंदर लिख दिया। नाउ ये मेरा एक एरे बन चुका है। अब मैं रिफ्रेश करना चाहूँगा एंड दैट्स इट, मुझे मुझे एरे आ चुका है। लेकिन एक प्रॉब्लम ये हो रहा है कि अभी भी ये कहीं ना कहीं मेरा एरे के अंदर ऑब्जेक्ट एंड देन कुछ वो इस तरीके से मिल रहा है। मैं सिर्फ और सिर्फ डेटा चाहता हूँ, array with pure data only. तो उसके लिए गाइस हम यहाँ पे यूज़ करेंगे स्प्रेड ऑपरेटर। देखो इसके बाद ठीक मैं न्यू से पहले dot dot dot, this is called your spread operator. मैं कंट्रोल एस सेव करना चाहूँगा एंड यहाँ पे मैं आपको दिखाना चाहूँगा। एंड अब अगर मैं रिफ्रेश करता हूँ and this is it guys, देखो हमें हमारा यूनिक डेटा आ चुका है। इस तरीके से मुझे मेरा यूनिक डेटा मिल चुका है। अब मुझे उसको यहाँ पे लूप पे चला देना। मैं लूप पे चलाऊंगा उससे पहले उससे पहले ये स्प्रेड ऑपरेटर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, हम आने वाले प्रोजेक्ट में इसको यूज़ करने वाले। सबसे पहले तो मैं बताना चाहूँगा यहाँ पे ये जो बार बार same piece of code, current element, current element, current element, current element, ये मैं बार बार रिपीट कर रहा हूँ। इसको अगर मुझे रिपीट नहीं करना होता तो guys we have a destructure, ठीक है। मैंने यहाँ पे कहीं ना कहीं आप देख सकते हो spread operator and many more, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एंड इवेंट्स भी हमने ऑलरेडी देख लिया है, ठीक है। मैंने आपको कहा था हम प्रैक्टिकल करते जाएंगे तो सब पता चलता जाएगा। Spread operator that is your three dots, and then ये जो डिस्ट्रक्चरिंग ऑब्जेक्ट कैसे करते देखो। सिंपली गाइस मुझे क्या करना, आप देख सकते हो मेरा ये जो करंट एलिमेंट है, ठीक है, इसके अंदर हमारे सारे डेटा आ चुका है जो कि मेरे इस एपीआई के अंदर था, ठीक है। आप बहुत क्लियरली देख सकते हो कि इस एपीआई में we have ID, images, name, category and then prices. तो मैं क्या करता हूँ यहाँ पे चलता हूँ, ध्यान से देखिएगा। एंड then guys simply यहाँ पे मैं क्या करूँगा, डिस्ट्रक्चर करना है मुझे। कैसे होता है डिस्ट्रक्चरिंग, देखो गाइस कॉन्स्ट, ठीक है, ऑलरेडी हमने एक्मा स्क्रिप्ट 2015 में तो ये समझ ही लिया था। So we have our ID, ठीक है, ID, we have our name, then आप देख सकते हो वी हैव आवर कैटेगरी, ठीक है। मैं चलता हूँ यहाँ पे, we have our images and then we have our description, this is it, will be equal to आपको करंट एलिमेंट लिख देना है, दैट्स इट। तो इसको बोलते हैं गाइस डिस्ट्रक्चरिंग करना। अब होगा ये इससे कि जहां मैं बार बार सेम पीस ऑफ कोड को करंट एलिमेंट, करंट एलिमेंट जो मैं लिख रहा था उसको अब मुझे बार बार लिखने की नीड नहीं है, क्योंकि मैंने ऑलरेडी ऊपर तो डिस्ट्रक्चर कर दिया। अब जहां जहां करंट एलिमेंट डॉट मैंने लिखा है उन सबको मैंने कंट्रोल डी करके सिलेक्ट की एंड एक ही बार में मैं हटा दूंगा, this is it. Control S save कर रहा हूँ, नाउ देखो कितना नीट एंड क्लीन दिख रहा है। मैं अगर यहाँ पे चलना चाहूँगा इस जगह पे एक बार मैं रिफ्रेश कर देता हूँ, हालांकि करने की नीड नहीं, आप देख सकते हो गाइस अभी भी ये परफेक्टली वर्क कर रहा है, ठीक है। तो था ना ये कितना ऑसम कि डिस्ट्रक्चरिंग की मदद से अब मैं कितना नीट हमें हमारा कोड दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो ये एक ट्रिक है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट जिसको हम थ्रू आउट दिस वीडियो करते रहेंगे, यूज़ करते रहेंगे, ठीक है। आपको और पता चलेगा। बेसिकली हमें स्प्रेड ऑपरेटर को भी देखना है, जब हम रियल वर्ल्ड एपीआई के साथ वर्क करेंगे तब आपको डिस्ट्रक्चरिंग एंड स्प्रेड ऑपरेटर का बहुत ही ऑसम यूज पता चलने वाला है। All right guys, this is it. अब मैं यहाँ पे बैक चलना चाहूँगा। अभी यहाँ पे एक प्रॉब्लम है एंड मैंने आपको जब बताया था what is react, उस समय हमने समझा था React is all about your components, जिसका मेन फंड है do not repeat yourself. हम एक ही सेम पीस ऑफ कोड को बार बार रिपीट कर रहे हैं, like we have our button, फिर बटन, फिर बटन, फिर बटन, भाई ये क्या है? एंड एक ही चीज़ चेंज हो रहा है जो मैंने आपको बताया था यहाँ पे भी, एंड that is खाली ऑन क्लिक के अंदर डिनर, डिनर, इवनिंग, इवनिंग, बाकी सब कुछ तो सेम है। तो क्यों ना मैं सिर्फ एक ही बटन लिखूं एंड ये सब कुछ ऑटोमेटिक आ जाए। दिस इज इट गाइस। आपको याद होगा जब मैंने आपको what is react के समय बताया था, एक्सप्लेन किया था react को, मैं अब एक डिव आप लिखोगे आपका सब कुछ बन जाएगा, मैं इसकी बात कर रहा हूँ।
आई होप आप लोगों को रिमेंबर है वो React JS लिख देता हूँ, दिस इज इट. एंड मैं अगर यहाँ पे चलता हूँ तो आपको याद है जब मैं इसका एग्जांपल दे रहा था कि एक ये बन गया तो ऑटोमेटिक ये दो बन जाएगा। सेम यहाँ पे वही एक बटन अगर बन गया तो ऑटोमेटिक अब सब बनने वाले। कैसे देखो, मैंने ऑलरेडी आपको बता तो चुका है जब हम ये वाला कार्ड कंपोनेंट पे वर्क कर रहे थे, सेम वो मुझे अब यहाँ पे करना है, ठीक है। तो अब मैं क्या करूँगा गाइस, ये जो मेरे यूनिक डेटा उसको मैं यहाँ पे सेट करना चाहूँगा, क्योंकि मैंने आपको ऑलरेडी बताया कल के दिन मेन्यू एपीआई में मैंने एक और नया कैटेगरी ऐड कर दिया तो ऑटोमेटिक वो यहाँ पे गेट या फेच हो जाना चाहिए, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, बहुत ज़्यादा सिंपल है, देखो अब मेरा ये जो डेटा है, ठीक है, मेरा ये जो भी यूनिक डेटा मुझे उसको एक स्टेट वेरिएबल में स्टोर करके रखना है एंड उसको मैं लूप पे चला दूंगा। लेकिन उससे पहले, उससे पहले मैं एक चीज़ दिखाना चाहूँगा कि मेरा ये जो नैव बार है इसको मैं एक टोटल डिफरेंट कंपोनेंट पे ऐड करना चाहूँगा, ठीक है। तो मैं वापस कंपोनेंट मेरा बेसिक्स न्यू फाइल पे मैं जाऊँगा, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ नैव बार, ठीक है, इस तरीके से नैव बार डॉट जे एस, ठीक है। मैं यहाँ पे चलता हूँ React arrow function component with export, this is it, इसको मैं हटा रहा हूँ फिलहाल। एंड ये जो मेरा डिव है इसके बदले मैं लूँगा सिंटैक्टिक शुगर फॉर्मेट, मैं यहाँ पे चलता हूँ एंड ये जो मेरा पार्ट है that is my complete nav bar, इसको मैं गाइस इस तरीके से कर लूँगा कॉपी, हटा दूंगा यहाँ पे, ठीक है, इसके अंदर मैं पेस्ट कर रहा हूँ, ठीक है। ये जो पोर्शन दिखता है इसको आप डिलीट कर दो तो आपको कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहा है, ठीक है। एंड अब ये जो नैव बार है गाइस इसको मैं करूँगा एक साथ सेलेक्ट, सॉरी यहाँ पे नहीं, ये जो नैव बार है इसको मैं कैपिटल में रख रहा हूँ, सेम यहाँ पे भी मुझे करना पड़ेगा, यहाँ पे भी मैं चल के इसको कैपिटल में कर दूंगा। अब ये जो एक सेकेंड, अब ये जो मेरा पार्ट है इसको मुझे इंपोर्ट करना होगा मेरा मेन कंपोनेंट वाले पेज पे यहाँ पे। सो कैसे इंपोर्ट आपका ये फ्रॉम डॉट फॉरवर्ड स्लैश आपका होना चाहिए nav bar, this is it, dot JS लिखने की नीड नहीं है। इस नैव बार कंपोनेंट को मुझे यहाँ पे कॉल करना है एंड अगर कॉल करना है तो बच्चों का खेल है, अब तो आपको पता चल ही चुका होगा, दिस इज इट, ठीक है। इतना मेरा काम हो गया। अगर मैं आप लोगों को लेकर चलता हूँ, filter item is not defined because I need to pass props and हमने ऑलरेडी समझ लिया how to works with props. Same जैसे हमने मेन्यू कार्ड के साथ किया वही सेम मुझे यहाँ पे करना होगा। मुझे इस नैव बार में ये जो फिल्टर आइटम वाला ये जो फंक्शन है ये मुझे पास करना है, क्योंकि मैं यहाँ पे फिल्टर आइटम जो ये फंक्शन उसको यूज़ कर रहा हूँ, जबकि इसका कोई रेफरेंस यहाँ पे तो है ही नहीं। तो I need that reference and वो मैं बहुत इजीली पास आउट कर सकता हूँ with the help of props. So filter item will be equal to filter item. अब आप देखोगे कि गाइस हमारा ये जो फिल्टर आइटम का ये जो बार बार रिपीट जो हो रहा था ये अब एक्चुअल में तो वैसे नहीं दिखना चाहिए था, लेकिन वो इसलिए दिख रहा है क्योंकि ये जो फिल्टर आइटम है जो ये प्रॉप्स है इसको मुझे यहाँ पे डिफाइन करना पड़ेगा इनसाइड और पैरेंथेसिस में कर्ली ब्रेसेस यूज़ करूंगा एंड दिस इज इट। अब एटलीस्ट ये जो फिल्टर आइटम है वो मुझे उसका एरर नहीं आ रहा है। अभी मुझे दो चीज़ बता रहा है, that is set menu data and then menu is not defined, ठीक है। अब सेट मेन्यू डेटा क्यों, क्योंकि इसके कारण ये जो बटन है तो ये जो बटन को तो मैं हटा ही देता हूँ एक बार, तब आप देखोगे गाइस थोड़ा कम जूम करता हूँ, अब कुछ भी नहीं दिख रहा, आई मीन दिख रहा है लेकिन अब वो ऑल नहीं दिखाई दे रहा है। एंड यहाँ पे कहाँ एक एक्स्ट्रा आ रखा है गाइस कुछ तो भी, ठीक है।
ऑलराइट गाइस, आप देख सकते हो यहाँ पे ये जो मेरा एक बटन है उसके बाद एक एक्स्ट्रा कुछ ऐड हुआ है, डिनर। डिनर के बाद में कुछ तो एक एक्स्ट्रा ऐड हुआ, आई थिंक ये जो पोर्शन है ये वाला, दिस इज इट। तो गाइस अब आप देख सकते हो वो गायब हो गया। तो इस तरीके से आपको ध्यान में रखना है कि कहाँ क्या हो रहा है, ठीक है। तो इतना मेरा पार्ट कंप्लीट हो गया। अब मुझे क्या करना है गाइस, यहाँ पे सब कुछ सही है, लेकिन अभी भी हम ये सेम पीस ऑफ कोड को बार बार रिपीट करें जो मैं नहीं चाहता। तो मैं क्या करूँगा गाइस, मुझे एक एरे चाहिए, लाइक यहाँ पे ऑलरेडी ये एक एरे, बट इसको मैं एक स्टेट वेरिएबल में ऐड करके मैं लूप पे चला दूंगा नैव बार पे, ठीक है। कैसे देखो, ये मेरा एक state variable with the help of use state हमने ऑलरेडी देख लिया है। तो कॉन्स्ट मैं यहाँ पे चलता हूँ, कॉन्स्ट इस तरीके से यहाँ पे मैं गाइस लिख देता हूँ, यूनिक नहीं लिखता, let's go with menu updated list या सिंपली लिस्ट लिख देता हूँ। Set menu list will be equal to my guys, यहाँ पे मैं 89 क्यों लिखा मैंने, use and then guys simply मुझे अब यहाँ पे क्या लिखना होगा, यहाँ पे मुझे लिखना होगा मेरा यूनिक लिस्ट, ठीक है, क्योंकि इस यूनिक लिस्ट के अंदर गाइस मेरे सारे यूनिक कैटेगरी के नाम आ चुके हैं जिसको मैंने मेन्यू लिस्ट पे पास कर दिया। अब यही मेन्यू लिस्ट मेरा जो स्टेट वेरिएबल है वो मुझे यहाँ पे पास करना पड़ेगा मेरे नैव बार पे, ठीक है। अब आपके माइंड में क्वेश्चन आ रहा होगा कि हम सेम कंपोनेंट में अगर मुझे दो दो प्रॉप्स पास करने रहा तो मैं क्या करता गाइस, कुछ नहीं करते। अगेन आपका एट्रीब्यूट का नाम, आई मीन आपका प्रॉप्स का नाम, आपको कर्ली ब्रेसेस एंड वो वैल्यू पास कर देनी है। इस तरीके से आप सेम कंपोनेंट पे दो दो you know प्रॉप्स को पास कर सकते हो। नाउ मैंने दो प्रॉप्स पास कर दिए। अब आपकी, अब you know आप सोच रहे होंगे कि मैं यहाँ पे उन दो प्रॉप्स को एक्सेप्ट कैसे करूँगा, क्योंकि एक तो मैंने ऑलरेडी कर लिया है। क्या मैं यहाँ पे कॉमा लिख के इस तरीके से कर सकता हूँ गाइस? इसकी कोई नीड नहीं, आपको इसी कर्ली ब्रेसेस के अंदर ही जितने भी आपके प्रॉप्स होंगे खाली कॉमा देना है एंड देन लिखते जाना है, ठीक है। अब ध्यान से देखो, मैंने आपको कहा था, अगर आपको याद होगा, जब हम इस तरीके से ये react का, जब मैं आपको डॉक्यूमेंट पढ़ रहा था, आई मीन बता रहा था what is react, मैंने कहा था it is all about your component. जहां पे एक बार हमने डिक्लेरेटिव एंड ये जो पोर्शन लिख के ये डिप क्रिएट कर लिया तो बाकी दो ऑटोमेटिक बन जाएंगे, क्योंकि हमें सेम चीज़ को रिपीट नहीं करना, खाली कंटेंट चेंज हो रहा है। सेम यहाँ पे भी वही है, अगर ये मेरे बटन्स बार बार रिपीट हो रहा है, कुछ चेंज है ही नहीं इसमें, सिर्फ चेंज है तो content, breakfast breakfast lunch and then lunch. मुझे ये सभी चीज़ों को you know बार बार नहीं लिखना है, do not repeat yourself जो फंड है वो अब मैं यहाँ पे अपनाता हूँ। कैसे देखो, ऑलरेडी हमने देख ही चुका था। मेरा ये जो बटन ग्रुप है, ठीक इसके नीचे मैं चलना चाहूँगा, मेरा इस तरीके से curly braces menu list dot map method में यहाँ पे कॉल करूँगा, फैट एरो फंक्शन जो कि हमने ऑलरेडी देख चुका हजार बार, ठीक है, इस तरीके से दिस इज इट। अब ये जो मेरा बटन है इसको मैं कॉपी कर रहा हूँ and we need to return something. ये मैंने आपको बताया था एक बेसिक रूल है, we need to return every time, ठीक है। एंड मैंने इस तरीके से बटन पास आउट कर दी, दिस इज इट। अब मेरे फालतू के जितने भी बटन्स थे ये ऑल वाले को भी मिला के सबको मैंने कंट्रोल एस सेव कर दिया। यहाँ पे ये जो है इसकी मुझे कोई नीड नहीं है, दिस इज इट, ठीक है। अब ध्यान से देखना, इतना लिखने मात्र से अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ तो आप देख सकते हो मुझे हर जगह सिर्फ और सिर्फ ब्रेकफास्ट दिखाई दे रहा है। एंड अब अगर इस पर मैं क्लिक भी करता हूँ तो मुझे ब्रेकफास्ट का डेटा आएगा भी, लेकिन सिर्फ ब्रेकफास्ट का आएगा, बाकी का नहीं आएगा, ठीक है। तो अभी मैं क्या करता हूँ, मुझे सभी यूनिक जितनी भी लिस्ट है उनका डेटा पाने के लिए ये जो मेरा यहाँ पे मुझे लिखना पड़ेगा करंट एलिमेंट, ठीक है, डेट सीट, इसके अंदर मेरे सारे कैटेगरी के नाम आ चुके होंगे।
एंड यहाँ पे इसको हटा के मैं लिख दूंगा मेरा करंट एलिमेंट। एंड यहाँ पे भी गाइस जावास्क्रिप्ट के पार्ट को लिखने के लिए current element and boom guys, see now breakfast, evening, lunch, dinner सब कुछ परफेक्टली वर्क कर रहा है। एक चीज़ रह गया, दैट इज ऑल वाला जो मेरा बटन था, तो मैं क्या करूँगा यहाँ पे टॉप पे चलूँगा, ठीक है, आई मीन हाँ इस जगह पे मुझे चलना है रेस्टोरेंट पे। एंड ये जो पोर्शन आपको देता है न्यू डेटा स्ट्रक्चर, जो डेटा स्ट्रक्चर है ठीक उसके नीचे कॉमा जो है यहाँ पे डबल कोट्स आपको इस तरीके से ऑल राइट, यहाँ पे आपको इस तरीके से ऑल लिख देना है, ठीक है। कंट्रोल एस सेव करता हूँ मैं एंड अब आप देखोगे मुझे यहाँ पे गाइस मैं रिफ्रेश करूंगा तो ही मुझे वो ऑल आएगा। एंड अगर आप भी ये प्रॉब्लम को फेस कर रहे हो जहाँ पे आपको हॉट रीलोडिंग का प्रॉब्लम आ रहा है, ठीक है, मैं बताता हूँ क्या है ये। देखो हॉट रीलोड जावास्क्रिप्ट, ये जो भी प्रॉब्लम आ रहा है ये आफ्टर वर्जन 17 आ रहा है, जहाँ पे इसका सिंपल फंडा ये है क्योंकि react बोलता है जब भी मैं यहाँ पे कंट्रोल एस सेव करूँगा ऑटोमेटिक यहाँ पे वो रिफ्लेक्ट हो जाना चाहिए, लेकिन मुझे फिर भी रिफ्रेश करना पड़ रहा है, जो कि react का जो मेन कॉन्सेप्ट है उसको वो कॉन्ट्राडिक्ट कर रहा होता है, ठीक है। तो यहाँ पे उन्होंने सिंपली बताया गाइस अगर ये प्रॉब्लम आपको फेस हो रहा है तो आप सिंपली क्या करो, यहाँ पे ऑल राइट, इस पे तो इन्होंने बताया नहीं, यहाँ पे चलते हैं इस वाले पे, ठीक है, बॉटम पे आते हैं, देखो आपको एक न्यू फाइल क्रिएट करना है that is environment variable. And later हम जब, अ, एपीआई पे वर्क करेंगे, real world API weather application पे, मैं वहाँ पे आपको बताऊंगा what is environment variable and कैसे आप, आप अपने सीक्रेट की को सिक्योर कर सकते हो, एपीआई की को सिक्योर कर सकते हो with the help of environment variable, ठीक है। तो इसको मैं कॉपी कर देता हूँ, यहाँ पे मैं चलता हूँ, आपको अपने प्रोजेक्ट पर राइट क्लिक करना है, new file dot E N V file create करना है, डॉट ई एन वी, ठीक है। एंड जब आप इस तरीके से क्रिएट करोगे तो आपको इसको पेस्ट कर देना है। मैंने गलती से E N, E V R लिख दिया, उसको मैं हटा दे रहा हूँ। आपको बस इसको पेस्ट कर देना, अपने एप्लीकेशन को एक बार रन कर लेना, आई मीन रीस्टार्ट कर लेना। आपका ये जो प्रॉब्लम था कि बार बार यू नो रिलोड हो रहा है, आई मीन रिलोड नहीं हो रहा है, वो ठीक हो जाएगा। तो इतना करने मात्र से अब मैं अगर यहाँ पे चलता हूँ lunch dinner and then boom guys, आप देख सकते हो ऑल नहीं दिखाई दे रहा। उसका रीज़न ये है कि हमने यहाँ पे बता दिया, ठीक है, ब्रेकफास्ट के लिए ब्रेकफास्ट, लंच के लिए लंच, लेकिन ऑल के लिए तो हमने कभी ऑल करके कुछ लिखा ही नहीं। ऑल में तो मुझे सारे डेटा चाहिए। तो उसके लिए हम क्या करेंगे गाइस, हमारा ये जो फिल्टर एलिमेंट है, ठीक है, मैं यहाँ पे आप लोगों को लेके चलना चाहूँगा इस तरीके से। यहाँ पे एक कंडीशन होगा, बहुत ज़्यादा सिंपल है। इफ़ मेरी ये जो कैटेगरी है, ठीक है, कैटेगरी है, उसकी अगर वैल्यू मैच कर जाती है ऑल से, तो मुझे क्या चाहिए कि मेरा जो ये सेट मेन्यू डेटा है, ठीक है, मेरा ये जो अपडेटेड वेरिएबल है सेट मेन्यू डेटा, ये यहाँ पे मुझे एक वैल्यू पास कर देना है, दैट इज कंप्लीट मेरी मेन्यू, ठीक है। इस तरीके से अगर मैं मेन्यू पास कर देता हूँ तो ये जो मेरा अपडेटेड वेरिएबल है, अपडेटेड फंक्शन है सॉरी, उसका जो भी वैल्यू होगा हमारा मेन्यू डेटा का करंट वैल्यू कहलाया जाएगा, ठीक है। एंड यही मेन्यू डेटा को तो मैं लूप पे चला रहा हूँ यहाँ पे। एंड मुझे यहाँ पे एक चीज़ करना पड़ेगा and that is your return. This is it guys. इतना लिखने मात्र से गाइस मैं यहाँ पे चलूँगा breakfast, evening, lunch, dinner and then all में मेरा सारा डेटा आ चुका है। नाउ इसका बेस्ट पार्ट ये है गाइस, कल के दिन अगर आपके एपीआई में आपको लगा मुझे अपने रेस्टोरेंट को और बड़ा करना है, इसमें मोर कैटेगरीज को मुझे ऐड करनी है, तो गाइस अब आपको कुछ नहीं टेंशन करना, क्योंकि हमने इस तरीके से कोड लिखा है कि मैंने एक न्यू कैटेगरी thapa अगर मैंने ऐड कर दिया है, यहाँ पे भी मैं thapa लिख देता हूँ, कंट्रोल एस सेव करता हूँ। एक बार मैं देख, दिखाना चाहूँगा, यहाँ पे जब मैं ऑल पे चलूँगा एंड नहीं, उस पर जाने की भी नीड नहीं, आप डायरेक्टली देख सकते हो गाइस thapa करके एक न्यू कैटेगरी यहाँ पे ऐड हो चुका है जहाँ पे मुझे सिर्फ thapa का ही डेटा दिखाई दे रहा है। ये है ना कितना ऑसम। एल्स आपको क्या करना पड़ता, आपको यहाँ पे चल के एक और बटन क्रिएट करना पड़ता, thapa thapa दो बार लिखना पड़ता, क्या कुछ नहीं करना पड़ता। बट नाउ गाइस आप देख सकते हो सब ऑटोमेटिक हो चुका है, सब जो जिसका जो कैटेगरी है वही डेटा आ रहा है एंड ऑल में मेरा सब कुछ डेटा आ रहा है। So this is it guys, हमारा जो बेसिक React JS था वो कंप्लीट हो चुका है। नाउ अब हम देखते हैं what is hooks in React JS, जो कि रिडक्स की जगह ऑलमोस्ट ले ही चुका है, लेकिन फिर भी रिडक्स अपनी जगह ठीक है। एंड ये तो सिर्फ शुरुआत है, मैंने आपको ऑलरेडी स्टार्टिंग में दिखाया था हम कौन कौन से प्रोजेक्ट पे वर्क करने वाले, अभी वो सब तो बाकी है। तो गाइस बहुत ही ज़्यादा मजा आएगा, आप थोड़ा सा पानी पी लीजिए, थोड़ा सा उठिए, एक्सरसाइज कर लीजिए एंड वापस इस वीडियो पे आइएगा। इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा। मेरे चैनल thapa टेक्निकल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। एंड हमारा ये जो वेबसाइट है thapa टेक्निकल डॉट कॉम, यहाँ पे मैं सभी सोर्स कोड फ्री में अवेलेबल कर रहा हूँ, तो आप जरूर चेकआउट कीजिएगा, ठीक है। All right guys, I hope आपने थोड़ा रेस्ट किया होगा, लेकिन मैंने रेस्ट नहीं किया, ठीक है। मैं वापस कंटिन्यू कर रहा हूँ इसको, कंट्रोल एस सेव करता हूँ। अब मेरा इतना काम हो चुका है, अब मैं क्या करूँगा गाइस, यहाँ पे चलूँगा, ठीक है। आपको क्या करना है, right click new folder and आपको हुक्स लिख देना है, ठीक है। इस तरीके से आपको हुक्स लिख देना है एंड देन एंटर हिट करना, तो आपका हुक्स करके एक फोल्डर क्रिएट होगा। उसके अंदर आपको दो फाइल क्रिएट करना होगा, स्टाइल डॉट सी एस एस जहाँ पे मैंने ऑलरेडी स्टाइल कर चुका है, एंड देन आपको यूज स्टेट डॉट जे एस लिखना है, जिसके अंदर मैंने कुछ भी नहीं किया है, सिंपल मैंने यूज स्टेट लिखा है, ठीक है। नॉर्मल एक डीव लिया जिसको एक क्लास दे रखी है, एंड देन मेरा पैराग्राफ, मेरा डीव, दो डीव है, ठीक है, एंड बाकी कुछ नहीं है। मुझे सबसे पहले ये जो मेरा यूज स्टेट है ये दिख कैसे रहा वो आप लोगों को दिखाना चाहूँगा। तो रेस्टोरेंट को मैं हटाता हूँ, नैप को मैं हटाता हूँ, स्टाइल को मैं हटाता हूँ, मेनू एपीआई को मैं हटा देता हूँ। Now I have only one file that is use state. मुझे ऐप डॉट जेएस के अंदर जाना पड़ेगा, इसको मुझे यहाँ पे इंपोर्ट करवाना पड़ेगा। From dot forward slash component forward slash hooks forward slash use state, control S save. ये मेरा use state, use state, this is it. And अब मैं यहाँ पे चलता हूँ, बूम गाइस, आप देख सकते हो कितना ऑसम मुझे ये दिखाई दे रहा है। मैंने आपको ऑलरेडी ये तो दिखाई चुका था। अब दोनों जगह हुबर में हुबर में दिखाई दे रहा है, ठीक है। मैं एक काम करूंगा, यहाँ पे चल के यहाँ पे गाइस मैं चाहता हूँ कि दो ऐसे बटन, एक पे क्लिक करने पे डेटा इंक्रीमेंट हो, दूसरे पे क्लिक करने पे डेटा डिक्रीमेंट हो। ये अगर आपको फंडा पता चल गया गाइस, आपको मजा आ जाएगा, ठीक है। सो आई एन सी आर लिख देता हूँ एंड यहाँ पे मैं लिख देता हूँ D E C R decrement के लिए। एंड ये जो माई डेटा है बेसिकली पैराग्राफ, ठीक है, मैं एक बार जल्दी से इस स्टाइल पे चलना चाहूँगा एंड एकदम बॉटम पैक पे मेरा जो भी पैराग्राफ होगा उसका colour guys let's go with pure white colour, ठीक है। कंट्रोल एस सेव कर देता हूँ। अब देखो मुझे यहाँ पे डेटा आ रहा है एंड एक प्रॉब्लम हो रहा है, यहाँ पे भी मुझे टेक्स्ट अलाइन सेंटर करना पड़ेगा। And I think now this is perfect. And I think एक और प्रॉब्लम होगा, मुझे इसकी फॉन्ट साइज बड़ी करनी पड़ेगी। एंड मेरा सी एस एस में हाथ इस तरीके से बैठा हुआ है, मुझे नहीं मालूम गाइस, मतलब फटाफट हो जाता है सब कुछ, ठीक है। एक काम करता हूँ, let's go with sixty, perfect. Now ये एकदम ऑसम दिखाई दे रहा है। एंड मुझे एक और चीज़ करना पड़ेगा, थोड़ा सा मुझे नीचे मार्जिन देना पड़ेगा।
ठीक है। Margin bottom let's go with 50 pixel ताकि ज़्यादा प्रॉब्लम ना करे। Awesome, now it's looking awesome, ठीक है। तो आप लोगों के लिए मैं जूम कर देता हूँ, दिस इज इट। चलो ये मेरा पार्ट कंप्लीट हो चुका है। मुझे इंक्रीमेंट पे इसको इंक्रीमेंट करना है, डिक्रीमेंट पे इसको डिक्रीमेंट करना है, ठीक है। एंड आई थिंक, uh, कहीं ना कहीं मुझे एक और चीज़ लगेगा स्टाइल डॉट js पे, एंड दैट इज़ जब भी मेरा ये जो बटन है, ठीक है, चाहे वो बटन जैसा भी हो, मैं ऊपर चलना चाहूँगा, यहाँ पे मेरा बटन, मैं यहाँ पे गाइस मुझे क्या करना है, इसका जो कर्सर है वो मुझे पॉइंटर चाहिए, and let's go with pointer control S save. अब आई थिंक परफेक्ट, नाउ ये परफेक्ट है, चलो ठीक है, इसको मैं हटा रहा हूँ। Again guys source code free है तो आपको बिल्कुल टेंशन नहीं लेना, ठीक है। एंड इस पर तो आप बिल्कुल ध्यान मत देना, ठीक है। ये जो कुछ लिखा, हमें खाली ये देखना है कि जब मैं इंक्रीमेंट पे क्लिक करूँगा तो इसकी वैल्यू इंक्रीमेंट होनी चाहिए, ठीक है। मैं यहाँ पे चल के अभी फिलहाल मैं यहाँ पे लिख देता हूँ 10, इस तरीके से 10 है, तो इंक्रीमेंट करूँगा तो 11, 12, 13 जितने से भी करना हो, हो सकते हैं। अब वो मैं कैसे कर सकता हूँ, देखो, तो उसके लिए guys we have hooks in React JS. आपको यहाँ पे चलना है डॉक्स पे, आप देख सकते हो वी हैव आवर हुक्स का concept. And what is a hooks? Hooks are used to manage your state. आपके प्रोजेक्ट की स्टेट को मैनेज करने के लिए वी यूज हुक्स। एंड हर एक हुक्स का अपना अपना एक, uh, इंपॉर्टेंस है, like use state, like we have our use state जो कि मेन हमारा जो स्टेट उसको मैनेज करने में काम आता है। एंड कैसे आता है मैं अभी आपको बताता हूँ। देखो तो यूज स्टेट अगर अब आपको यूज़ करना है तो गाइस उसके लिए हमें कुछ स्पेशल हुक्स के लिए अलग से कुछ आई मीन इंस्टॉल इंस्टॉल कुछ नहीं करना है। सिंपली गाइस आपको लिखना पड़ेगा, uh, इस तरीके से, uh, यूज स्टेट। हाँ, ये अगेन आपका कैमल केस, यू जो है वो स्मॉल है, एस इज योर कैपिटल। मैं यहाँ पे चलूँगा। नाउ यूज स्टेट के बाद आपको एक पैरेंथेसिस लिखना है, ठीक है। एंड इसके अंदर आपका आता है इनिशियल डेटा, मैंने आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, आपका आता है इनिशियल डेटा, ठीक है। एंड नाउ ये जो आपका यूज स्टेट है, it returns an array of two elements, ठीक है। It returns an array with two elements. तो उसका क्या मतलब होता है, देखो इक्वल टू आपको लिखना है, एरे हम स्क्वायर ब्रैकेट्स में लिखते हैं। तो सबसे पहले होता है आपका स्टेट वेरिएबल, आपका करंट डेटा, आपकी करंट वैल्यू जो भी होगा। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ गाइस, माई नंबर, इस तरीके से मैं लिख देता हूँ माई नंबर। एंड उसके बाद आता है आपका अपडेटेड फंक्शन, जहाँ पे कल के दिन उस अपडेटेड फंक्शन को मैं कुछ भी चेंज करूँगा तो वो मेरा ये जो स्टेट वेरिएबल इसकी वैल्यू चेंज कर देगा। फिलहाल मेरा इनिशियल डेटा जो भी होगा इसकी वो वैल्यू होगी, my num will be equal to ये इनिशियल डेटा। एंड अगर कल के दिन इसकी वैल्यू मुझे चेंज करनी होगी, इसकी स्टेट अगर मुझे चेंज करनी होगी, तो we have our updated function over here. तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, देखो सेट माई नम। तो जो हमने यहाँ पे लिखा है खाली उसके आगे आपको सेट यूज कर देना, ये कन्वेंशन है, कुछ भी लिख सकते हो आप, बट ये एक कन्वेंशन है, ठीक है। अब बहुत ध्यान से देखना, अब इस तरीके से मैंने कर दिया, मुझे यहाँ पे एरर आएगा एंड दैट इज कि use state is not defined. Awesome, ठीक है। दो तरीके मैंने आपको ऑलरेडी बताया, अगर एक ही आप स्टेट यूज कर रहे हो तो आप इस तरीके से react लिख सकते हो, आपका ये काम हो जाएगा। Initial data is not defined, तो इस इनिशियल डेटा को आप डायरेक्टली यहाँ पे Initial data will be let's go with ten, control S save. तो गाइस अब आपका ये सब कुछ परफेक्ट हो चुका है, ठीक है। तो ये जो इनिशियल डेटा है वो मेरा माई नम के बदले हमें मिल चुका है। मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ इस तरीके से कंसोल डॉट लॉग करता हूँ एंड अगर मैं अब आप लोगों को दिखाऊँ माई नम करके यहाँ पे इस तरीके से कंट्रोल एस सेव करके, ठीक है, मैं अगर इंस्पेक्ट पे चलता हूँ कंसोल पे तो आप देखोगे मुझे टेन आ रहा है, मतलब ये जो वैल्यू है यहाँ पे मुझे दस जो वैल्यू वो मुझे मिल रही है, ठीक है। एंड उसी तरीके से अगर मैं सेट नम को मैं कॉपी करता हूँ, कंट्रोल एस सेव करता हूँ तो आप देख सकते हो मुझे कुछ एक फंक्शन दिखाई दे रहा है। डेट्स वाई मैं आपको बोल रहा हूँ ये हमारा एक अपडेटेड फंक्शन है। तो अब मुझे क्या करना है, यहाँ पे मेरे जो दस है उसके बदले मुझे स्टेट वेरिएबल यूज़ करना है, ठीक है। तो ऑलरेडी हमने देखा था अभी थोड़ी देर पहले ही हमारा जो प्रोजेक्ट है curly braces and my num, and now आप बहुत क्लियरली देख सकते हो मुझे यहाँ पे दस दिखाई दे रहा है। एंड एक और बहुत यूजफुल है दैट इज गाइस, अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ एंड कंपोनेंट्स पे क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हो मेरा यूज स्टेट एंड जहाँ पे मेरा पहला डेटा टेन आ चुका है। तो गाइस ये जो ऑप्शन हमें मिलता है कंपोनेंट्स, उसको इंस्टॉल करने के लिए हमारे पास एक प्लगइन है, उसका लिंक आप यहाँ पे बॉटम पे देख सकते हो, आप जरूर उसको इंस्टॉल कर लीजिएगा। उससे हमें हमारे react एप्लीकेशन पे कितने हम स्टेट यूज़ करें वो सब कुछ आपको पता चलता है। फिलहाल यहाँ पे टेन है, डेट्स वाई मुझे यहाँ पे दस मिला। कल के दिन अब मैं यहाँ पे अगर फिफ्टीन कर दूँ तो वो देखो गाइस इसको मुझे एक बार रिफ्रेश करना होगा, मुझे यहाँ पे पंद्रह आ रहा है, यहाँ पे भी मुझे पंद्रह दिखाई दे रहा है, ठीक है। मैं चाहता हूँ कि कल के दिन अगर आप मैं इस पर क्लिक करूँ तो इसकी वैल्यू इंक्रीमेंट हो, एक से बढ़ जाए, ठीक है। तो वो मैं कैसे कर सकता हूँ, बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। देखो ये मेरा एक डिव है, ठीक है, मैं यहाँ पे चलूँगा ऑन क्लिक, जब भी इस पर मैं क्लिक करूँ तो इसकी वैल्यू मुझे एक से इंक्रीमेंट करनी है ना, तो मैं गाइस यहाँ पे फैट एरो फंक्शन यूज़ करूँगा इस तरीके से, दिस इज इट. एंड मैं इस set my num updated function को यहाँ पे कॉल करूँगा एंड यहाँ पे पता मैं क्या करूँगा, यहाँ पे मेरा ये जो भी माई नंबर है, एक काम करता हूँ यहाँ पे चल के मैं सिर्फ फाइव लिख देता हूँ। फिलहाल के लिए मैंने सिर्फ फाइव लिखा, like use state then initial data, उसी तरीके से set my num and then five. तो ये जो वैल्यू है वो इसमें रिफ्लेक्ट हो जाएगा and my num will be equal to five. हाँ ध्यान से देखना, मैं रिफ्रेश कर रहा हूँ, इस पर अगर मैं क्लिक करते एंड बूम गाइस इसकी वैल्यू फाइव हो गई। तो अब आपको पता चला कि इसकी वैल्यू को जब भी मैं चेंज करूंगा अब इस स्टेट वेरिएबल का करंट वैल्यू कहलाया जाएगा। एंड फिलहाल ये मेरा इनिशियल है यहाँ पे, ठीक है। अब मुझे यहाँ पे क्या करना है, मेरा जो भी माई नम है उसको मैं कॉपी करूंगा, प्लस वन कर दूंगा, this is it. It means कि चाहे अब जो भी हो जाए, इसकी जो भी वैल्यू थी मैंने उसमें वन से इंक्रीमेंट कर दिया। इसको मैं रिफ्रेश करूंगा, देखो पंद्रह है, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, है ना ये कितना ऑसम गाइस, मतलब था ना ये कितना कूल, ठीक है। इस तरीके से गाइस ये आपका काम कर रहा होता है। अब उसी तरीके से जब मैंने ये कर ही लिया, ऑल राइट, मैं इसको क्यों नहीं खिसका पा रहा हूँ यहाँ पे, ऑल राइट ठीक है, दिस इज इट. इस तरीके से हो चुका है ये। अब यहाँ पे आप देख सकते हो स्टेट मेरा थर्टी सेवन आ चुका है। सेम को मैं करूँगा कॉपी, ठीक है, यहाँ पे इस तरीके से। एंड यहाँ पे मैं चलूँगा बटन टू पे। यहाँ पे अब मुझे क्या करना है, इसको डिक्रीमेंट करना है एक से, तो सिंपल है ना, अब खाली मुझे माइनस लिख देना है, दिस इज इट। अब मैं यहाँ पे चलूँगा, देखो पंद्रह सोलह सत्रह अठारह, अब मैं यहाँ पे जाऊँगा नीचे। अब यहाँ पे अब एक पॉइंट ऐसा आएगा कि जैसे ही मैं जीरो के नीचे जाऊँगा माइनस वन, तो सपोज मुझे उससे नीचे नहीं जाना, जीरो से नीचे नहीं जाना, मुझे कंडीशन देना पड़ेगा। तब पता मैं क्या कर सकता हूँ, यहाँ पे कंडीशन यूज़ कर सकता हूँ एंड डैट इज़, या तो डायरेक्टली मैं यहाँ पे भी कंडीशन यूज़ कर सकता हूँ, ठीक है। देखो अगर मैं यहाँ पे लिख दूँ, अब ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अब आपको टर्नरी ऑपरेटर पता चलने वाला है, डैट इज़ कि मेरा ये जो माई नम है, if its value is greater than और all right greater than zero, अगर ये होता है तो आप set my num will be equal to ये जो भी हम इंक्रीमेंट आई मीन डिक्रीमेंट करते रहेंगे। लेकिन अगर ये फॉल्स होता है, ठीक है, इसको मैंने आई थिंक कॉपी नहीं की तो इसको मैं जल्दी से कॉपी कर लेता हूँ, बट अगर वो कंडीशन फॉल्स होता है then my set num will be equal to zero, उसकी वैल्यू कभी कुछ होगी नहीं, वो हमेशा जीरो ही रहेगा। सिंपल, अगर मेरा माई नम जो है बेसिकली ये वैल्यू अगर ये जीरो से बड़ा है, जीरो भी नहीं, अगर जीरो से बड़ा है, ठीक है, मतलब वन टू थ्री है, तो माइनस वन करते रहो, लेकिन अगर नहीं है जीरो से बड़ा तो उसकी वैल्यू जीरो ही रहेगा, उससे नीचे हम नहीं जाने देंगे। दिस इज इट, इतना ज़्यादा सिंपल था। मैं एक बार रिफ्रेश करूंगा एंड ये पंद्रह बहुत ही ज़्यादा है। अब एक चीज़ मैं आपको बताता हूँ, इनिशियल डेटा अगर आपको इस तरीके से मेंशन नहीं करना, आप इसको हटा सकते हो, वो जो पंद्रह वैल्यू आप डायरेक्टली यहाँ पे भी लिख सकते थे, लेकिन मैं यहाँ पे जानबूझ के अभी इनिशियल डेटा लिख रहा हूँ जीरो। अब मैं यहाँ पे रिफ्रेश कर दूंगा, मेरा जो इनिशियल डेटा होगा यहाँ पे आप देख सकते हो मुझे जीरो मिल रहा है। इस तरीके से पाँच छः तक आ चुका हूँ, चार तीन दो एक एंड बूम गाइस, अब मैं जीरो के नीचे नहीं जा सकता। So this is the beauty of your use state hooks, जिसकी मदद से अब अपने स्टेट को आप मैनेज कर रहे हो। देखो ना स्टेट चेंज हो रहा है ना, तीन था अब दो हो जाएगा, अब शून्य एंड अब zero. This is it. So this is called your state management with the help of use state hooks, ठीक है। अब ये जो डेटा है इसको मैं एज इट इज रखूंगा क्योंकि यूज रिड्यूसर की मदद से मैं आपको दिखाऊंगा कि ये कैसे वर्क करता है। लेकिन अब इसी हुक्स के अंदर मैं चलना चाहूँगा, एक न्यू फाइल क्रिएट करना चाहूँगा जिसका नाम होगा यूज इफेक्ट हुक। ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एंड मैं यहाँ पे डॉट जी एस लिख देता हूँ, ठीक है। And this is it, control S save करना चाहूँगा। अब सेम वही चीज़ है, इसी को ही मैं कॉपी करता हूँ यहाँ पे एंड यहाँ पे मैं पेस्ट कर दूंगा, ठीक है। इतना दो दो बटन की मुझे नीड नहीं है, फिलहाल मैं एक ही बटन रखता हूँ, इस तरीके से डिक्रीमेंट वाला हटा देता हूँ। तो मेरा ये जो वैल्यू है इसको एज इट इज़ है, यूज इफेक्ट मैंने खाली यहाँ पे लिख दिया है। एंड अब अगेन ये जो मेरा आई थिंक यूज इफेक्ट है, ठीक है, मैं यहाँ पे चलना चाहूँगा। आई थिंक ये जो मेरा यूज़ इफेक्ट के बदले मैं यहाँ पे लिख देता हूँ यूज़ इफेक्ट, फंक्शन का नाम आप कुछ भी लिख सकते हो, ठीक है। यूज़ इफेक्ट, अगेन इस यूज़ इफेक्ट को मुझे ऐप डॉट js पे चलना पड़ेगा।
इस तरीके से डॉट फॉरवर्ड स्लैश मेरा component forward slash hooks forward slash मेरा use effect, control S save. And ये जो मेरा यूज इफेक्ट है इसको कॉपी करके यहाँ पे मैं कॉल करना चाहूँगा, ठीक है। एंड ये जो दो पोर्शन है इसको फिलहाल के लिए मैं इस तरीके से हाइड कर देता हूँ एंड दिस इज इट। अब मेरे पास सिर्फ एक ही चीज़ है। अब गाइस आपको मालूम है जब भी हम व्हाट्सअप यूज़ करते हैं हमें चैट्स पे एक ऑप्शन आता है, जैसे जैसे मैसेज आए तो चैट्स पे वन टू थ्री वो बढ़ जा रहा होता है। तो वो फंक्शनैलिटी अगर मुझे चाहिए, ठीक है, यहाँ पे फिलहाल आपको react ऐप ही दिखाई दे रहा है, बट वो अगर फंक्शनैलिटी मुझे चाहिए तो मैं कैसे कर सकता हूँ। देखिए इसको एज इट इज़ रखता हूँ, यूज़ इफेक्ट पे मैं चलता हूँ। फिलहाल अभी मैं अगर क्लिक करूँगा तो इसकी जो वैल्यू इंक्रीमेंट हो रही है, जो कि बहुत ऑसम है, ठीक है। अब बस आप ध्यान से देखिए यूज़ इफेक्ट का क्या काम है। यूज़ इफेक्ट अगर आपको देखना हो, समझना हो तो we have our useEffect also यहाँ। सो नाउ गाइस हमारा जो ये यूज़ इफेक्ट हुक्स है उसको यूज़ करना है, ठीक है। आप देख सकते हो कि मैं ऑलरेडी यूज़ इफेक्ट हुक्स पे आ चुका हूँ। यहाँ पे बताया कि what does useEffect do. By using this hooks you tell React that your component needs to do something after render, that's it. Simple, मतलब कि एक बार आपका काम कंप्लीट हो गया उसके बाद क्या करना है वो आप यूज इफेक्ट को बता सकते हो। इसका मतलब ये कि गाइस जब भी आप कोई, अ, यू नो वेबसाइट पे विजिट करते हो, सपोज इस वेबसाइट पे मैंने विजिट किया, आपने नोटिस किया होगा, ठीक जब आप थोड़ा नीचे स्क्रॉल करते हो या लाइक आफ्टर फाइव सेकेंड्स यहाँ पे एक पॉपअप आ जाता है सब्सक्राइब टू न्यूज़ लेटर या कुछ भी आ जाता है। तो वो क्या हो रहा है, आपने एक बार वेबसाइट पे विजिट की उसके ठीक पाँच सेकेंड बाद, एक बार आपने वेबसाइट पे विजिट की उसके ठीक पाँच सेकेंड बाद एक फंक्शनैलिटी आपको अगर ऐड करना हो तो आप यूज इफेक्ट का हुक्स, ये जो आई मीन ये जो यूज इफेक्ट हुक्स है आप इसका यूज़ कर सकते हो। एंड इतना याद रखना, useEffect runs after every render. आपके कंपोनेंट में कहीं पे भी कुछ भी चेंज हुआ ये आपका वापस से रीरन हो जाता है, ठीक है। तो वो सारी चीज़ों का हमें ध्यान देना है, ठीक है। तो कैसे वर्क करना है, देखो यूज इफेक्ट आपको पता चल गया। द मोमेंट आपने वेबसाइट ओपन की ऑन द स्पॉट अगर आपको कुछ चेंजेस करना हो या एक बार आपने वेबसाइट ओपन कर दी उसके कुछ सेकंड्स के बाद कुछ करना हो या किसी बटन के क्लिक करने के आफ्टर कुछ सेकंड बाद करना हो, तो वो सब कुछ गाइस आप यूज इफेक्ट की मदद से कर सकते हो। And useEffect is like this side effects. इसका मतलब ये कि एक बार आप दवाई खा लेते हो तो दवाई खाने के बाद कुछ ना कुछ साइड इफेक्ट अगर होता है तो वो दवाई खाने के बाद होता है। तो सेम ये वही है, एक बार आपने वेबसाइट विजिट की उसके बाद अगर कुछ होना हो तो होगा, एल्स होगा ही नहीं, ठीक है। तो देखो कैसे मैं यहाँ पे चलता हूँ, मेरा सिंपल फंडा है कि अगर इस पर मैं क्लिक करूँ इसकी जो वैल्यू इंक्रीमेंट हो रही है तो ऊपर एज अ मैसेज की तरह react ऐप के बदले वहाँ पे डेटा इंक्रीमेंट होता रहना चाहिए, ठीक है। मैंने आपको ऑलरेडी स्टार्टिंग में दिखाया था वो, देखो कैसे आ, ये जो पोर्शन है एज इट इज़ रहेगा, यहाँ पे मुझे चलना है, ठीक है। एंड इतना एक चीज़ हमेशा याद रखो, जब भी आप हुक्स यूज़ करते हो एकदम टॉप लेवल हायरार्की पे होना चाहिए, ठीक है। सो मैं यहाँ पे चलता हूँ, कॉन्स्ट वॉन्स्ट लिखने की कुछ नीड नहीं है मुझे। Simply we need to write useEffect hooks, this is it. So this is our clean up, uh, useEffect, जिसकी हमें कोई इतनी नीड है नहीं, ठीक है। एंड ये जो पोर्शन है ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इनपुट वाला। फिलहाल अभी इसको भी मैं छोड़ देता हूँ, कंट्रोल एस सेव करता हूँ, यहाँ पे मैं चलता हूँ, ठीक है। इस तरीके से useEffect and then guys आपको ये फैट एरो फंक्शन चिपकाना है एंड जो है सो है नॉर्मल, ठीक है। नाउ यहाँ पे अगर मैं console dot log and hi लिख देता हूँ, ठीक है, एंड मुझे इसको डबल कोट्स के अंदर लिखना पड़ेगा।
ध्यान से देखना, use effect is not defined obviously. अब यहाँ पे क्या करते हैं, दो दो जगह इफेक्ट्स आ गए, आई मीन हुक्स यूज हो रहा है, तो मैं directly use state and then मैं यूज इफेक्ट्स को इस तरीके से मैं यहाँ पे डिफाइन कर दे रहा हूँ। अब मुझे इसकी लिखने की नीड नहीं होगी, यहाँ पे कंट्रोल एस सेव। अब ये एकदम परफेक्ट है। ध्यान से देखो, मुझे चलना पड़ेगा कंसोल पे, तो मैं चलता हूँ कंसोल पे, ठीक है। And I think all right guys, देखो एक बार तो इसको मैं रिफ्रेश करते ही मुझे गाइस वो हाई यहाँ पे मिल जाता है, ठीक है। एंड अब इस पर मैं क्लिक करूँगा, मुझे वापस हाई मिला है, देखो यहाँ पे दो तीन चार पाँच। तो जब जब मैं इसको चलाते रहूँगा गाइस, क्लिक करते रहूँगा वो, तो मेरा ये जो यूज इफेक्ट है वो ऑटोमेटिक कॉल होता रहता है, ठीक है। लेकिन अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ एंड मैं गाइस एरे डिपेंडेंसी यूज़ करता हूँ इस तरीके से, ठीक है, मैंने सिंपली एक स्क्वायर ब्रैकेट्स ऐड कर दी, it means my array dependency. अगर आप ये एम्प्टी छोड़ देते हो, इसका मतलब कि जब आप पेज को वेबसाइट आई मीन अपने वेबसाइट को जब आप फर्स्ट टाइम रीलोड करोगे, सिर्फ उस समय ही वो चलेगा, उसके बाद नहीं चलेगा। देखो मुझे एक बार हाई आया, यहाँ पे जूम कर देता हूँ। नाउ अब मैं इसकी वैल्यू जितनी भी चेंज करूँगा, जितनी भी बार चेंज करूँगा गाइस, यहाँ पे यूज इफेक्ट रन नहीं होने वाला है। तो ये आपको ध्यान में रखना, दी मोमेंट आप ये एरे डिपेंडेंसी ऐड कर देते हो तो गाइस अब आप जब चाहो तब रन नहीं कर सकते, सिर्फ फर्स्ट टाइम ही वो जो यूज इफेक्ट है ये चलेगा आपका। तो आई होप गाइस आपको एटलीस्ट आइडिया आ गया होगा कि अब आप इसका यूज़ कब करना है। जब आपको वेबसाइट पे कुछ ऐसी फंक्शनैलिटी चाहिए कि यूज़र को सिर्फ पहली बार जब वो विजिट करे तो ही दिखाई दे, एल्स ना दिखाई दे, बाकी सब स्मूथ चलते रहना चाहिए, तब आप इस तरीके से एरे डिपेंडेंसी यूज़ करके यूज इफेक्ट का यूज़ कर सकते हो। ऑलराइट गाइस, नाउ अब हमारा फाइनल इसका देख लेते हैं, एक सिंपल सा हमारा ट्रिक होगा ये, एंड दैट इज गाइस, देखो मैं यहाँ पे चलता हूँ, मैं लिख देता हूँ मेरा document dot title, and again ये जो डॉक्यूमेंट डॉट टाइटल आपको मालूम है गाइस ये क्या है, ये हमारा जावास्क्रिप्ट का ही एक पार्ट है जहाँ पे मैं you know template literals use करूँगा एंड मैं इस तरीके से लिख देता हूँ चैट्स, एंड यहाँ पे मैं पता क्या करूँगा, यहाँ पे गाइस मैं चल के डॉलर कर्ली ब्रेसेस एंड ये जो माई नाम है पेस्ट कर दूंगा। दिस इज इट। अब इससे होगा ये, ध्यान से देखो यहाँ पे चैट्स आ गया एकदम टॉप पे, देखो इस जगह पे चैट्स है एंड बूम गाइस, जितना मैं क्लिक करूंगा गाइस इसकी वैल्यू यहाँ पे इंक्रीमेंट हो जाना चाहिए था, बट तो इंक्रीमेंट नहीं हुआ। एंड मालूम है क्यों? बिकॉज ऑफ दिस वाला। अगर इसको मैं हटा दूँ अब, अब आपको मालूम है जब जब हमारा यूज इफेक्ट की वैल्यू, हमारा जो स्टेट की वैल्यू चेंज होगी, ये मेरा रन करेगा। एंड अगर ये रन करता तो my name I mean my number जो वो चेंज होगा यहाँ पे। ध्यान से देखो पाँच था ऑटोमेटिक पाँच हो गया। अभी देखो जीरो है, ये जीरो वन करते ही बूम गाइस मुझे वन मिल रहा है, टू पे मुझे टू, थ्री पे मुझे three. So guys this is your use effect hooks and I really hope आपको बहुत ही ज़्यादा मजा आया होगा। ऑलराइट गाइस ना अब हमारा फाइनल हुक्स देखने जा रहे हैं and that is your useReducer hook, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। एंड ऑलरेडी अगर आपने रिड्यूसर मेथड यूज़ किया है इन जावास्क्रिप्ट तो आपको मालूम है कि ये जो यूज़ रिड्यूसर है कैसे वर्क करता है। एंड रिडक्स में भी जो रिड्यूसर है वही सेम यही है। तो अगर आपने हुक्स अब कर लिया एंड यूज़ रिड्यूसर को समझ लिया, आप रिडक्स बहुत ईजिली समझ लोगे। एंड अगर आपने ऑलरेडी यू नो रिडक्स पढ़ चुका है एंड आपने वहाँ पे समझा कि रिड्यूसर कैसे काम करता है, देन गाइस आपके लिए बहुत बच्चों वाला खेल हो जाएगा, ठीक है। तो मैं हुक्स पे चलना चाहूँगा, right click new file and इस तरीके से लिख देता हूँ यूज रिड्यूसर Reducer dot J S. Same state variable वाला जो कोड है, आई मीन कोड है, उसको मैं कॉपी कर दूंगा यहाँ पे। एंड वही सेम चीज़ है गाइस, अगेन ये जो यूज स्टेट है उसके बदले आपको लिखना पड़ेगा use reducer. Control S save करता हूँ, इसको यहाँ पे भी चिपका देता हूँ। यही सेम को कॉपी करता हूँ ऐप डॉट js पे गाइस, आपको इसको करना पड़ेगा इंपोर्ट डॉट आपका हुक्स डॉट आपका, यूज रिड्यूसर, ठीक है। इसी यूज रिड्यूसर को कॉपी करता हूँ यहाँ पे paste, this is it, simple, इतना मेरा काम हो गया है। अब मैं एक बार यूज रिड्यूसर को रन करना चाहूँगा एंड बता रहा है useReducer is not defined. क्यों भाई, यहाँ पे तो यूज रिड्यूसर है, यहाँ पे भी यूज रिड्यूसर एकदम परफेक्टली है एंड आई थिंक यहाँ पे कुछ तो गड़बड़ होना चाहिए। ऑलराइट गाइस, एक्चुअल में यहाँ पे सेमी कॉलम नहीं चाहिए मुझे and I think now everything is perfect, perfect सही है, ठीक है। नाउ गाइस यही सेम एग्जांपल जो मैंने आपको यूज इफेक्ट की मदद से करके दिखाया था वो मैं आपको यूज रिड्यूसर की मदद से करके बताऊंगा एंड वो आपको डिसाइड करना है कि आपको यूज स्टेट पसंद आए या यूज रिड्यूसर। लेकिन एक क्लियर कट मैं आपको विनर बता देता हूँ, for small task use state is the best option and अगर आपको बड़े प्रोजेक्ट के साथ वर्क करना है then useReducer is your best option, ठीक है। तो कैसे होगा देखो guys, what is the useReducer hooks, ठीक है। मैं यहाँ पे चलता हूँ एकदम not return के नीचे, इसको मैं गाइस फिलहाल के लिए इस तरीके से कमेंट कर देता हूँ, ध्यान से देखना। सो गाइस जब हम यूज स्टेट हुक्स का यूज करते हैं, it return an array with two elements, आपका करंट स्टेट एंड then आपका अपडेटेड फंक्शन। तो यहाँ पे भी यूज रिड्यूसर भी सेम वही करता है, यूज रिड्यूसर आपको इस तरीके से लिख देना है, it returns an array with two elements, again same, ठीक है। मैं यहाँ पे चलता हूँ, but now the difference will be const, आपका जो पहला एलिमेंट होगा it will be your current state, आपका जो करंट स्टेट, एंड हम हमेशा स्टेट ही लिखते हैं, and the second will be your dispatch method. तो इस तरीके से मैं यहाँ पे लिख देता हूँ dispatch method, this is it. ये आपको एज इट इज ही लिखना है, ठीक है। चाहो तो आप यहाँ पे कुछ भी लिख सकते हो, thapa लिख सकते हो, टेक्निकल लिख सकते हो, कुछ भी लिख सकते हो, लेकिन कन्वेंशन है आपका करंट स्टेट, आपका dispatch method, and it also takes two arguments, ठीक है। यहाँ पे ये एक ही आर्गूमेंट लेता है, that is your initial data, but useReducer takes two arguments. सबसे पहला will be your reducer function and then the second one will be your initial data. Again same, ये जो इनिशियल डेटा था यहाँ पे भी आपका ये इनिशियल डेटा होता है, यहाँ पे इनिशियल डेटा, ठीक है। सो दिस इज इट। तो ये जो भी इनिशियल डेटा होगा वो स्टेट की करंट वैल्यू कहलाएगी एंड बाद में आप डिस्पैच के थ्रू आप स्टेट की वैल्यू को आप चेंज नहीं कर सकते जो हम यहाँ पे करते थे। Now dispatch is used to trigger your reducer function. Dispatch हम यूज करते हैं ताकि हम रिड्यूसर फंक्शन को ट्रिगर कर सके एंड रिड्यूसर के अंदर हमारे पास अपडेटेड फंक्शन होगा जिसके थ्रू मैं इसकी वैल्यू चेंज कर दूंगा। एट द एंड हमें स्टेट ही तो चेंज करना है, राइट। अब देखो कैसे काम कर रहा है यहाँ पे, ध्यान से देखना है एकदम। अब ये जो रिड्यूसर फंक्शन है मुझे इसको डिफाइन करना बहुत ज़्यादा जरूरी है, तो इसको मैं डायरेक्टली टॉप पे चल के कॉन्स्ट इस तरीके से लिख देता हूँ, कॉन्स्ट मेरा reducer and again it will take two parameters, ठीक है, लेकिन उससे पहले फैट एरो फंक्शन चिपका दूँ and that will be again आपका करंट स्टेट एंड देन आपका एक्शन टाइप, ठीक है। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ मेरा action, this is it. Alright, now ये मेरा काम हो गया। इनिशियल डेटा आप यहाँ पे डिफाइन कर सकते हो।
आपका initial data will be equal to ten, this is it. तो यहाँ पे आपकी वैल्यू टेन आ चुकी होगी, ठीक है। अब ध्यान से देखना, इस पे हम ऑन क्लिक कर रहे थे एंड सेट माई नम, मतलब मेरा ये जो अपडेटेड फंक्शन है उसके थ्रू मैं इसकी वैल्यू चेंज कर पा रहा था, ठीक है, इंक्रीमेंट या डिक्रीमेंट कर रहा था। बट रिड्यूसर क्या बोलता है, ठीक है, आपका जो करंट स्टेट होगा वो तो यही है। तो अब मैं क्या करता हूँ, मेरा ये जो स्टेट है इसको कॉपी करूंगा एंड माई नम के बदले मैं स्टेट लिख दूंगा। चलो एटलीस्ट इतना तो आपको पता चल गया। एंड ओ माई गॉड, बहुत सारा एरर है मुझे यहाँ पे। सो यूज रिड्यूसर को मैं जल्दी से यहाँ पे चलता हूँ, पेस्ट कर देता हूँ, दिस इज इट। एंड एक बार मैं रिफ्रेश करना चाहूँगा। ऑल राइट, नाउ ये जो सेट माई नम है वो मुझे बता रहा है कि आप इसको डिफाइन करो, तो वो मैं बहुत ईजिली कर सकता हूँ, ठीक है। तो ये जितने भी मेरे सेट माई नम है, ये जो भी पार्ट है इसको हटा रहा हूँ, यहाँ पे ये पूरा कंडीशन ही मैं हटा रहा हूँ, ठीक है, this is it. And I think at least अब वो एरर नहीं आना चाहिए मुझे वहाँ पे अभी। ऑल राइट, अब मुझे दो चीज़ बता रहा है कि मैं directly on click as it is लिख नहीं सकता, बट उसको रहने दो। अब ध्यान से देखना, मुझे किसी तरीके से क्या करना है कि मुझे इसको इंक्रीमेंट एंड देन डिक्रीमेंट करना है, ठीक है। अब कैसे होगा, देखो ऑन क्लिक के अंदर हमें डिस्पैच को यूज़ करना है। व्हाट इज डिस्पैच? डिस्पैच मतलब एक बार अगर वो डिस्पैच पे आ जाता है, आपने अगर अमेजॉन फ्लिपकार्ट में कुछ भी ऑर्डर किया, आपका सामान आपने देखा होगा ना, डिस्पैच देन शिफ्ट, इस तरीके से एक आपको ऑप्शन दिखता है। डिस्पैच होना मतलब आपको डेटा मिलना मिलना ही है, ठीक है। तो यहाँ पे सेम वही है, हम डिस्पैच यूज़ करते हैं टू ट्रिगर रिड्यूसर फंक्शन, ताकि मैं रिड्यूसर फंक्शन को कॉल कर सकूँ। एंड उस फंक्शन के अंदर मैं पता क्या बोलूँगा, इस रिड्यूसर फंक्शन के अंदर बोलूँगा इफ मेरा ये जो एक्शन का जो टाइप है, ठीक है, अगर माई एक्शन डॉट टाइप, एक सेकेंड टाइप की स्पेलिंग ही रॉन्ग है, will be triple equal to कुछ भी हो, लाइक अगर मुझे इंक्रीमेंट करना रहा तो क्या, इस तरीके से, ठीक है। यहाँ पे मुझे इसको बताना पड़ता है। तो अब ध्यान से देखो, ये जो डॉट टाइप एंड देन ये जो डॉट इंक्रीमेंट है वो मिलेगा कैसे, वो मिलेगा मुझे with the help of dispatch. तो ऑन क्लिक पे मुझे चलना है, ठीक है। यहाँ पे गाइस अगेन मेरा फैट एरो फंक्शन होगा, आप चाहो तो लिखो, ना लिखो तो भी चलता है, लेकिन यहाँ पे गाइस मुझे डिस्पैच को कॉल करना है एंड इसके अंदर आपको parenthesis then curly braces and now इसके अंदर guys we need to write type, type colon and then double quotes के अंदर this is it. And sorry, आपको ये नहीं लिखना है, आपको यहाँ पे उसका टाइप बताना है कि आपको कौन सा एक्शन परफॉर्म करना है। आपको खाली उसको यहाँ पे बताना पड़ता है, डिफाइन करना पड़ता है कि आपको कौन सा एक्शन परफॉर्म करना। आप बेसिकली यहाँ पे उसको कॉल कर रहे हो। मैंने आई सी आर क्यों लिखा भाई यहाँ पे, मुझे तो लिखना था I N C R, I N C R basically increment. तो with the help of dispatch आप ये बताते हो कि आपको कौन सा एक्शन परफॉर्म करना है। And now with the help of dispatch जब वो रिड्यूसर को कॉल करेगा, ट्रिगर करेगा, तब यहाँ पे with the help of action dot type उस फंक्शन को परफॉर्म कैसे करना है वो यहाँ पे अब बताया जाएगा। यहाँ पे फंक्शन कौन सा होने वाला है सिर्फ डिफाइन। हाँ भाई हम मैच खेलने वाले हैं, बट यहाँ पे हम एक्चुअल में मैच खेलेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे एक्चुअल में वो इंक्रीमेंट की जो फंक्शनैलिटी है वो हम लिखेंगे कैसे।
मेरा ये जो भी स्टेट होगा यहाँ पे मैं सिंपली चलूँगा, my state will be equal to मेरा जो भी स्टेट होगा plus one, this is it, यही तो है। मैंने सेट माई नम में माई नम प्लस वन किया था, यहाँ पे सेम वही स्टेट प्लस वन, ठीक है। एंड वापस इसको कॉपी करूँगा, मैं वापस यहाँ पे आऊँगा, सेम इसको मैं कॉपी करूँगा, ध्यान से देखो, ठीक है, कॉपी की, यहाँ पे आऊँगा ऑन क्लिक के बदले पेस्ट। नाउ इस पे मुझे क्या करना है, मुझे डिक्रीमेंट करना है। तो मेरा अब एक्शन कौन सा होने वाला है, मुझे डिक्रीमेंट करवाना है। तो मैंने यहाँ पे डिफाइन कर दिया कि मुझे डिक्रीमेंट करवाना है। तो जब ये डिक्रीमेंट वाला यहाँ पे पहुंचेगा, हाँ भाई कौन सा एक्शन एक और नया डिफाइन किया गया है, उसने बोला सर जी डिक्रीमेंट करके गए। तो डिक्रीमेंट में क्या करना है, हमें माइनस करना है, control S this is it. And अगर ना ही वो इंक्रीमेंट है ना ही वो डिक्रीमेंट है, but still we need to return something, right. So उस केस में गाइस आपको बाय डिफॉल्ट स्टेट जो है वो एज इट इज चिपका देना है, एंड दिस इज इट. तो अगर इंक्रीमेंट पे किया तो हम इंक्रीमेंट करेंगे, डिक्रीमेंट पे क्लिक किया तो डिक्रीमेंट, अगर कुछ नहीं किया तो जो स्टेट है वो एज इट इज रहेगा। So this is it guys, इस तरीके से आपका यूज रिड्यूसर वर्क करता है। मैं यहाँ पे चलता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ, देखो गाइस इंक्रीमेंट हो रहा है एंड ये डिक्रीमेंट हो रहा है। अब मैं एकदम जानबूझ के नीचे जा रहा हूँ ये दिखाने के लिए कि अगेन ये नेगेटिव पे जाता है। तो मैंने आपको यूज स्टेट में बताया था हम उसको कैसे टैकल कर सकते हैं, यहाँ पे बहुत ज़्यादा सिंपल है, ठीक है। मैं यहाँ पे चलता हूँ, अगर मेरी स्टेट की वैल्यू जीरो से कम है तो ये वो, वो उससे मैं यहाँ पे कर सकता हूँ। देखो कैसे, मुझे सिर्फ इसके लिए करना है ना, आई मीन पॉजिटिव में तो जितना भी जाए हमें मतलब नहीं, नेगेटिव के लिए करना है। तो यहाँ पे से मेरे ये जो स्टेट है, अगर इसकी जो वैल्यू है, ठीक है, state is greater than zero and तो दो कंडीशन मैंने यहाँ पे यूज़ कर दी एंड ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, डैट इज़ कि स्टेट की वैल्यू जीरो से बड़ा होना ही चाहिए एंड साथ ही साथ उसका जो एक्शन डॉट टाइप है वो डिक्रीमेंट होना ही चाहिए। ये दोनों के दोनों कंडीशन अगर ट्रू होते हैं देन ओनली वो इसको इंप्लीमेंट करेगा, एल्स नहीं करेगा। दिस इज इट. अब मैं चाहूँ जितना भी इससे माइनस तो मैं कर नहीं सकता, लेकिन फिलहाल दस है, अब एकदम बॉटम जाऊँगा and boom guys, see now अब मैं जीरो के नीचे नहीं जा सकता। तो ये है ना कितना ऑसम गाइस, मैंने आपको बताया कि with the help of use state हम ये सेम चीज़ को सिर्फ एक लाइन के कोड से कर रहे थे, but with the help of useReducer हमें बहुत कुछ करना पड़ा। बट ये बिग प्रोजेक्ट में बहुत काम आता है क्योंकि बहुत क्लियर कट हमें पता चल रहा है, हाँ इस बटन पे क्लिक करने पे मुझे इंक्रीमेंट करना है एंड उसको कैसे करना है हमने यहाँ पे डिफाइन कर दिया। इस बटन पे क्लिक करने पे मुझे डिक्रीमेंट करना है, कैसे करना है यहाँ पे डिफाइन कर दिया। तो कल के दिन बहुत सारे ऐसे अलग-अलग बटन आएंगे, आप बहुत इजीली यहाँ पे डिफाइन कर सकते हो एंड उसको परफॉर्म कैसे करना है यहाँ पे आप उसको डिक्लेयर कर सकते हो। तो ये बहुत ही अच्छा एंड बहुत ही यूजफुल हुक्स है जो आपको आना ही चाहिए react अगर आप पढ़ रहे हो तो, ठीक है। एंड मैंने आपको बता दिया। सो गाइस आपको कैसा लग रहा है अभी तक नीचे कमेंट करके जरूर बताना। एंड, एंड वंस अगेन गाइस अभी तक अगर आपने मेरे ऑसम चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ऑलराइट गाइस, तो हमने हमारा बेसिक समझ ली, हमने हमारा एडवांस में हुक्स भी समझ लिया। अब हम हमारा पहला प्रोजेक्ट करते हैं।
ऑलराइट गाइस, तो हम फाइनली हमारा जो सेकंड लास्ट प्रोजेक्ट है वहाँ पे आ चुके हैं एंड आई होप गाइस आप लोगों को बहुत मज़ा आ रहा है, ठीक है। सो गाइस ये जो प्रोजेक्ट है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, आप कह सकते हो ये इंटरमीडिएट लेवल के लिए होने वाला है, ठीक है। सो गाइस देखिए हम क्या करने वाले हैं। सपोज अगर मैं यहाँ पे लिख दूँ इस तरीके से मैंगो, ठीक है, एंड अगर मैं प्लस पिट करता हूँ, बूम गाइस आप देख सकते हो ये ऐड हो जाता है। उसी तरीके से गाइस अगर मैं यहाँ पे चल के एप्पल लिख देता हूँ, आप देख सकते हो गाइस ये ऐड हो जाता है। उसी चल के गाइस अगर मैं यहाँ पे चल के इस तरीके से बनाना लिख देता हूँ, आप देख सकते हो गाइस ये ऐड हो जाता है, ठीक है। तो ये तो बहुत ही बेसिक था कि हम कुछ भी लिख रहे हो वो ऐड हो रहा है, ठीक है, इट्स टोटली फाइन, कोई भी कर सकता है। लेकिन खासियत होगी ये जब मैं इस पर डिलीट करूँगा, boom guys apple delete, mango and banana अभी भी उधर ही। चलो ये भी बहुत ज़्यादा बेसिक हो गया, लेकिन मैं आपको बताता हूँ अगर, अगर मैं रिफ्रेश करता हूँ एंड बूम गाइस रिफ्रेश किया, डेटा अभी भी उधर ही है। इसको मैं वापस कॉपी करूंगा गाइस, इसको अगर मैं यहाँ पे चल के पेस्ट कर दूंगा गाइस तो भी मुझे ये डेटा वहीं पर ही मिलेगा, बिकॉज हम इसमें यूज़ कर रहे हैं लोकल स्टोरेज, ठीक है। इंस्पेक्ट पे चलना है, आप देख सकते हो यहाँ पे, नहीं तो आप डायरेक्टली ये वाला जो पोर्शन दिखाई देता है इस पर टाइप कीजिए, एप्लीकेशन पे क्लिक कीजिए, वी हैव, और देखो लोकल स्टोरेज, स्टोरेज के अंदर वी हैव लोकल स्टोरेज का एक सेक्शन होता है, वहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। एंड ये जो डेटा आप लोगों को यहाँ पे दिखाई दे रहा है वो दिखाई दे रहा है बिकॉज ऑफ ये वाला, आप देख सकते हो we have a key and then value local storage में होता है। सो टू डू आइटम्स में हमारे पास से डेटा है मैंगो एंड देन बनाना जो आपको यहाँ पे दिख रहा है। मैं अगेन चल के एप्पल लिख दूंगा, ऐड कर दूंगा एंड आप देख सकते हो यहाँ पे ऐड हो जाता है। एंड सिर्फ इतना ही नहीं, कल के दिन अगर मुझे बनाना नहीं चाहिए, ऑरेंज चाहिए, ठीक है, तो मैं क्या करूँगा गाइस, इसको डिलीट नहीं करेंगे, हम एडिट भी कर सकते हैं। अगर इस पर मैं क्लिक करता हूँ, ऑसम, आप देख सकते हो पहले यहाँ का आइकन कुछ और था, अभी ये अपडेट आइटम बता रहा है, बनाना एज इट इज आ चुका है। तो उसके बाद मैं यहाँ पे इस तरीके से लिख दूंगा ऑरेंज एंड इस पर क्लिक कर दूंगा and boom guys, again now instead of banana we have orange and वही same orange in place of banana add हो चुका है। ये नहीं टोटली नया स्पेस हम उसको दे रहे, नहीं, जो है सो है। So this is it guys, ये आज हमारा बहुत इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट होने वाला है। एंड द बेस्ट पार्ट, जब आपने ये सब कुछ बाई कर लिया, आपको लगता है कि टू डू लिस्ट में आपने अपना काम कंप्लीट कर लिया, देन चेक लिस्ट खत्म, सब डिलीट हो जाते हैं। देखो रिमूव ऑल। तो ये जो कुछ हो रहा है एनिमेशन एंड ऑल, ये तो गाइस सी एस एस इसमें रिएक्ट का लेना देना नहीं है। सी एस एस हम बहुत इजीली कर लेंगे एंड मैंने ऑलरेडी बताया कि इसका सोर्स कोड बिल्कुल फ्री है, जरूर चेकआउट कीजिएगा। ऑल राइट गाइस, अब हम बिना किसी देरी के इसको हम स्टार्ट करते हैं, ठीक है। ऑब्वियसली अपने वी एस कोड एडिटर पे आना है, आप देख सकते हो कंपोनेंट फोल्डर जिस पे हम वर्क कर रहे हैं, मैं वहाँ पे चलना चाहूँगा, ठीक है। राइट क्लिक एक न्यू फोल्डर क्रिएट करूंगा, मैं लिख दूंगा टू डू रिएक्ट। आप कुछ भी लिख सकते हो, ऐसा कुछ नहीं, मैंने एक न्यू फोल्डर क्रिएट की। यहाँ पे मैं चल के गाइस हमारा पहला होगा गाइस, मैं लिख देता हूँ टू डू डॉट जे एस, ठीक है, दिस इज इट। एंड यहीं पर ही चल के गाइस मैं एक और फाइल क्रिएट करना चाहूँगा स्टाइल डॉट सी एस एस, इसमें हमारा जो भी स्टाइल होगा वो ऐड होने वाला है। एंड बस हमें यही चाहिए टू डू एंड देन हमारा स्टाइल। तो मैं आपको गाइस एकदम फ्रॉम बिगिनिंग टू एडवांस लेके जाऊंगा, स्टेप बाय स्टेप समझाऊंगा कैसे होने वाला है, ठीक है। एंड गाइस बताना चाहूँगा कि सी एस एस ऑलरेडी हमारे पास पड़ा, तो सी एस एस को मैं कॉपी एंड देन पेस्ट कर लेता हूँ। चलो दिस इज इट, मेरा इसका काम हो गया। मैं चलूँगा गाइस व्यू एंड देन मैं जाऊँगा अपीयरेंस एंड देन जेन मोड में, ठीक है। तो टू डू डॉट जेएस में सबसे पहले हमें क्या करना है गाइस, हमें ये सेम जो यूजर इंटरफेस आपको दिखाई दे रहा है वो हमें चाहिए।
तो उसके लिए गाइस बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, React arrow function component with export पे आपको चल देना है। इस तरीके से आपका ये काम हो जाएगा। एंड मुझे React का सिंटैक्टिक शुगर फॉर्मेट चाहिए सिंपल, ठीक है। यहाँ पे चल के गाइस मैं एक डिव लेना चाहूँगा, ठीक है। मैं यहाँ पे चल के हमारा पहला डिव लेना चाहूँगा एंड इसको एक क्लास नेम चिपकाना चाहूँगा मैं, जो कि होगा गाइस हमारा मेन अंडरस्कोर डिव, ठीक है। कंट्रोल एस सेव करता हूँ। एंड गाइस मैं एक चीज़ करना चाहूँगा कि यहाँ पे हमारा जो सी एस एस है उसको मैं ऑलरेडी पहले ही इंपोर्ट कर लेता हूँ, ताकि इस होप में मुझे शायद सजेशन आ जाए क्लास के नेम्स जो भी है। सो मुझे लिख देना simply style dot C S S, this is it. इतना मेरा काम कंप्लीट हो चुका है। नाउ मेरा ये जो मेन डिवाइस के अंदर मुझे सभी चीज़ें चाहिए, जहाँ वी हैव इमेज, एक टाइटल है, एक इनपुट फील्ड है, we have one button and then again एक और बटन है, ठीक है। इट्स सुपर डुपर ईजी। तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ इसमें यहाँ पे चलता हूँ इस जगह पे, ठीक है। एंड यहाँ पे चल के एक क्लास नेम चिपका दूंगा जो कि मैंने दे रखा है चाइल्ड अंडरस्कोर डिव करके। And then guys we have our that image, याद है आपको? तो वो जो इमेज है हमारे पास, तो उसके लिए मैं जाऊंगा यहाँ पे, we have this figure tag, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एंड इस फिगर टैग के अंदर guys we have this image, ठीक है, एज इट इज रखता हूँ। आप सोर्स देखो, हमारा जो इसका इमेज होगा गाइस मैं बताना चाहूँगा, ऑलरेडी मेरे पास इमेजेस पड़े हैं यहाँ पे। ये देखिए मेरा public folder images and we have this to do dot S V G, ठीक है। ये जो भी है इसके अंदर हमारे इमेजेस होंगे। एंड पब्लिक फोल्डर में हम जो भी इमेजेस का फोल्डर रखते हैं उसको गेट करना होता बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। सिंपली चलना आपको इस तरीके से images and then simply forward slash आपको देना है to do dot S V G, चलो ठीक है। एंड यहाँ पे ऑल्ट जो है ना ये एट्रीब्यूट देना बहुत ज़रूरी है, तो मैं आ, लिख देता हूँ टू डू लोगो, कुछ भी लिख सकते हो, ऐसा कुछ नहीं। Control S save, this is it, ठीक है। एंड उसके बाद आपको ये जो दिखाई दे रहा है इसको मैं कॉपी करूँगा, ठीक है। यहाँ पे मैं चलूँगा एंड सिंपली गाइस इसको मैं फिग कैप्शन के अंदर लिखना चाहूँगा एंड दिस इज इट. मेरा ये काम कंप्लीट हो चुका है। फिगर के नीचे मुझे चलना है, ठीक है गाइस, ठीक। इसके नीचे मैं चलूँगा, एक और डिव यहाँ पे मैं लेना चाहूँगा and that is guys simply मैं यहाँ पे चलता हूँ एंड उसका नाम होगा guys we have this add items करके, ठीक है। सो इस तरीके से मैंने ऐड आइटम्स लिखी, कंट्रोल एस सेव करना चाहूँगा। अब ये जो मेरा ऐड आइटम्स है, ठीक है, उस ऐड आइटम्स में मेरा क्या आने वाला है आप देख सकते हो। यहाँ पे ऑलरेडी प्लेस होल्डर में भी हमने लिख रखा हमारा इनपुट फील्ड एंड देन ये बटन, ठीक है, सिंपल, ठीक है। यहाँ पे कुछ होंगे जैसे we have this place holders. So guys place holder में मैंने यहाँ पे क्या लिख रखा है, ऐड आइटम, राइट। सॉरी आपको Windows and then dot press करना है, तो इस तरीके से आपको ये ऑप्शन आ जाता है। एंड यहाँ पे आप लिख सकते हो गाइस कुछ भी, like we have this right वाला ऑप्शन, चलो ठीक है, ये मैंने लिखा है। एंड मैं यहाँ पे लिख दूंगा इस तरीके से ऐड आइटम्स, ठीक है। मुझे प्लेस होल्डर को इनसाइड कर्ली ब्रेसेस इस तरीके से ऐड करके रख देना है। दिस इज इट. मेरा प्लेस होल्डर का काम कंप्लीट हो चुका है guys. We have a class name here also. वो जो क्लास नेम है गाइस उसका नाम है सिंपली फॉर्म कंट्रोल, ठीक है। So F O R M form and then मैं यहाँ पे लिख देता हूँ सिंपली इस तरीके से कंट्रोल। अब मैं आप लोगों को एक चीज़ दिखाना चाहूँगा, that is control and then back tick, ये जो पार्ट है, ठीक है। मैं एक बार डी आई आर करके दिखाना चाहूँगा, सी डी मैं चलता हूँ इसके अंदर C L S C L S D I R, चलो सब कुछ सही है। अब मुझे खाली यान स्टार्ट लिख देना है। द मोमेंट मैं यान स्टार्ट लिखता हूँ एंड हमें अब ये देखना है कि हमें मिलता क्या है, <laughs> you know, क्योंकि ये जो पोर्शन है टू डू आप देख सकते हो इसका जो फर्स्ट लेटर है वो स्मॉल में है, तो इसको मैं कैपिटल में करना चाहूँगा। सो ऑल राइट, यहाँ पे तो हुआ ही नहीं है। ऑल राइट, टू डू हो चुका है, इसको मैं कॉपी करूँगा, ठीक है गाइस। मैं क्या करता हूँ, इसको हटाता हूँ, मुझे यहाँ पे चलना पड़ेगा ऐप डॉट जे एस के अंदर, ठीक है। यहाँ पे चल के ध्यान से देखना, import to do from dot forward slash आपका कंपोनेंट्स डॉट फॉरवर्ड स्लैश आपका टू do react, not ये फॉरवर्ड स्लैश आपका to do react forward slash आपका टू डू, एंड यही सेम टू डू को मैं कॉपी करूंगा एंड यहाँ पे जो आपको दिखता है रिटर्न, ये जो भी आपका दिखाई दे रहा है सिंटैक्टिक शुगर फॉर्मेट में, मैं टू डू को इस तरीके से पास कर दूंगा। This is it. और गाइस, तो आप देख सकते हो कि मेरा एक्चुअल में ये जो ये ऑलरेडी लोकल होस्ट 3000 पे रन कर रहा था। एंड अगर आपको डाउट आता है और कोई बोलता है लोकल होस्ट 3000, ऐसा कुछ नहीं, आप कहीं पे भी रन कर सकते हो, क्योंकि अभी हम जिस पे वर्क कर रहे हो वो मेरा रन कर रहा है लोकल होस्ट 3001 पे, ये 3000 पे, ये 3001 पे। सो बेसिकली दो दो सर्वर रन कर रहा है। यहाँ पे आप लोगों को दिखाने के लिए ओरिजिनल ये जिस पे हम वर्क कर रहे हैं, ठीक है। चलो इतना मेरा काम हो चुका है, मैं अगेन चलता हूँ हमारे जेन मोड पे। तो इसका एक शॉर्टकट भी है गाइस, लेकिन मैं फिर भी जानबूझ के ये कर रहा हूँ यहाँ पे इस तरीके से, ठीक है। मैं यहाँ पे चलना चाहूँगा, ऑल राइट ऑसम, ठीक है। अभी मुझे वो आइकन चाहिए होगा यहाँ पे, ठीक है। सो इनपुट के नीचे मैं चलता हूँ, सिंपल है, ठीक है। एंड गाइस अब यहाँ पे मैं फॉन्ट ऑसम यूज़ करने वाला हूँ। सो मैं यहाँ पे चल के इस तरीके से फॉन्ट ऑसम लिख दूंगा। So we have our font awesome का सीडीएन लिंक सबसे इंपॉर्टेंट है पहले तो। यहाँ पे चल के गाइस आपको सीडीएन लिंक ले लेना है, ठीक है। मैं यहाँ पे चल के इस तरीके से फॉन्ट ऑसम लिख दूंगा, सिंपल। एंड फॉन्ट ऑसम आप देख सकते हो यहाँ पे ऑलरेडी पड़ा हुआ है एंड आइकन्स जाना है बेसिकली हमें, ठीक है। तो यहाँ पे चल के गाइस ये जो 5.10 वाला जो आपको दिखाई दे रहा है, 5.15 सॉरी, इसका जो ये करंट वर्जन है इसको कॉपी करना है, ठीक है। आपको क्या करना होगा गाइस, आपको यहाँ पे चल के ये जो आपको दिखाई देता है हमारा जो पब्लिक फोल्डर है इंडेक्स डॉट एच टी एम एल में चल के आपको इस तरीके से पेस्ट कर देना है, सिंपल। जो मैंने यहाँ पे कॉपी की उसको पेस्ट कर दी। उसके बाद ये जो आइकन्स आपको दिखता है यहाँ पे, सपोज मुझे यहाँ पे क्या आइकन यूज हो रहा है, ठीक है, मुझे एडिट वाला आइकन यूज हो रहा है, तो आपको इस तरीके से एडिट लिख देना, तो आप देख सकते हो वो एडिट का आइकन आ जाता है। अगर आपको डिलीट करना हो तो गाइस आप इस तरीके से डिलीट लिख दोगे तो आप देखो आपको डिलीट का आइकन आ जाता है, बेसिकली ट्रैश है वो। एंड वहाँ पे जो चीज़ ऐड हो रहा है guys that is your plus. ये देखो आपको यहाँ पे इस तरीके से प्लस दिखाई देता है, तो आपको ये प्लस पे क्लिक कर देना है। अगर आप प्लस पे क्लिक करते हुए दिखते हैं इसको कॉपी करो, ठीक है। यहाँ पे मैं चलूँगा सिंपल इस तरीके से पेस्ट कर दूंगा, दिस इज इट। तो उसके लिए गाइस हमें यहाँ पे एक और हमारा क्लास है दैट इज ऐड बटन। अब आप देखोगे गाइस अभी भी हमें दिख नहीं रहा है, चलो कोई बात नहीं, लेकिन हाँ इतना मेक श्योर करो ये जो क्लास है क्लास के बदले let's go with class name. Alright guys अगर अब हम देखते हैं, ठीक है, तो अभी भी हमें दिखाई नहीं दे रहा। आई थिंक यहाँ पे एफ ए होगा, ऑल राइट गाइस, हमें ये मिल चुका, बहुत ऑसम। चलो ठीक है, इतना मेरा काम हो गया। अब मुझे क्या चाहिए, यहाँ पे एक और बटन चाहिए, चेक लिस्ट, ठीक है। तो वो जो बटन मुझे चाहिए, तो मैं ये जो डिव आपको दिखाई देता है, ठीक, इसके बाहर चलूँगा एंड ठीक यहाँ पे मैं ठीक इसके नीचे चल रहा हूँ, ठीक है। तो मैं यहाँ पे चलता हूँ, इसको एक क्लास देता हूँ, ठीक है। इसका क्लास नेम होगा simply guys we have this show items करके। एंड अगर मुझे सजेशन मिलता तो मज़ा आ जाता, लेकिन सजेशन आ नहीं रहा है, ठीक है। एंड मुझे सिंपली एक बटन चाहिए अब यहाँ पे, ठीक है। तो मैं चलता हूँ इस तरीके से button, all right. And guys अब मुझे इसको एक क्लास नेम देना पड़ेगा, ठीक है, that is your B T N and then we have our effect, ठीक है, जीरो फोर। तो ये बेसिकली इफेक्ट का नाम है। एक बार देखते कैसा दिखता है। ऑल राइट गाइस, आप देख सकते, सॉरी ये नहीं, ये है हमारा। तो आप देख सकते हो गाइस कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहा है। एंड, uh, यहाँ पे कुछ और चीज़ें होंगे जो अभी थोड़ी देर में आपको बताऊंगा, लेकिन यहाँ पे एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, दैट इज़, uh, स्पेलिंग जो भी है, check list, control S save. तो आप देख सकते हो गाइस आपको कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहा है, S M and then guys ये लिंक एंड देन टेक्स्ट, ठीक है। तो इस तरीके से लिखना है गाइस। ये बेसिकली क्लासेस मैंने यहाँ पे यूज़ किया हुआ है। सो, मैं चलता हूँ इस तरीके से एंड यहाँ पे आप ध्यान से देखना गाइस क्या है ये, ठीक है। तो बेसिकली जब मैं होवर करता हूँ उसके बाद कुछ और दिख के आता है and that is remove all ना। तो वो जो रिमूव ऑल मुझे दिखता है गाइस वो इसके कारण दिखते है। देखो मैं जब होवर कर रहा हूँ तो मुझे रिमूव ऑल दिखता है, लेकिन जो चेक लिस्ट है वो अभी भी अपने जगह पे एंड वहाँ से हटने का नाम नहीं ले रहा है, ठीक है। तो उसका रीज़न ये कि जो चेक लिस्ट है गाइस वो मुझे एज इट इज़ नहीं, उसको मुझे स्पैन टैग के अंदर लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो मैं चलता हूँ स्पैन टैग एंड ये जो मेरा स्पैन टैग होगा कुछ इस तरीके से। अब आप देखोगे, ये देखो थाना है कितना औसम। तो जैसा हमारा यूजर इंटरफेस है वो तो ऑलमोस्ट वैसा बन चुका है, लेकिन अब मुझे क्या चाहिए कि यहाँ पे मैं कुछ भी लिखूँ एंड प्लस फिट करूँ तो वहाँ पे वो ऐड हो जाए, लेकिन उससे पहले वो ऐड किधर होगा, यहाँ पे मुझे एक और जगह स्पेस चाहिए होगी, ठीक है। तो वो जो स्पेस होगा गाइस, मैं यहाँ पे इस तरीके से, अ, रिमूव ऑल बटन लिख देता हूँ, कंट्रोल एस सेव, ठीक है। स्पेलिंग पे आप ध्यान मत दो। यहाँ पे सो, अ, आवर आइटम्स लिख देता हूँ, आइटम्स, ठीक है, दिस इज इट. एंड ये जो पोर्शन है ये तो आपको मालूम है क्या हो रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे जो मैंने शो आवर आइटम्स मैंने लिखा है, ठीक है, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अब यहाँ पे मैं चलना चाहूँगा, ठीक है, कुछ क्लास नेम से जो मुझे देना है दैट इज शो आइटम्स करके। सो आइटम लिखने से अभी आपको कुछ दिखाई नहीं देगा, लेकिन गाइस अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे मैं एक, अ, इस तरीके से डिव यूज़ करने वाला हूँ, ठीक है। एंड ये जो मेरा डिव होगा इसको भी कुछ क्लास नेम होंगे जो मैं देना चाहूँगा, एंड दैट इज गाइस आप देख सकते हो ईच आइटम करके, ठीक है। सो ईच आइटम मतलब एक एक आइटम्स को मैं यहाँ पे दिखाने वाला हूँ आप लोगों के लिए, ऑल राइट। एंड ठीक इसके नीचे मैं चलूँगा। अब वो जो, ये देखो मुझे ऑलरेडी आ गया, मुझे यहाँ पे दो चीज़ चाहिए कि मेरा यहाँ पे यूजर जो भी लिखे वो कंटेंट, फिर मेरा एक एडिट का बटन, ठीक है, इस तरीके से बोल रहा हूँ मैं। अगर मैं यहाँ पे एप्पल लिखता हूँ एंड प्लस पे क्लिक करता हूँ तो एप्पल एडिट का बटन एंड देन डिलीट का बटन, तो बेसिकली थ्री चीज़ें हो रही है यहाँ पे, ठीक है। तो वो तीन चीज़ों को अब मुझे इसके अंदर दिखाना, ठीक है। ईच आइटम्स के अंदर मैं चलता हूँ सिंपली एंड देन गाइस मैं यहाँ पे एच थ्री जाऊँगा एंड फिलहाल के लिए मैं अभी एक हार्ड कोडेड एप्पल लिख दे रहा हूँ, ठीक है।
एंड यहाँ पे मैं चलता हूँ, एक डिव लेना चाहूँगा, डिव का बटन, ठीक है। इसको एक क्लास नेम दूंगा एंड that is मैंने ऑलरेडी यहाँ पे क्लास नेम दे रखा है टू डू हाइफन बटन, ठीक है। Alright, this is it and now it's super duper easy कि मेरा ये जो आइकन टैग है इसको मैं कॉपी, एक सॉरी इसको कम्प्लीटली कॉपी करूँगा, पेस्ट, ठीक है। इतना पेस्ट करने मात्र से आप देख सकते हो मुझे प्लस सिंबल दिखाई दे रहा है <laughs> है कि नहीं, मुझे ये प्लस का सिंबल दिखाई दे रहा है, लेकिन मुझे वहाँ पे प्लस नहीं चाहिए था, ठीक है। ये एक आइकन दिखता है एंड ठीक इसी के नीचे गाइस मुझे एक और आइकन लगेगा। तो अब आप देख सकते हो मुझे दो दो चीज़ें यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो ये जो दो दो चीज़ें मुझे दिखाई दे रही है गाइस, वो दो दो चीज़ें मुझे यहाँ पे नहीं चाहिए, ठीक है। And I just realise we have far, हाँ यहाँ पे ये अलग अलग है, आर है, एस है, राउंडेड स्क्वायर है, भरे पड़े। तो यहाँ पे इंस्टेड ऑफ प्लस मुझे चाहिए ये एडिट वाला बटन, ठीक है। एंड यहाँ पे ये जो दिखता है गाइस, यहाँ पे अब आपको लगेगा ट्रैश, मैंने आपको ऑलरेडी दिखा चुका है, ये सब आपको मिल जाएगा। एंड ये जो सेम चीज़ें यहाँ पे रहने वाली, देखो एडिट मुझे मिल चुका है लेकिन मुझे ट्रैश नहीं मिल रहा। तो वो जो F A F A trash and actual में उसका क्लास का नाम ही कुछ और है, ऑल्ट है क्या। All right guys, we have this alt and आप देख सकते हो कितना ऑसम में दिखाई दे रहा है। अब मैं चाहूँगा कि यहाँ पे अगर मैं लिखूँ तो वो मुझे यहाँ पे दिखाई दे, एल्स ना दिखाई दे, ठीक है। ऑलमोस्ट चलो मेरा इतना काम हो चुका है, मेरा यूजर इंटरफेस का काम कंप्लीट। अब सबसे पहले मुझे क्या करना है, देखो गाइस इसको मैं रिफ्रेश करना चाहूँगा तो हटेगा तो नहीं वो। तो गाइस सबसे पहले मेरा काम यह है कि मैं यहाँ पे कुछ भी लिखूँ वो एक स्टेट में हम ऐड करें एंड उस स्टेट के थ्रू मैं वन बाय वन यहाँ पे वो डेटा शो कराते रहूँ, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पे अगर मैं लिख रहा हूँ कुछ भी, उसको मुझे स्टेट में ऐड करना है, ये बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, ठीक है। तो सबसे पहले यूजर जो लिख रहा है, ठीक है, वो क्या लिखेगा मुझे यहाँ पे पता चलेगा। सो मैं लिखता हूँ वैल्यू एज इट इज़ छोड़ रहा हूँ एंड uh, यहाँ पे वी हैव ऑन चेंज, ये हमने ऑलरेडी देख चुका है कि react में we have this awesome event that is on change, user जो भी लिख रहा है, ठीक है। यहाँ पे मैं चल के एज इट इज़ छोड़ रहा हूँ फिलहाल के लिए, कंट्रोल एस सेव। अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे मैं चलता हूँ, अब यहाँ पे एक स्टेट मुझे क्रिएट करना है, ठीक है। सो कॉन्स्ट, आप uh, कुछ भी नाम लिख सकते हो। मैं यहाँ पे चलता हूँ, we have input data and same यहाँ पे चल के guys I need to write set input data, ठीक है, set input data perfect. And यहाँ पे मुझे लिखना पड़ेगा यूज स्टेट, ठीक है। एंड फिलहाल ये जो है इसको मैं एम्प्टी रख रहा हूँ एंड मुझे एरर ना आए तो इसलिए मैं यहाँ पे चलता हूँ, एक कॉमा दे के यूज स्टेट को इस तरीके से यहाँ पे ऐड कर देता हूँ, ठीक है। दिस इज इट. आप देख सकते हो कि मुझे इतना कुछ दिखाई दे रहा है, वैल्यू पे मुझे एरर दिखाई दे रहा है, बेसिकली वार्निंग। तो ये जो मेरा इनपुट डेटा होगा वो मैं यहाँ पे पास करना चाहूँगा। This is it simple. And ये जो मेरा ऑन चेंज है, जब भी यूज़र यहाँ पे कुछ भी लिख रहा है उसको मुझे वन बाय वन स्टोर करना है अपने स्टेट पे, ठीक है। एंड वो मुझे यहाँ पे स्टेट करना है, आई मीन सेव करना है, तो मैं बहुत इजीली कर सकता हूँ। देखो सेट इनपुट डेटा, यहाँ पे मैं चल रहा हूँ फैट एरो फंक्शन एंड यहाँ पे मैं इवेंट पास करूँगा, ठीक है। आप चाहो तो ई इवेंट कुछ भी लिख सकते हो, ठीक है। हमने ऑलरेडी ये JS इन वन वीडियो आप जरूर चेकआउट कीजिएगा, वहाँ पे मैंने बता चुका ऑलरेडी। इवेंट होता है, we have our set input data, यहाँ पे चलना है मुझे इवेंट डॉट, मुझे अब शायद इवेंट लिखना पड़ेगा, event dot target dot value, ठीक है, कंट्रोल एस सेव। इतना लिखने मात्रा से मैं आपको दिखाता हूँ कि मेरा सब कुछ परफेक्ट हो चुका है। मुझे इंस्पेक्ट पे चलना पड़ेगा यहाँ पे चल रहा हूँ मैं कंपोनेंट पे, ध्यान से देखो मेरा टू डू लिस्ट, ठीक है। आप देख सकते हो यहाँ पे we have our state and sorry not this one, इस वाले पे चलना पड़ेगा। यहाँ पे इंस्पेक्ट कर रहा हूँ, ठीक है। आप देख सकते हो कोई वार्निंग नहीं, कुछ एरर नहीं, सब कुछ परफेक्ट है। टू डू लिस्ट, अब द मोमेंट मैं यहाँ पे इस तरीके से मैंगो लिखता हूँ एंड बूम गाइस, आप देख सकते हो मुझे मैंगो आ चुका है। अब उसी तरीके से मैं प्लस पे क्लिक करूँगा तो कुछ होगा नहीं, लेकिन मैंगो हटा के अगर अब मैं लिख दूँ यहाँ पे ऑरेंज, तो आप देख सकते हो मैंगो हट गया लेकिन मुझे ऑरेंज आ रहा है। तो मुझे इस तरीके से हटाना नहीं है, मैंने इससे प्रीवियस जो लिखा था उसको भी मुझे स्टोर करना है, उसके बाद उसके बाद जो मैं लिखने जाऊँगा वो मुझे वहाँ पे ऐड करना है, कॉमा एप्पल जो भी मैं लिख रहा हूँ उस तरीके से, ठीक है। तो वो मैं बहुत ईजिली कर सकता हूँ। उसके लिए I need one more state variable, ठीक है। सो कॉन्स्ट में यहाँ पे चलता हूँ गाइस, मैं लिख देता हूँ मेरे आइटम्स, यहाँ पे जो भी आएंगे आइटम्स सेट, ये बेसिकली कैमल केस कन्वेंशन इन्होंने बताया, सेट आइटम्स सिंपल, ठीक है। एंड मैं यहाँ पे चल के गाइस यूज स्टेट इस तरीके से लिख रहा हूँ, सिंपल, कंट्रोल एस से ज़्यादा कुछ हाई फाई है नहीं। एंड फिलहाल के लिए मैं यहाँ पे एक एम्प्टी एरे पास कर दे रहा हूँ, डेट्स इट, ठीक है, एक एम्प्टी एरे। ऑलराइट, सब कुछ सही है, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। अब मेरे टू डू लिस्ट में दो दो स्टेट वेरिएबल बन चुके हैं, एक एम्प्टी एरे। अब मुझे वन बाय वन यहाँ पे इसको स्टोर करना है and believe me it's super duper easy, ठीक है। एंड वो मुझे स्टोर कब करना है, जब मैं प्लस वाला जो ये ऐड बटन है इस पर क्लिक करूँगा तब। मेरा ये जो प्लस बटन है, नॉट यहाँ पे, यहाँ पे देखिए मेरा ये जो प्लस बटन है, जब मैं इस पर करूँगा क्लिक, ठीक है, सो ऑन क्लिक मुझे एक फंक्शन को कॉल करना है and that is my add item, ठीक है। सो ऐड आइटम एंड इस तरीके से मत कर देना, ऑटोमेटिक को कॉल हो जाएगा, हमें ऑटोमेटिक कॉल नहीं करना है, बस सिंपली ऐड आइटम मैंने एक फंक्शन कॉल की, ठीक है। ठीक यूज स्टेट के नीचे मैं चलना चाहूँगा, मैं यहाँ पे इस तरीके से लिख देता हूँ ऐड दी आइटम्स फंक्शन, ठीक है। आप कुछ भी लिख सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है। And I know spelling wrong हो रही है बट इट डजेंट मैटर, मैं बस आप लोगों को दिखाना चाहता हूँ क्या हो रहा है, किस तरीके से हो रहा है, ठीक है। And this is it, alright, ठीक। इसके नीचे मुझे चलना है गाइस, ठीक है। यहाँ पे जब मैं चलता हूँ नाउ ये बहुत ही ज़्यादा सिंपल है कि अगर इनपुट डेटा अगर खाली होता है तो कुछ मत करो, सिंपल। अगर खाली है तो क्या ये हम क्या ऐड करेंगे, कुछ ऐड नहीं होगा। सो मैं यहाँ पे एक अलर्ट चिपका दूंगा एंड that is कि प्लीज फिल द डेटा, ठीक है। आप कुछ भी लिख सकते हो यहाँ पे सिंपल। एल्स अगर इनपुट डेटा में डेटा है, ऑब्वियसली डेटा होगा जब मैं इस पर क्लिक करूँगा, लाइक जब मैं मैंगो लिख रहा होता उस समय, ठीक है। तो उस समय गाइस मुझे क्या करना है, and it's super duper easy. अब मुझे इस जगह पे ऐड करना है आइटम्स में, ठीक है, एंड उसको मैं लूप चला दूंगा वहाँ पे। तो सेट आइटम्स, ठीक है, सिंपल इस तरीके से मुझे एक एरे चाहिए एंड यहाँ पे डॉट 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 ये जो मेरे आइटम्स होंगे, मेरा ये जो आइटम्स है बेसिकली ये मतलब डॉट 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 एक स्प्रेड ऑपरेटर है। इट मीन्स कि इससे प्रीवियस स्टेट में जो भी डेटा था वो इंक्लूड रखो, कॉमा मैंने दिया, उसके बाद अब जो भी मैं नया डेटा यहाँ पे फिल कर रहा हूँ वो यहाँ पे ऐड कर दो, सिंपल, ठीक है। तो यहाँ पे जो नया डेटा मैं ऐड कर रहा हूँ तो क्या ही होगा, वो यही तो होगा इनपुट डेटा, ठीक है। तो मैं इनपुट डेटा को पेस्ट कर दूंगा, दिस इज इट, मेरा काम हो गया। अब मैं आपको दिखाना चाहूँगा एक चीज़ एंड इसको मैं रिफ्रेश करना चाहूँगा एंड ये जो एप्पल आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है, उसको रहने दो, उससे भी हमें मतलब नहीं। लेकिन ध्यान से देखना, मैं अगर लिखता हूँ यहाँ पे इस तरीके से मैंगो, ठीक है, तो मुझे मैंगो दिखाई दे रहा है प्लस, देखो मैंगो ऐड हो गया एक स्टेट वेरिएबल में। ध्यान से देखना, इसको हटूंगा, आई मीन हटाऊंगा एंड मैं इस तरीके से लिख दूंगा ऑरेंज एंड मैं प्लस पे क्लिक कर दूंगा एंड बूम गाइस, यही मैं आपको दिखाना चाहता था। ध्यान से देखो मैंगो ऐड हो गया, ऑरेंज ऐड हो गया। अब मैं और ऐड करूंगा वो वन बाय वन यहाँ पे ऐड होता जाएगा। अब मुझे खाली ये जो स्टेट वेरिएबल है इसको मुझे लूप चला देना है एंड वो वन बाय वन यहाँ पे दिखाना है, ठीक है। वो मैं बहुत ईजिली कर सकता हूँ, ध्यान से देखना। ये जो मेरा आइटम्स है इसको मैं कॉपी करूँगा, ठीक है, कॉपी की मैंने, मैं ठीक ये जो मेरा पार्ट दिखाई दे रहा है सो दी आइटम्स, ठीक इसके नीचे मैं चलूँगा एंड ये जितना भी मेरा पोर्शन है इसको मैं लूप पे चलाने वाला हूँ। ध्यान से देखना, आइटम्स डॉट मैप मेथड, ठीक है, एंड नॉट माउ, <laughs> आपको यहाँ पे लिख देना है मैप। एंड नाउ ये जो मैप है गाइस हमने ऑलरेडी हज़ार बार देख चुका है, ये तो बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। एंड यहाँ पे चल के आई थिंक मुझे थोड़ा सा जूम कर देना पड़ेगा आप लोगों के लिए। चलो परफेक्ट, ठीक है। यहाँ पे मैं क्या लिख दूंगा गाइस, मेरा जो भी करंट एलिमेंट होगा, ठीक है, and I have my index number, this is it, ठीक। इसके नीचे मुझे यहाँ पे चलना है, I need to return something, ठीक है, एंड वो जो रिटर्न होगा आपको पता चल जाएगा इस तरीके से। एंड ये जो डीप दिख रहा है इसको मैं कम्प्लीटली कॉपी करूँगा एंड ठीक यहाँ पे पेस्ट कर दूंगा, दिस इज इट, इस तरीके से। नाउ ये जो एप्पल के बदले का इसमें लिख दूंगा यहाँ पे सिंपली मेरा ये जो भी करंट एलिमेंट है वो, ठीक है, वन बाय वन वो आता जाएगा। And I think this is it and boom guys, see आप देख सकते हो मैंगो एंड ऑरेंज मुझे आ चुका है। यहाँ से हटा के अगर आप मैं एप्पल लिख दूँ एंड प्लस पे क्लिक कर दूंगा तो एप्पल ऐड हो गया। तो कितनी ईजिली हमने टू डू लिस्ट क्रिएट कर लिया इतना तो भी। लेकिन एक वार्निंग मुझे दिखाई दे रहा है, each child in a list should have a unique key. मतलब अब क्या ही कर सकते हैं यूनिक की, इसलिए मैंने यहाँ पे इंडेक्स लिया है ताकि मेरा ये जितने भी डीप दिखाई दे रहे हैं उन सब पे एक यूनिक की होना ही चाहिए। सो की एट्रीब्यूट ले रहा हूँ एंड मैंने यहाँ पे इंडेक्स पास कर दी, अब वो गायब हो जाएगा, ठीक है। एक बार मैं रिफ्रेश करना चाहूँगा एंड वो गायब हो चुका है, परफेक्ट सब कुछ। एप्पल एंड प्लस करता हूँ, प्लस एक सेकेंड, जब भी मैं एप्पल लिख के प्लस पे क्लिक कर रहा हूँ वो एप्पल मुझे अभी भी वहाँ पे मिल रहा है, मुझे वो वहाँ पे नहीं चाहिए। ये बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, ठीक है। ये इस जगह पे ना तो मैं क्या कर देता हूँ, सेट इनपुट डेटा को लेता हूँ एंड यहाँ पे मैं जो भी डेटा चेंज करूँगा वो रिफ्लेक्ट हो जाएगा। हमने ऑलरेडी पढ़ा ही है what is use state hooks. And अब ध्यान से देखना है, मैं इसको रिफ्रेश करूँगा, डेटा सब उड़ने वाला है क्योंकि अभी तक हमने लोकल स्टोरेज इस पर इंप्लीमेंट नहीं किया है।
अभी करेंगे इसके बाद, ठीक है। सो एप्पल, ये देखो गाइस मैंने कुछ नहीं किया, एप्पल चला जा चुका है। मैं अब यहाँ पे वापस नया ऐड कर सकता हूँ मैंगो, एंड प्लस पे क्लिक करूँगा मैंगो, तो थाना है कितना ऑसम, ठीक है। इतना मेरा काम हो चुका है। अब मुझे डिलीट पे वर्क करना है एंड डिलीट मैं तभी कर सकूँगा जब ईच इंडिविजुअल एलिमेंट का मुझे आईडी मालूम होगा कि इसकी आईडी क्या है, ठीक है। सपोज मुझे मैंगो डिलीट करना है एंड मैं मैंगो पे क्लिक करता हूँ, मुझे बट अभी मैं कैसे करूँ, आई नीड समथिंग, मुझे एक यूनिक आइडेंटिफायर चाहिए रहेगा, ठीक है। तो उसके लिए वी हैव आईडी, ठीक है। तो मैं आपको एक न्यू ट्रिक बताता हूँ, इसको आप कैसे ऐड कर सकते थे, ध्यान से देखो। यहाँ पे गाइस मैं चलता हूँ कॉन्स्ट, ठीक है। मैं यहाँ पे एक न्यू ऑब्जेक्ट क्रिएट करूँगा एंड मैं इस तरीके से लिख देता हूँ my new input, my new items या माई न्यू इनपुट डेटा लिख देता हूँ, चलो ठीक है, इनपुट डेटा, ठीक है। All right, input data will be equal to object, जिसमें we have first our ID, because ये की वैल्यू पेयर के फॉर्मेट में वर्क करता है, राइट। सो मैं यहाँ पे चल के लिखना चाहूँगा न्यू डेट, हमने ऑलरेडी पढ़ा है कि कैसे डेट के साथ हम वर्क कर सकते हैं, न्यू डेट, ठीक है। डॉट आई थिंक मुझे यहाँ पे ये नहीं लगेगा क्योंकि ये हम ऑलरेडी js के ही पार्ट के साथ खेल रहे हैं ना। गेट टाइम, ठीक है, ऑल राइट, टू स्ट्रिंग मुझे कन्वर्ट करना पड़ेगा, परफेक्ट। एंड उसी तरीके से गाइस मुझे अब यहाँ पे एक नेम एट्रीब्यूट लेना है एंड उस नेम एट्रीब्यूट पे ये इनपुट डेटा मैं पास कर देना चाहूँगा। अब ये जो माई न्यू इनपुट डेटा इसको कॉपी करके यहाँ पे मैं पेस्ट कर देना चाहूँगा। दिस इज इट, मेरा काम कंप्लीट। अब ये जो माई इनपुट डेटा है, ठीक है, उसके अंदर मुझे ये नाम को यहाँ पे शो करवाना है इस जगह पे, ठीक है। तो वो मैं कैसे करूँगा, देखो मैं चलता हूँ माई इनपुट डेटा, मुझे लिखने की जरूरत नहीं है। आ, मेरा जो आइटम्स को जब मैं लूप चला रहा था, ठीक है, तो मेरा जो करंट एलिमेंट है, current element dot and then यहाँ पे मुझे नेम पास करना पड़ेगा इस तरीके से। कंट्रोल एस सेव करता हूँ। अब आप देखोगे मैं रिफ्रेश कराऊंगा, इसको गायब हो चुका है, ठीक है। यहाँ पे देखना, अगर मैं लिखता हूँ एप्पल एंड प्लस करता तो मुझे एप्पल आ गया, मैंगो लिखता हूँ तो मुझे, मुझे मैंगो आ गया। तो ये मेरा परफेक्टली वर्क कर रहा है, ठीक है, इतना ऑसम। बट अब एक बेस्ट ऑप्शन ये हो गया हमारे लिए, डैट इज़ कि मैं अगर यहाँ पे चलता हूँ, अब जहाँ पहले खाली एप्पल, मैंगो, ऑरेंज मुझे मिल रहा था, I have one more new ID associated with them and that is कि एक यूनिक आईडी मुझे मिल चुका है। एंड द बेस्ट पार्ट, ये जो यूनिक आईडी ये हमेशा डिफरेंट होगा क्योंकि टाइम तो आगे बढ़ेगा, टाइम कभी समय किसी के लिए रुकता नहीं है, वो हमेशा आगे बढ़ने वाला है। तो ये जो वैल्यू होगी ये ऑलवेज ग्रेटर ग्रेटर बनता ही जाएगा, ठीक है। तो आईडी मुझे मिल गई, यही तो मुझे चाहिए था। तो अब जब भी हम इस डिलीट बटन पे क्लिक करेंगे, ठीक है, सो, डिलीट बटन, डिलीट, यहाँ पे we have this delete button, ठीक है। तो ये जो मेरा डिलीट बटन है, ऑन क्लिक में चलूँगा यहाँ पे। सो, मुझे यहाँ पे एक आईडी पास करना होगा उसका, ठीक है। सो, मैं फैट एरो फंक्शन यूज़ करूँगा, एल्स गाइस वो ऑटोमेटिक लूप पे चला जाएगा जो हम नहीं चाहते। सो, मैं लिख देता हूँ डिलीट आइटम, ठीक है। एंड मुझे यहाँ पे मेरा जो भी करंट एलिमेंट होगा, ठीक है, डॉट उसकी जो आईडी होगी, दिस इज इट। अब मुझे ये इंडेक्स की नीड नहीं है यहाँ पे, ठीक है, क्योंकि अब मैं यहाँ पे डायरेक्टली इस तरीके से मेरा जो भी करंट एलिमेंट डॉट आईडी होगा उसको मैं हर एक को एक यूनिक आईडी यहाँ से डायरेक्टली प्रोवाइड कर दे रहा हूँ, दिस इज इट। तो ये जो डिलीट आइटम है इसको मैं कॉपी करूँगा, ठीक, इसके नीचे मैं चलना चाहूँगा यहाँ पे, ठीक है, मैं लिख देता हूँ हाउ मैं how to delete item section लिख देता हूँ मैं सिंपल, ठीक है, control S save and now const delete item. ये बहुत ही ज़्यादा सिंपल है गाइस, आप लोगों को मज़ा आ जाएगा। एंड यहाँ पे अब गाइस मैं आईडी पास कर रहा हूँ, दिस इज इट। एक काम करता हूँ, इंडेक्स पास कर देता हूँ, इंडेक्स नंबर। तो बेसिकली यूजर ने किसको क्लिक किया उसकी आईडी मैं यहाँ पे गेट कर रहा हूँ। So this is my argument and this is my parameter, ठीक है, यहाँ पे। और ठीक, इसके नीचे मैं चलना चाहूँगा एंड ये बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, बहुत ही ज़्यादा। देखो const updated item will be equal to मेरा ये जो भी आइटम्स होगा, ठीक है, उस पर मैं क्या करने वाला होगा, इसमें एक लूप चलाऊंगा with the help of filter method. Same वही है मैप की तरह ही है, लेकिन ये फिल्टर आउट कर देगा, ठीक है। तो फिल्टर के अंदर भी वही सेम चार आर्गूमेंट होंगे, आपका करंट एलिमेंट, आपका आईडी, किस एरे के साथ आप वर्क कर रहे हो, सो करंट एलएम, ठीक है। मुझे यहाँ पे अब गाइस उसकी नीड नहीं है, इंडेक्स आईडी किस किसी की भी नीड नहीं है। मैं सिंपली यहाँ पे चलना चाहूँगा एंड रिटर्न करना चाहूँगा मैं मेरा करंट एलिमेंट डॉट आईडी जो है वो अगर इस आईडी से मैच हो जाता है तो if it is triple equal to मेरा ये जो भी इंडेक्स मैंने पास कर दी, दिस इज इट, ठीक है। तो इसका मतलब ये कि अगर मेरा करंट एलिमेंट इस इंडेक्स से मैच हो जाता है, सिर्फ और सिर्फ वही एलिमेंट को हम रिटर्न करेंगे। लेकिन नहीं, मुझे जो आईडी मैच हो रहा है उसको रिटर्न नहीं करना है, उसको छोड़ के बाकी के सब रिटर्न करवाने। सो मैं यहाँ पे not equal to operator use कर रहा हूँ एंड आई थिंक मैं यहाँ पे डबल यूज़ नहीं कर सकता। परफेक्ट। अब यूज़र ने जिस पे भी क्लिक किया होगा उसकी आईडी मैंने गेट की यहाँ पे एंड मैंने लूप चला दिया। मेरे जितने भी आइटम्स थे उसमें मैंने ये चेक किया कि किसका आईडी हमारे यूज़र ने जिसको क्लिक की उसकी आईडी से मैच कर रहा है, एंड जिसका भी ये मैच हो गया उसको छोड़ के, सिर्फ और सिर्फ उसको छोड़ के बाकी सब वो रिटर्न कर देगा in the form of array. And जो भी in the form of array आपको मिलता है तो उसके लिए guys again we have our set item simple, ठीक है। एंड यहाँ पे गाइस अब ये जो मेरा अपडेटेड आइटम है उसको मैं पास कर दूंगा, अपडेटेड आइटम्स लिख देता हूँ, ठीक है। Control S save, this is it, मेरा काम हो गया। इसको मैं एक बार रिफ्रेश करना चाहूँगा, डिलीट का वर्क हो चुका है गाइस। सो एप्पल ठीक है। मैं यहाँ पे चलना चाहूँगा इस तरीके से मैंगो। अब ध्यान से देखना सब कुछ हो चुका है। द मोमेंट मैं ऑरेंज पे क्लिक करता हूँ, यहाँ पे भी आप देख लीजिएगा, ऑरेंज पे क्लिक करते ही and three two one and boom guys मेरा डिलीट हो गया। एप्पल पे डिलीट करूंगा एंड बूम गाइस, अब जो जीरो पे सिर्फ we have our mango and ये भी डिलीट हो जाएगा। सो दिस इज इट, कितनी ईजिली हमने ये जो डिलीट वाला पोर्शन था उसको भी कंप्लीट कर लिया। Now check list remove all, सबको रिमूव करना है, ठीक है। ये बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, आप देख सकते हो यहाँ पे। सो मैं यहाँ पे बटन पे चलूँगा ऑन क्लिक, बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। ऑन क्लिक में मुझे सबको रिमूव कर देना है। सो रिमूव ऑल, मैं डायरेक्टली ऐसे तो लिख नहीं सकता, ठीक है। एक काम मैं जरूर करना चाहूँगा, ये जो है डायरेक्टली रिमूव ऑल, कुछ नहीं करेंगे, हमें कुछ आईडी वाईडी पास नहीं करना है क्योंकि सब डिलीट कर देना है। सो रिमूव ऑल पे चलूँगा, so remove all the elements, आप कुछ भी लिख सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। कंट्रोल एस सेव करता हूँ, कॉन्स्ट स्पेलिंग आपको एकदम सही लिख देना है। ऑल राइट परफेक्ट, चलो ठीक है। देखिए मैं यहाँ पे चल रहा हूँ जब इस तरीके से, तो मुझे सब डिलीट कर देना है। एंड सब डिलीट करने का मतलब क्या होता है, ये जो सेट आइटम्स है इसको चिपकाओ यहाँ पे, ठीक है, एंड इसमें एक एम्प्टी एरे पास कर दो and that's it, this is it. इतना ही करना था और कुछ नहीं, क्योंकि हमने एक एम्प्टी एरे पास कर दिया इसको, इस वाले पोर्शन को, तो वो जो है अपडेटेड फंक्शन है हमारा, किसके लिए, for this state variable items. इसकी वैल्यू अगर टोटली हम एम्प्टी कर देते तो ऑटोमेटिक इसकी वैल्यू टोटली एम्प्टी हो जाएगी, एंड यही अगर एम्प्टी हो गया तो यहाँ पे तो कुछ दिखेगा ही नहीं ना। <laughs> बस यही फंडा है, ठीक है। अब मैं इसको रिफ्रेश करना चाहूँगा एक बार, तो मैं लिख देता हूँ एप्पल, एंड मैं ज़्यादा नहीं लिखूंगा, खाली एप्पल एंड देन मैंगो लिख के रिफ्रेश कर रहा हूँ, ठीक है। एंड द मोमेंट इस पर क्लिक करता हूँ, बूम गाइस, सब डिलीट हो गए। सो हमने अभी तक क्या क्या देख लिया, हमने एडिशन देख लिया, हमने डिलीट देख ली, हमने रिमूव ऑल देख लिया। Now we need to understand कि लोकल स्टोरेज कैसे वर्क कर रहा है, क्योंकि चाहे डेटा हम जितना भी ऐड करें, कल के दिन अगर हम गलती से इसको एक बार रिफ्रेश कर देते हैं डेटा गायब हो जाता है। मुझे वो मेरे लोकल स्टोरेज पे चाहिए, ठीक है। तो वो मैं बहुत ईजिली कर सकता हूँ, उसके लिए गाइस बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। तो फाइनली अब हमें इसमें useEffect Hook जो है उसको यूज़ करना है, ठीक है। अब ध्यान से देखना, मैं क्या चाहूँगा, जब जब मेरे आइटम्स, बेसिकली ये जो मेरा आइटम्स, इस पर हम डेटा के साथ यू नो डिलीट करवा रहे, हम उसको ऐड करवा रहे, तो जब जब मेरा ये जो आइटम वाला जो स्टेट वेरिएबल इसकी वैल्यू चेंज होगी, मैं चाहूँगा मेरा डेटा जो है लोकल स्टोरेज पे ऑटोमेटिक सेव कर दे। एंड ऑटोमेटिक जब भी बात आती है गाइस, उसके लिए हमारे पास एक ऑप्शन है, that is useEffect hooks in React, ठीक है। तो हमें वार्निंग ना दे इसलिए मैं पहले ही यहाँ पे यूज़ इफेक्ट लिख लेता हूँ, ठीक है। एकदम बॉटम पे मैं चलता हूँ, एडिंग लोकल स्टोरेज, आप कुछ भी लिख सकते हो यहाँ पे, ऐसा कुछ नहीं है। तो सिंपल इतना हो गया। सो मैं चलता हूँ यूज़ इफेक्ट, हमने ऑलरेडी यूज़ इफेक्ट भी देख लिया था, है कि नहीं। तो मैं यहाँ पे इनपुट को मैं हटाना चाहूँगा, यहाँ पे मैं गाइस लिखना चाहूँगा आइटम्स। जब भी मेरे आइटम्स की वैल्यू चेंज होगी तो ही वो वर्क करेगा, तो ही यूज़ इफेक्ट रन करेगा एंड लोकल आई मीन हमारा जो लोकल स्टोरेज है वहाँ पर हम डेटा ऐड करेंगे। So it's super duper is local storage dot, आपको खाली सेट आइटम लिख देना है, आइटम्स की भी नीड नहीं है, एंड दिस इज इट।
एंड uh, आपका ये जो लोकल स्टोरेज है ये वर्क करता है in the form of key value pair and इस पर हम सिर्फ स्ट्रिंग ही पास कर सकते हैं और कुछ नहीं, ठीक है। लेकिन मेरा ये जो इनपुट डेटा है वो हमें नहीं आइडिया क्या वो स्ट्रिंग है क्या वो एक एरे है, ठीक है। We want to make sure कि वो एक स्ट्रिंग ही हो। So we have this key and then we have this value. And मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि अगर मैं आप लोगों को यहाँ पे लेके चलता हूँ, मैं अगर आप लोगों को एप्लीकेशन पे लेके चलता हूँ, कम जूम कर देता हूँ, यहाँ पे लोकल स्टोरेज पे एकदम बॉटम पे अगर आपको दिखाऊँ तो बहुत क्लियरली देख सकते हो कि we have this key and then value. तो की एंड देन वैल्यू की फेयर में ये वर्क करता है, हमें की की वैल्यू देनी है, वैल्यू तो फिर <laughs> वो भी हमें ही देना है एक्चुअली, दोनों के दोनों। सो मैं यहाँ पे चलता हूँ, की का नाम गाइस आप कुछ भी लिख सकते हो, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ माई टू डू लिस्ट, ठीक है। हेयर हमें ये जो आइटम्स है उसको पास करना पड़ेगा, ठीक है। सो मैं आइटम्स पास कर देता हूँ। अब देखने वाली बात है कि जो मेरा आइटम्स है वो तो एक एरे है, लेकिन हमें यहाँ पे तो एक स्ट्रिंग पास करनी है, ठीक है। सो आप इस तरीके से you know square brackets sorry parenthesis के अंदर लिखना है and then we have one awesome method of JSON that is JSON dot stringify. This is it, मेरा काम हो गया। <laughs> अब मैं जो भी लिखूंगा मेरे लोकल स्टोरेज पे वो ऐड होने वाला है, ठीक है। मैं रिफ्रेश करूंगा, आप देख सकते हो my to do list already आ गया यहाँ पे, यही है ना my to do list. Zoom कर देता हूँ आप लोगों के लिए, ये देखो माई टू डू लिस्ट आ चुका है। मैं यहाँ पे लिख दूंगा एप्पल एंड बूम गाइस, ये देखो मेरे यहाँ पे एप्पल आ चुका है, ये देखो। उसी तरीके से मैं यहाँ पे चलूँगा मैंगो एंड देखो मुझे मैंगो भी आ चुका है। सो, हमने लोकल स्टोरेज पे डेटा ऐड कर दिया है, बट कल के दिन अगेन मैं रिफ्रेश करूंगा डेटा गायब हो जाएगा, वहाँ से भी गायब हो गया, ठीक है। तो सिर्फ मुझे डेटा गेट नहीं करना है, आई मीन सिर्फ डेटा को सेट नहीं करना, मुझे डेटा गेट भी करना है, मुझे डेटा वहाँ से चाहिए एंड यहाँ पे मैं उसको ऐड करना चाहूँगा, ठीक है। तो उसके लिए पता मैं क्या करूँगा, उसके लिए ये जो एम्प्टी एरे जो दिख रहा है यहाँ पे गाइस मैं एक फंक्शन कॉल करना चाहूँगा जहाँ पे गेट लोकल डेटा मैं इस तरीके से पास कर दे रहा हूँ एंड फंक्शन को कॉल कर रहा हूँ। मैं मैं टॉप पे चलना चाहूँगा। Now get the local storage data back, आप कुछ भी लिख सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। एंड कॉन्स्ट uh, इस तरीके से मैं चलता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ, ऑलराइट परफेक्ट। देखिए अब ये बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। कॉन्स्ट मैं यहाँ पे लिस्ट लिख देता हूँ लोकल स्टोरेज, और माय गॉड ये क्या ये क्या हो गया था, local storage dot get item, this is it. And यहाँ पे खाली आपको उस आ, मतलब जो उसकी की है वो हमें पास करना रहता है, मतलब वो मुझे चाहिए। तो की क्या था मेरा यहाँ पे माई टू डू लिस्ट ना, copy and then paste, this is it. अब बहुत ही ज़्यादा सिंपल है कि इफ़ अगर मेरा टू डू लिस्ट में डेटा अगर रहा होगा तो ही मुझे डेटा को पास करना है, वहाँ पे ऐड करना है, ठीक है। तो मैंने इफ़ लिस्ट तो लिख ली एंड मैं अब रिटर्न करना चाहूँगा मेरे इस लिस्ट को। अब अगेन ये जो लिस्ट है गाइस वो मुझे स्ट्रिंग के फॉर्मेट में मिल रहा होगा, लेकिन हमें तो चाहिए एक एरे, क्योंकि मैं डायरेक्टली उसको यहाँ पे स्टोर करने वाला हूँ ना। देखो ना, मेरा एज अ करेंट डेटा ही मैं इसको मानने वाला हूँ। तो again guys parenthesis and again we have very awesome method of JSON and that is JSON dot parse.
मुझे एरे के फॉर्मेट में ये मिल जाएगा। And else if there is nothing and अगर मुझे कुछ डेटा नहीं मिला तो रिटर्न मैं एम्प्टी एरे रख दूंगा। दिस इज इट। हमने लोकल स्टोरेज में डेटा को ऐड भी किया, वहाँ से डेटा हमने गेट भी किया एंड यहाँ पे मैंने सेट भी कर दिया, ठीक है। बस इतना ही करना था मुझे। यहाँ पे इसको मैं एक बार रिफ्रेश करना चाहूँगा, हालांकि करने की नीड नहीं रहती है। एप्पल लिख रहा हूँ, यहाँ पे चलता हूँ मैंगो प्लस, ठीक है। अभी ध्यान से देखो, अब मैं रिफ्रेश करूंगा एंड बूम गाइस, डेटा भी उधर ही है। मैं मैंगो डिलीट कर दूंगा लेकिन फिर से रिफ्रेश करूंगा, डेटा उधर ही है। तो मेरा ये लोकल स्टोरेज का वर्क कंप्लीट हो चुका है। ऑलराइट गाइस, अब हम फाइनली हमारा जो मेन है इसमें दैट इज एडिट बटन, उसको अब हम टैकल करेंगे, ठीक है। तो एडिट बटन को टैकल करने के लिए कुछ चीज़ें जो हमें समझना बहुत ज़रूरी है एंड दैट इज सबसे पहले कि अगर मेरे पास सपोज यहाँ पे एक और डेटा होता है इस तरीके से मैंगो, ठीक है, अगर मैं इस पर प्लस कर देता हूँ तो यूज़र ने मैंगो पे क्लिक किया या एप्पल पे क्लिक किया मुझे पता कैसे चलेगा। मुझे सबसे पहले तो उसकी आईडी गेट करनी कि यूज़र किस फील्ड के एलिमेंट को डिलीट करना चाहता है। सपोज एप्पल है, ठीक है। वंस अगर इस पर हम क्लिक करते तो आईडी हमने गेट कर ली, पहला स्टेप। दूसरा स्टेप ये होगा कि जब हमने गेट कर लिया तो वो जो एप्पल है मुझे यहाँ पे दिखाना है एंड इसकी जो वैल्यू उसको टॉगल करके इंस्टेड ऑफ प्लस मुझे वहाँ पे अपडेट वाला सिंबल दिखाना है। तो सबसे पहले गाइस मुझे एटलीस्ट ये दो चीज़ें दिखानी पड़ेगी। तो मैं यहाँ पे चलता हूँ, मैंने एडिट बटन तो ऑलरेडी क्रिएट कर ही चुका था। यहाँ पे ध्यान से देखो कि गाइस मैं इस पर क्लिक ऑन क्लिक, तो सिंपली गाइस यहाँ पे मैं क्या करूँगा, इस तरीके से हमारा again fat arrow function and then मैं जाऊँगा यहाँ पे एंड इस तरीके से लिख दूंगा एडिट आइटम, ठीक है। And let's go with camel case convention में चलते हैं इस तरीके से, दिस इज इट। अब यहाँ पे भी मुझे वही सेम मेरा जो करंट एलिमेंट डॉट आईडी, ठीक है। तो इस तरीके से मेरा ये काम कंप्लीट हो चुका है। अब ये जो एडिट आइटम है इसको मुझे यहाँ पे डिफाइन करना पड़ेगा, ठीक। इसके नीचे मैं चलता हूँ, डिलीट के ठीक ऊपर, ठीक है, ऐड आइटम्स के नीचे मैं चलता हूँ, सिंपली यहाँ पे मैं लिख देता हूँ एडिट द आइटम्स, ठीक है। आप कुछ भी लिख सकते हैं एंड अगेन स्पेलिंग जो रॉन्ग होता है उस पर आप बिल्कुल बिल्कुल भी ध्यान मत दो। ऑल राइट, यहाँ पे मैं चलते हैं const edit items fat arrow function again आपका इस तरीके से। एंड यहाँ पे गाइस मैं अगेन इंडेक्स पास करना चाहूँगा एज अ पैरामीटर, ठीक है। अब हमें क्या चाहिए कि गाइस एक सेकेंड आपको इसको एक बार रिफ्रेश कर देना, ठीक है। यहाँ पे जब भी मैं कुछ लिखता हूँ, सपोज मैंने लिखा एप्पल एंड प्लस पे जब मैं क्लिक करता तो हमें वो मिल जाता, ठीक है। लेकिन जब मैं एडिट पे क्लिक करूँगा, मैं किस पे क्लिक कर रहा हूँ उसका आईडी क्या है वो मुझे गेट करना है, वो मुझे फाइंड करना है out of multiple to do list के आइटम्स जो भी हमारे इसके अंदर। तो मैंने किसको क्लिक किया वो मुझे फाइंड आउट करना है एंड मैं बहुत ईजिली कर सकता हूँ because I already have the index number and मेरे पास वो आइटम्स है जिसके अंदर वो सारे डेटा है। तो मेरे पास मेरा आईडी है उस बंदे का, उस आइटम का जिसको मुझे गेट करना है out of all the items. तो कैसे फाइंड आउट करेंगे? फाइंड आउट करने के बहुत सारे ऑप्शन है। Again again JavaScript in one video का टॉप पे लिंक देखिए, उसमें आपको सब मिलेगा, ठीक है। तो बेसिकली अब हम जावास्क्रिप्ट में फाइंड मेथड है उसको यूज़ करेंगे यहाँ पे, ठीक है। सो मैं सिंपली लिख देता हूँ तो इस, इस तरीके से C O N S T const मैं लिख देता हूँ guys item underscore to do underscore edited लिख देता हूँ मैं, ठीक है, एडिटेड, चलो ठीक है। Will be equal to guys देखो आइटम्स डॉट Same we have our find method, ठीक है गाइस, ये भी सेम वही है ऑलमोस्ट फिल्टर मैप मेथड की तरह, जहाँ पे we have our current element, you know index, सब कुछ होगा यहाँ पे भी। So let's go with current element इस तरीके से, ठीक है। बाकी मुझे ज़्यादा कुछ नहीं चाहिए क्योंकि इसके अंदर सब कुछ है। अब मुझे क्या रिटर्न करना है guys, I need to return मेरा ये जो करंट एलिमेंट है डॉट उसमें जो आईडी है, ठीक है, क्या वो मैच करता है, आई I mean mean, वो मुझे मैच करवाना है इस इंडेक्स आईडी से। दिस इज इट। तो मैंने बहुत ही सिंपल एक क्वेरी फायर कर दी, डेट इज़ कि मैंने मेरे आइटम्स के अंदर जो भी है फाइंड आउट किया एंड उसकी आईडी इस आईडी से मैच करानी चाहिए, ठीक है। तो ऑब्वियसली वो मैच हो जाएगा एंड अगर वो मैच हो जाता तो मुझे अब एक ऐसा स्टेट वेरिएबल चाहिए जिसमें मैं उस आईडी को पास कर सकूँ, ठीक है। सो मैं टॉप पे चलना चाहूँगा, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ कॉन्स्ट एडिट आइटम, ठीक है। मैं इस तरीके से इज एडिट आइटम एंड यहाँ पे अब मुझे सेट इज एडिट आइटम मैं लिख दे रहा हूँ यहाँ पे इस तरीके से will be equal to use state, ठीक है। And all right perfect, this is it, as it is रख रहा हूँ फिलहाल, इसको मैं एम्प्टी रख दे रहा हूँ। अब ये जो मेरा, अ, सेट इज एडिट आइटम है इसको मैं लेके यहाँ पे चलना चाहूँगा एंड यहाँ पे वो जो आईडी है उसको मैं पास करना चाहूँगा, this is it. And instead of ID मैं गाइस डायरेक्टली चाहूँ तो ये इंडेक्स भी पास कर सकता हूँ यहाँ पे, सिंपल, ठीक है। एंड मैं यहाँ पे एक और चीज़ करना चाहूँगा, डेट इज़ कि, अ, मेरा ये जो डेटा है, जो भी मुझे मिला आईडी के थ्रू, मुझे जो भी डेटा मिला मुझे उसके नाम को यहाँ पे ऐड करवाना है। मतलब अगर मैं इस पर प्लस करता हूँ, जैसे देखो यहाँ पे अगर मैं एप्पल लिखता हूँ, ठीक है, एंड अगर इस पर मैं क्लिक करता हूँ तो वो एप्पल यहाँ पे आ जाता है, यहाँ पे जो भी है वो डेटा वापस उस जगह पे आ जाता है, ठीक है। तो वो मैं बहुत ईजिली कर सकता हूँ कि ये जो मेरा सेट इनपुट डेटा है, सेट इनपुट डेटा को मैं कॉपी करना चाहूँगा, ठीक है, यहाँ पे मैं चलना चाहूँगा एंड इसके बदले जो भी मेरा यहाँ पे डेटा मुझे मिला, ठीक है, जो भी मुझे डेटा मिला उस डेटा डॉट नेम ना, क्योंकि मुझे नाम तो है उसके पास, तो इस तरीके से गाइस मेरा ये काम हो गया, ठीक है। लेकिन मुझे यहाँ पे उसको टॉगल भी करवाना है, ठीक है। इस जगह पे आप देख सकते हो आइकन चेंज हो जाता है, ठीक है। तो उसके लिए अगेन मैं यहाँ पे चलना चाहूँगा एंड मैं यहाँ पे एक और स्टेट वेरिएबल लिखने वाला हूँ, ठीक है। एंड आप देख सकते हो स्पेलिंग रॉन्ग, एंड यहाँ पे गाइस मैं लिख देता हूँ टॉगल बटन, ठीक है, टॉगल बटन एंड सेट, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ toggle and then again button will be equal to use state, ठीक है, इस यूज स्टेट एंड यहाँ पे जो मैं करंट वैल्यू फॉल्स लिखने वाला हूँ इस तरीके से, दिस इज इट, ठीक है। तो अब टोटली हम एक कंडीशनल रेंडरिंग यूज़ करेंगे, बेसिकली टर्नरी ऑपरेटर, जहाँ पे टॉगल बटन के बेसिस पे हम दिखाएंगे कि हाँ भाई मुझे एडिट का बटन चाहिए या प्लस मतलब ऐड वाला आइटम का जो बटन है वो मुझे लगेगा, ठीक है। सो टॉगल बटन के वैल्यू को सेट करने के लिए मैं यहाँ पे चलना चाहूँगा। जब हम एडिट बटन पे क्लिक कर देते हैं तो मैं इसकी वैल्यू ट्रू करना चाहूँगा यहाँ पे, दिस इज इट. चलो ठीक है, अब ध्यान से देखो, अब जब इसकी वैल्यू टॉगल बटन की वैल्यू ट्रू कब होगी, जब मैं एडिट बटन पे क्लिक कर दूंगा, क्योंकि तभी मैं इसको ट्रू रख रहा हूँ, ठीक है। एंड अगर उसकी वैल्यू ट्रू है मतलब मैं एडिट करना चाहता हूँ, एंड अगर मैं एडिट करना चाहता हूँ मतलब मुझे इसकी वैल्यू को टॉगल करना पड़ेगा, बटन चेंज करना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पे चलूँगा, ये मेरा शो आइटम्स है, ठीक है, शो आइटम से तो लेना देना नहीं इस जगह पे, ये जो ऐड आइटम जो आपको दिख रहा है यहाँ पे गाइस देखो, टर्नरी ऑपरेटर, टॉगल बटन अगर ट्रू होता है, ठीक है, हमने टर्नरी ऑपरेटर देख लिया, अगर नहीं देखा था तो ये इस तरीके से हम बहुत ईजिली कर सकते हैं ये। एंड अगर वो फॉल्स होता है वापस चिपकाऊंगा, लेकिन अब ये वाली यहाँ से मैं हटा दूंगा, ठीक है। देखो टॉगल बटन अगर ट्रू हो रहा मतलब मैं एडिट कर रहा हूँ, ठीक है। एंड अगर मुझे एडिट करना है मतलब मुझे ये वाला आइकन यहाँ पे यूज़ करना पड़ेगा, copy and then paste, this is it, मेरा काम हो गया। And this is it guys, मेरा काम यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। मैं इस तरीके से यहाँ पे जाऊँगा, ये है मेरा एग्जैक्टली, ठीक है, ध्यान से देखो। अब अगर इस पर मैं क्लिक करता हूँ, बूम गाइस, एप्पल मुझे मिल रहा है, मैंगो पे मैं क्लिक करता हूँ मुझे मैंगो मिल रहा है एंड ये एडिट हो जा रहा है। अब ध्यान से देखो, द मोमेंट इस पर मैं क्लिक करता हूँ मैंगो ऐड हो जा रहा है, सब कुछ एकदम परफेक्ट है। बट एक प्रॉब्लम है वो ये कि गाइस जब मैं सपोज ध्यान से देखो एप्पल पे जब मैं क्लिक करता हूँ एप्पल मुझे मिलता है, ये चेंज हो जाता है आइकन, ठीक है। अब मैं यहाँ पे टेस्ट लिख दे रहा हूँ या अपडेट, लेकिन अब अगेन इस पे मैं अगर क्लिक करता हूँ एंड गाइस आप देख सकते हो कि उसको अपडेट करने के बदले उसने एज अ न्यू एलिमेंट वो ऐड कर दिया। मुझे वो नहीं चाहिए, मैं चाहता हूँ कि एप्पल है तो एप्पल के बदले ये जो भी मैंने लिखा वो ऐड हो जाए, ठीक है। तो अब मैं वो कैसे कर सकता हूँ, देखो गाइस उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, हम जब आइटम को ऐड कर रहे थे, ठीक है, उस समय हमने कुछ कंडीशन चेक की थी एंड वो कंडीशन सिर्फ एक ही था कि इनपुट डेटा एम्प्टी होना नहीं चाहिए। अब ठीक इसी के नीचे मैं चलूँगा, एक और डेटा मैं यहाँ पे चिपकाऊंगा। ध्यान से देखो गाइस, एल्स इफ, अब यहाँ पे और कंडीशन यूज होने वाला है, डेट इज कि इनपुट डेटा खाली नहीं होना चाहिए, इनपुट डेटा में कुछ ना कुछ होना चाहिए। एंड अब हमारा ये जो टॉगल बटन है अगर ये ट्रू है, ठीक है, ऑब्वियसली ट्रू है क्योंकि हम जब उस पर क्लिक करते हैं तो उसकी वैल्यू ट्रू हो जाती है। एंड अगर ये ट्रू होता है तो उस समय मुझे क्या करना है, ये जो डेटा है सिर्फ और सिर्फ एप्पल पे अगर मैं क्लिक करता हूँ एंड यहाँ पे अब मैं कुछ भी लिखूंगा तो वो एप्पल पे ही चेंज हो, बाकी को कुछ ना चेंज करे। तो अगेन मुझे यहाँ पे फाइंड आउट करना पड़ेगा कि मैं किसके आईडी के डेटा का जो डॉट नेम वाली जो प्रॉपर्टी है उसको चेंज करना चाह रहा हूँ। तो डेट्स वाई मैंने यहाँ पे लिख दिया इनपुट डेटा अगर है एंड टॉगल बटन अगर ट्रू है, एंड ये ट्रू तभी होता है जब हम इस पे एडिट पे क्लिक करते। सो उस समय के लिए मैंने अलग ही यहाँ पे कोड में मैं लिखना चाहूँगा एंड डेट इज अगेन जो भी मैं सेट आइटम्स में लिखूंगा वो आइटम्स पे रिफ्लेक्ट होगा जो कि हम यहाँ पे दिखा रहे थे, है कि नहीं। यहाँ पे गाइस अगेन मेरा पैरेंथेसिस, अब ध्यान से देखो मेरा ये जो आइटम्स है, सॉरी ये इस जो मेरा आइटम्स है डॉट, वहाँ पे मैं मैप मेथड चलाने वाला हूँ, ठीक है, पैट एरो फंक्शन इसके अंदर ही। अब मैं यहाँ पे सबसे पहले तो वो आईडी को मैच करना चाहूँगा कि किस आईडी से ये मैच हो रहा है, ठीक है, किस एलिमेंट के आईडी से मैच हो रहा है। सो मैं चलता हूँ करंट एलिमेंट, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। एंड अब यहाँ पे एक चीज़ ध्यान दो कि इफ़ मेरा ये जो करंट एलिमेंट के अंदर जो आईडी है अगर वो मैच हो जाता है मेरे इससे, ये जो इस एडिट आइटम है, क्योंकि इसको मैंने आईडी पास की ना, यहाँ पे देखो ना मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे इंडेक्स नंबर पास कर दे रहा हूँ सेट इज एडिट आइटम में, उसको मैंने इसके थ्रू गेट की एंड यहाँ पे दोनों को चेक करवा रहा हूँ मैं, क्या ये आईडी इस आईडी से मैच करता है, मतलब यूज़र ने जिस पे भी क्लिक किया होगा यहाँ पे उसको अपडेट करने के लिए, क्या वो हमारे मैप मेथड के अंदर आइटम्स के अंदर वो प्रेजेंट है, वो आईडी वाला वेरिएबल जो भी है, अगर वो प्रेजेंट है तो मैं रिटर्न करना चाहूँगा। देखो गाइस रिटर्न बहुत ईजिली कर सकता हूँ, curly braces dot dot dot, जो भी मेरे करंट एलिमेंट में जो भी प्रीवियस डेटा है सो है, मुझे उनको कुछ नहीं करना है, नहीं छेड़ना है, लेकिन जिससे ये आईडी मैच हो गया उसकी जो नेम वाली जो प्रॉपर्टी है मुझे उसको चेंज करके अपडेट करना होगा मेरा ये जो भी इनपुट डेटा वाला नाम है, क्योंकि मैं यहाँ पे कुछ भी लिखता हूँ, ठीक है, मैंने कुछ भी लिखा वो मेरा एक इनपुट डेटा है एंड वो इस पर रिफ्लेक्ट हो जाना चाहिए। फिलहाल ये प्रीवियस वाला मैंने आपको दिखा इसलिए ये ऑन द स्पॉट हो गया यहाँ पे, बट वो यहाँ पे नहीं होगा, यहाँ पे वो एक न्यू ऐड, देखो कैसा भी तो एरर आएगा, लेकिन वो इस तरीके से ऐड हो जाना चाहिए, ठीक है। एंड जब भी आप इस तरीके से करते हो कुछ ना कुछ रिटर्न करना जरूरी है। अगर इफ मैच नहीं होता है तो रिटर्न जो आपका करंट एलिमेंट है एज इट इज चिपका दो, आ, इस तरीके से आपको जो आपका करंट एलिमेंट है चिपका दो। अब उसी के साथ अगर मैं यहाँ पे चलूँगा, देखो अब इस पर मैं क्लिक कर रहा हूँ एप्पल पे एंड मैं यहाँ पे डन फाइनली लिख देता हूँ एंड क्लिक करता हूँ and boom guys see now apple done finally, मेरा काम हो चुका है। लेकिन अभी भी ये देखो गाइस आइकन अभी भी वही है एंड यहाँ पे जो मैंने लिखा वो अभी भी उधर ही पड़ा हुआ है, ठीक है, वो सब मुझे नीचे, तो इन तीनों को मैं कॉपी करूँगा, ठीक है, कॉपी करूँगा, ठीक इस जगह पे आना चाहूँगा, करंट एलिमेंट ये आपको जो दिखता है इस तरीके से, ठीक है, सॉरी सेट आइटम्स, ठीक, उसके नीचे आपको चलना है। यहाँ पे देखो ये जो भी सेट इनपुट डेटा है आपका, ठीक है, इसको आपको अब कर देना है नल, ठीक है, इसको हटा दो, एम्प्टी कर दी। And then set is एडिस, ये जो पोर्शन होगा इंडेक्स नंबर उसको भी नल कर दो, या तो आप चाहो तो एम्प्टी छोड़ सकते हो, आप चाहो तो एम्प्टी छोड़ सकते हो। एंड एक काम करते हैं, इसको गाइस एक एम्प्टी एरे ही रहने देते हैं। एंड लास्ट का ये जो वैल्यू होगा इसको अगेन मैं कर दूंगा फॉल्स, ताकि नेक्स्ट टाइम जब मैं ऐड पे क्लिक करूँ तो वो इस वाले एल्स पोर्शन पे आके अपना काम कर दे। कंट्रोल एस सेव करना चाहूँगा, एक बार मैं रिफ्रेश करना चाहूँगा, लेट्स गो विथ मैंगो, पहले तो इसको डिलीट कर देता हूँ, इसको डिलीट। अभी मैंगो पे क्लिक करता हूँ, मैंगो टेस्ट अगेन लिख रहा हूँ एंड इस पर मैं क्लिक करता हूँ एंड बूम गाइस सी मेरा टेस्ट अगेन आ गया। ये जो डेटा था डिलीट, यहाँ पे वो आइकन चेंज हो गया एंड चेक लिस्ट में सब कुछ डिलीट। मैं वापस आपको सब कुछ करके दिखाना चाहूँगा एंड मैं यहाँ पे ले चल के एंड गाइस हमारा काम हो चुका है, इतना ही हमें इसमें करना था खाली। लेकिन आपने देखा गाइस बहुत कुछ था इसमें, हमने बहुत कुछ समझा, हमें पता चला कि कैसे हम इस पर वर्क कर सकते हैं। देखो कितने सारे स्टेट वेरिएबल लिए हमने, यूज इफेक्ट देखा, ठीक है। मैं यहाँ पे एप्पल लिख देता हूँ, यहाँ पे मैं चल के मैंगो लिख देता हूँ एंड then मैं लिख देता हूँ ऑरेंज, ठीक है। तो सबसे पहले ये सभी डेटा यहाँ पे आ चुका है। अभी फिलहाल ये नल है, ये फॉल्स है, बट द मोमेंट मैं मैंगो पे क्लिक करूँगा, हमने क्या करना है, इसकी वैल्यू को सेट करनी, इसको एक आईडी देना है इस वाले स्टेट वेरिएबल को, इसकी वैल्यू ट्रू हो जाएगी, ठीक है। ध्यान से देखो एंड बूम गाइस सी, अब इसकी वैल्यू ट्रू हो गई, इस पर हमें एक आईडी मिल चुका है, स्टेट पे पता चल चुका है कि मैं मैंगो को एडिट करना चाहता था, मैंगो एडिटेड मैं यहाँ पे लिख देता हूँ इस तरीके से, ठीक है। अब देख सकते हो मैंगो एडिटेड, ये हमारा वो इनपुट डेटा है, इस पर क्लिक करते हैं बूम गाइस, वापस ये फॉल्स, ये नल, ये डेटा एम्प्टी हो गया। यही सेम तीन चीज़ तो मैंने यहाँ पे की है ना। सो, कैसा लगा गाइस, एंड चेक लिस्ट पे क्लिक करूंगा तो सब डिलीट हो जाएगा। So this is it guys, हमारा एक और प्रोजेक्ट कंप्लीट हो चुका है। अब हमारा फाइनल प्रोजेक्ट बाकी है, that is your weather app. लेकिन आपको ये प्रोजेक्ट कैसा लगा नीचे कमेंट करके जरूर बताना गाइस, एंड I hope आपको बहुत कुछ नया सीखने मिला होगा इस प्रोजेक्ट के थ्रू। ऑलराइट गाइस, अब हम हमारे फाइनल प्रोजेक्ट में आ चुके हैं React JS in one video का, ठीक है। आप देख सकते हो बहुत ही ज़्यादा ऑसम दिखाई दे रहा है। एंड द बेस्ट पार्ट, दुनिया में किसी भी कोने का आप सिटी या स्टेट का नाम या कंट्री का नाम अगर आप यहाँ पे सर्च करोगे तो गाइस उसका सारा डेटा आ जाएगा। एंड द बेस्ट पार्ट है कि इसका जो एपीआई है गाइस वो इतना ऊपर नीचे, मतलब ऑब्जेक्ट के अंदर एरे, एरे के अंदर ऑब्जेक्ट, वो इतना उथल पुथल है, उसको मैं आपको बताऊंगा एकदम प्रॉपर तरीके से आप कैसे कर सकते हो, ठीक है। तो बाय डिफॉल्ट हमें पूना मिलता है। देखो मैं वापस इसको रिफ्रेश करा तो बाय डिफॉल्ट आपको पूना, क्योंकि मैं पुणे में रहता हूँ तो आपको मैं बताऊंगा कि बाय डिफॉल्ट आप अपने एरिया का नाम कैसे रख सकते हो। एंड वंस देन आपको लगे नहीं मुझे पूना नहीं, मुझे दिल्ली के बारे में जानना है, ठीक है, तो आपको दिल्ली लिखना है एंड देन सर्च वेट कर देना एंड बूम गाइस, आप देख सकते हो हमारा ये जो आइकन था you know कि दिल्ली में क्या हो रहा है अभी, लाइक वहाँ का वेदर कैसा है, ठीक है। तो आप देख सकते हो वहाँ पे फिलहाल हेज है दिल्ली इंडिया में, ऑब्वियसली इतना डिग्री टेम्परेचर है। सनसेट कब होगा, सात बज के सत्रह मिनट में। आप देख सकते हो ह्यूमिडिटी कितनी, वहाँ का प्रेशर कितना है, एंड देन विंड की जो स्पीड है वो कितनी है, कौन सा करंट टाइम अभी यहाँ पे आप देख सकते हो कि आई मीन आपके सिस्टम का टाइम है। अब ये टोटली डिपेंड करता है कि अगर आप फॉरेन में रहते हो तो वो वहाँ का टाइम देगा। तो गाइस इस तरीके से गाइस आपका वर्क करेगा। सिर्फ दिल्ली क्यों अगर आप लिखते हो लाइक टोक्यो, ठीक है, जापान अगर हम देखते हैं तो आप देख सकते हो गाइस जापान में क्लाउडी है तो आइकन अगेन चेंज, जितना डिग्री टेम्परेचर हो रहा है, ह्यूमिडिटी प्रेशर आप देख सकते हो। टाइमिंग हमने अपना ही रखा है। अब जापान का टाइमिंग ला सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन वो एपीआई सपोर्ट करना चाहिए। अब एपीआई में वो है ही नहीं, हमारे उस एपीआई में वो है ही नहीं, ठीक है। लेकिन फिर भी ये जो हम एपीआई वर्क करने वाले गाइस ये रियल वर्ल्ड एपीआई है, आप देख सकते हो ओपन वेदर, ठीक है। ये बहुत ही ज़्यादा औसम है। मैं आपको बताऊंगा कि आप इस पे कैसे वर्क कर सकते हो। यहाँ पे आप देख सकते हो एपीआई डॉक्स, एंड यहाँ पे जब आप जाओगे तो आपको खाली अपना एपीआई की एंड देन जो भी आपका you know तरीका है, लाइक आप सिटी के थ्रू सर्च करना चाहते हो कि स्टेट के थ्रू करना चाहते हो कि मतलब it's totally up to us, लेकिन हम सिटी का जो नाम है उसके थ्रू करेंगे। एंड सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट यहाँ पे होता है गाइस हमारे लिए एपीआई की, ठीक है। तो वो जो एपीआई की है गाइस आप कैसे क्रिएट कर सकते हो मैं अब भी आपको बता दूं, ठीक है। आपको एटलीस्ट पता चल गया हमारा फाइनल प्रोजेक्ट बहुत ही ज़्यादा औसम होने वाला है, क्योंकि हम रियल वर्ल्ड एपीआई के साथ वर्क करने वाले हैं यहाँ पे, ठीक है।
सो गाइस अब हम बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप देख सकते हो गाइस हमें क्या करना है, सबसे पहले इस वेबसाइट पे विजिट करना, open weather map dot org, ठीक है। यहाँ पे सिंपली विजिट करना। आप देख सकते हो विनोद आपको दिखाई दे रहा है क्योंकि मैंने ऑलरेडी इस पर रजिस्ट्रेशन कर चुका, आपको भी रजिस्ट्रेशन करना। अगेन मुझे इन्होंने कुछ स्पॉन्सर किया नहीं, मैं तो बस बता रहा हूँ ये एपीआई यहीं से मिलता है एंड आपको लॉगिन करना जरूरी है ताकि आपको एपीआई मिले, ठीक है। तो गाइस सिंपली आपको अगेन इस पर क्लिक करना है, विनोद आपको जो आपका नाम दिखाई देगा वहाँ पे राइट क्लिक लेफ्ट क्लिक कुछ भी क्लिक आप कर दो एंड यहाँ पे माई एपीआई कीज दिखाई दे रहा है। तो इस पर जब आप क्लिक करोगे तो गाइस यहाँ पे आपको अपना खुद का चाहे तो आप जनरेट कर सकते हो, ठीक है। मैं यहाँ पे चल के गाइस कुछ भी लिख सकता हूँ, लाइक मैं लिख देता हूँ react एपीआई, ठीक है। मैंने क्या लिखा, react एपीआई एंड मैं जनरेट पे क्लिक करूंगा। दी मोमेंट मैंने क्लिक की, देखो गाइस मेरा react एपीआई एक न्यू एपीआई क्रिएट हो गया, ठीक है। इसको मैं कॉपी करूंगा, इतना ज़्यादा सिंपल है, ठीक है। हमने यहाँ पे कॉपी कर ली। देन गाइस आप आइए प्राइसिंग पे, ठीक है। प्राइसिंग पे आइए, आपको पता चलेगा कि लाइक यहाँ पे मतलब ऑप्शंस बहुत है and we have this free option and हम फ्री वाला यूज़ करेंगे तो गेट एपीआई की, इस पर मैंने अगेन क्लिक कर दिया। आप बता रहा है कि you are already sign in, obviously हम साइन इन हो चुके हैं। देन गाइस आपको सिंपली एपीआई पे क्लिक कर देना है। वंस अगेन जब आप एपीआई पे क्लिक करोगे तो करंट वेदर डेटा, ठीक है, आप देख सकते हो यहाँ पे सब आपको मिलेगा, ठीक है। हमें करंट वेदर डेटा से मतलब है एंड यहाँ पे आपको सिंपली एपीआई डॉक्स पे क्लिक कर देना है। दी मोमेंट आप इस करंट वेदर डेटा के एपीआई डॉक्स पे क्लिक करते हो, now you have multiple options कि आपको इस एपीआई को किस तरीके से यूज़ करना है, ठीक है। आप देख सकते हो बाई सिटी नेम, यहाँ पे बाई सिटी का आईडी देके मतलब भरे पड़े बाई जिप कोड, सब कुछ आपके पास ऑप्शन है। एंड हम ये जो बाई सिटी नेम है इस ऑप्शन को गेट करना चाहेंगे। ये देखो इसको मैंने की कॉपी, ठीक है। मैं यहाँ पे चलना चाहूँगा, ये जो एपीआई की आपको मिलता है इसको कॉपी करना है, ठीक है। इसको जूम कर देता हूँ आप लोगों के लिए। एपीआई की यहाँ पे आपको पेस्ट कर देना है एंड यहाँ पे city name let's go with Pune, इस तरीके से, ठीक है। मैंने पुणे लिख दिया, मुझे वो <laughs> मुझे पुणे लिखना था, इसको मैंने कॉपी की, ठीक है। एंड अब यहाँ पे चल के मैं पेस्ट कर दूंगा एंड बूम गाइस, आप देख सकते हो कि मुझे ये नहीं मिल रहा है, बता रहा है इनवैलिड एपीआई की। ऑल राइट, एपीआई की तो एकदम सही है, इनवैलिड कैसे हो सकता है ये, ठीक है। मैं यहाँ पे चलता हूँ वापस गाइस, अगर आपको बता रहा हूँ मैं भी हो सकता है जस्ट मैंने अभी रजिस्ट्रेशन किया तो मुझे ये थोड़ा समय ले रहा है, ठीक है। तो एक काम करता हूँ, मैंने ऑलरेडी जो क्रिएट कर चुका हूँ उसको मैं कॉपी करूँगा, यहाँ पे चल के मैं पेस्ट कर दूंगा एंड now let's see, इसको कॉपी करता हूँ, यहाँ पे चलता हूँ, पेस्ट करता हूँ एंड बूम गाइस मुझे मेरा डेटा आ चुका। आप देख सकते हो, मैं यही आपको बताना चाह रहा था कि देखो ये जो एपीआई है कितना कॉम्प्लिकेटेड है। आई मीन इतना ज़्यादा भी नहीं है बट है एटलीस्ट। वेदर के अंदर एक एरे है, उसके बाद एक ऑब्जेक्ट है, ठीक है। यहाँ पे ये बेस स्टेशन अलग है, देन मेन के अंदर we have this temperature, wind के अंदर वी हैव स्पीड, ठीक है। आप देख सकते हो सिस्टम के अंदर कंट्री हमारे पास है, सनसेट सनराइज कब होगा, नेम कौन से सिटी का है। तो ये सभी डेटा को आप गेट कैसे करोगे मुझे बताओ।
आप समझ रहे हो मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, मतलब डेटा को गेट कैसे करोगे यहाँ, लाइक वेदर के अंदर एरे, एरे के अंदर ऑब्जेक्ट एंड देन मुझे क्लाउड्स मिल रहा है, फिर बाहर जाके मुझे मेन के अंदर जाके टेम्परेचर की जरूरत है। तो आप इसको एक एपीआई कॉल से इसका डेटा गेट कैसे करोगे भाई, आप समझ रहे हो? तो वो आपको इस वीडियो में पता चलने वाला है एंड डेट्स वाई ये हमारा फाइनल project है, आपको बहुत मजा आने वाला है, ठीक है। तो अभी इन सबको मैं हटा देता हूँ गाइस, आपको पता चल गया कैसे ये वर्क हो रहा है। एपीआई हमारे पास है एंड हम यहाँ पे एक फॉन्ट यूज़ करने वाले हैं, that is weather icon fonts, ठीक है। सो गाइस अब हम बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ऑलराइट गाइस, तो आप देख सकते हो कि मैं अपने वीएस कोड एडिटर पे आ चुका हूँ। यहाँ पे सिंपली मुझे कंपोनेंट पे चलना है, एक न्यू फोल्डर क्रिएट करना है एंड इसका नाम होगा गाइस वेदर, ठीक है। सिंपली मैं <laughs> वेदर रख दे रहा हूँ, डेट्स इट। एंड यहाँ पे चल के एक न्यू फाइल क्रिएट करता हूँ मैं, यहाँ पे लिख देता हूँ temp dot J S, basically temperature कहने की कोशिश कर रहा हूँ मैं, ठीक है। एंड यहीं पर ही गाइस मैं न्यू फाइल स्टाइल, क्योंकि मुझे style dot C S S लगने वाला है, डेट्स इट, ठीक है। Style dot C S S के अंदर मेरे पास ऑलरेडी कोड है, तो मैं एक काम करता हूँ, इसके अंदर पहले तो ये जो मेरा डेटा है इसको मैं एज इट इज कमेंट करके रख देता हूँ। And guys style dot C S S जो ये पोर्शन है मेरे पास सी एस एस ऑलरेडी पड़ा हुआ है। एंड गाइस इसको मैंने इस तरीके से कर दी पेस्ट, दिस इज इट। तो गाइस आप देख सकते हो सी एस एस का कोड मैंने पेस्ट कर दिया है। एंड हमारा ये जो आइकन है वेदर आइकन, मैंने आपको ऑलरेडी बताया जो यूज़ होने वाला है उसको, उसका जो सीडीएन लिंक है वो भी मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया, दिस इज इट, ठीक है। कंट्रोल एस एफ, डोंट वरी, मैं इसका कोड बिल्कुल फ्री में, कोई चार्ज नहीं, कुछ नहीं, आप जरूर चेकआउट कीजिएगा। ऑलराइट गाइस, अब हम बिना किसी देरी के इसका सबसे पहले तो ये जो यूजर इंटरफेस आपको जो दिखाई दे रहा है इसको हम क्रिएट करते हैं, ठीक है। And it's super duper easy. So react arrow function component with export, this is it. And हमारा फाइनल project है, तो I really hope guys you are totally excited, जितना मैं एक्साइटेड हूँ, ठीक है। मतलब मज़ा आ जाएगा ये वीडियो देखने के बाद तो, क्योंकि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट मैं आपको फिर से बता रहा हूँ, यहाँ पे जो डिफरेंट डिफरेंट जो फील्ड्स है, जो प्रॉपर्टी है ऑब्जेक्ट का, उसको गेट करने में बहुत मजा आने वाला है। न्यू ट्रिक, क्योंकि मुझे बहुत समय लग गया था उसमें, ठीक है। बातें तो बहुत कर दी हमने। अब मैं यहाँ पे चलता हूँ सिंपली रिटर्न। तो गाइस सबसे पहले हमें क्या चाहिए, ठीक है, सबसे पहले वी नीड दिस आइकन, ये जो सर्च आइकन आपको दिखाई दे रहा है, तो ठीक मैं यहाँ पे चलना चाहूँगा गाइस, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ एक डिव, ठीक है। इसको एक क्लास नेम दूंगा जो कि होगा, कुछ भी दे सकते हो, ऐसा कुछ नहीं वैसे तो, रैप ऑल राइट ऑसम, मुझे ऑटोमेटिक सजेशन आ रहा है यहाँ पे। एंड देन मैं एक और डिव लेना चाहूँगा, एक क्लास नेम देना चाहूँगा इसका, एंड जहाँ पे मैं इसको ऑल राइट यहाँ पे ये बेसिकली इस तरीके से, एंड इसका नाम होगा सर्च, ठीक है। कंट्रोल एस सेव करना चाहूँगा। एंड हाँ एक चीज़ है कि अभी मुझे इसको रन भी तो करना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे चलता हूँ, आप देख सकते हो react 2021, मैं एक बार डी आई आर करके देखना चाहूँगा, सी डी मैं चलना चाहूँगा, हमारा ये जो कंप्लीट react है उसमें C L S D I R perfect, यहाँ पे again complete C L S D I R, ठीक है। चलो परफेक्ट, यही है जिसको हम रन करना चाहते हैं, सो यान स्टार्ट, ठीक है। ऑलरेडी अब हमारा रन हो रहा होगा। हाँ लेकिन एक चीज़ ये पूछेगा कि कौन से पोर्ट पे रन करना है, क्योंकि ऑलरेडी एक तो रन कर ही रहा है जो मेरा प्रीवियस वर्जन है, I mean not previous version, यही तो मुझे आपको करके दिखाना है ना, तो उसको भी मैंने रन कर रखा है एक अलग ही सर्वर पे। तो बता रहा है 3000 पे तो ऑलरेडी है, ठीक है, हाँ भाई दूसरे में कर दो आप, चलो ठीक है, वो 3001 पे रन होना चालू हो जाएगा, ठीक है।
चलो परफेक्ट, इसको मैं हटा देता हूँ यहाँ से। अभी मुझे क्या करना है, ठीक इसके नीचे मुझे चलना है एंड मैं एक चीज़ करना चाहूँगा, यहाँ पे ऑलरेडी मेरा जो सी एस एस है उसको इंपोर्ट कर लेता हूँ, ठीक है। So import dot forward slash style dot C S S, इतना मेरा काम हो गया। अब ये जो सर्च है, ठीक इसके नीचे मुझे चलना है एंड यहाँ पे I need my input field, ठीक है। तो वो टेक्स्ट रहेगा, आप चाहो तो कुछ भी लिख सकते हो, एल्स आप यहाँ पे लिख दो वी हैव you know जब एच टी एम एल फाइव आया तो we have one more new value type का, that is your search. Search के बाद गाइस आप यहाँ पे प्लेस होल्डर लिख दीजिए, डॉट डॉट डॉट, आप कुछ भी लिख सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है। ऑटो फोकस में रखना चाहूँगा यहाँ पे एज इट इज़, ठीक है। ऑटो फोकस के बाद गाइस इसको एक आईडी देनी चाहूँगा and that is your search. आप दो ना दो चलता है, it's totally up to you कि आपको यहाँ पे किस तरीके से करना है इसको। इसको एक क्लास नेम देना चाहूँगा and that is your search term, ठीक है। कंट्रोल एस सेव करता हूँ एंड मैं यहाँ पे ऑल राइट, ये देखो अभी हमें ये दिखाई दे रहा है हमारा प्रीवियस जो हमने कंप्लीट किया था, लेकिन मुझे उसमें अब ये वाला आइकन दिखाना है, ठीक है। सो ये जो टेम्प आपको दिखता है, तो मैं पहले इसका जो फर्स्ट लेटर उसको कैपिटल करूँगा, पास्कल कन्वेंशन, इसको मैं कॉपी करूँगा, ऐप डॉट js पे जाऊँगा, यहाँ पे मैं चल के इंपोर्ट, ठीक है, मुझे इंपोर्ट करना पड़ेगा टेम्प फ्रॉम कहाँ से, फ्रॉम डॉट फॉरवर्ड स्लैश मेरा कंपोनेंट्स फॉरवर्ड स्लैश मेरा वेदर फॉरवर्ड स्लैश मेरा टेम्प, परफेक्ट। इसको मैं कमेंट कर दूंगा एंड ये जो मेरा टेम्प है, ठीक है, इसको कॉपी करूंगा एंड यहाँ पे चिपका दूंगा। So three two one and boom guys, आप देख सकते हो मुझे सर्च का ये जो आ, इस तरीके से सर्च दिखाई दे रहा है एटलीस्ट मुझे, ठीक है। इसकी मुझे कोई नीड नहीं है, मैं यहाँ पे चलूँगा तो आप देख सकते हो मैं जेन मोड मोड पे आ गया हूँ, बहुत ऑसम, ठीक है। ठीक, ये जो पोर्शन आपको दिखता है इसके नीचे मुझे चलना है एंड मुझे अब यहाँ पे बटन की नीड है, ठीक है। सो इस बटन में भी कुछ क्लासेस है जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, लाइक वी हैव बस सर्च बटन जो कि होगा simply button. Control S save करता तो एटलीस्ट वो इतना दिखाई दे रहा है। अब मुझे यहाँ पे कुछ ना कुछ तो लिखना पड़ेगा जो मुझे वहाँ पे दिखाई दे। तो मैं गाइस इस तरीके से एक second S E A R C H इस तरीके से सर्च लिख देता हूँ एंड यहाँ पे फिर भी कुछ क्लासेस है जो हमें अभी एक काम करते हैं, इसको एज इट इज़ रखता हूँ एंड दिस इज इट. मेरा ये जो ऑप्शन है वो मुझे दिखाई दे रहा है एंड बहुत क्यूट सा ये दिखाई दे रहा है एंड मेरा इसका काम कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। तो ये जो मेरा डीप था ये मेरा कंप्लीट हो गया, ठीक। इसके नीचे मैं चलना चाहूँगा एंड ठीक इसके नीचे ही गाइस अब मुझे ये जो कुछ भी आपको दिखाई दे रहा है इसको मुझे क्रिएट करना है। ऑलराइट ऑसम, ठीक है। मैं यहाँ पे चलता हूँ सिंपली गाइस, सबसे पहले आई नीड, आप चाहो तो डीप लिख सकते थे, आप चाहो तो uh, कुछ भी लिख सकते हो। लेट्स गो विथ आर्टिकल, ठीक है। सो मैंने यहाँ पे आर्टिकल ऑलरेडी लिख रखा था जब मैं इसको डिज़ाइन कर रहा था। सो आर्टिकल ही चलते हैं, इसको एक क्लास नेम मैं देना चाहूँगा and that is your visit. Control S save and let से कुछ होता है इतना लिखने से। ऑल राइट गाइस ऑसम, आप देख सकते हो मुझे जो बॉक्स शैडो एटलीस्ट वो दिखाई दे रहा है, ठीक। इसके नीचे मैं चलना चाहूँगा गाइस, यहाँ पे मैं चल के इसका जो एक क्लास होगा that is your weather icon, ठीक है। सो मैं चलता हूँ यहाँ पे, we have this weather icon, awesome, चलो ठीक है। एंड नाउ यहाँ पे गाइस मेरा ये जो आई टैग है, मैं आई टैग पे चलना चाहूँगा, इसको एक क्लास देना चाहूँगा, क्लास नेम। एंड अब बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि वेदर आइकन पे मैं चलूँगा, मुझे कौन सा आइकन बाय डिफॉल्ट चाहिए, I need a sunny one, ठीक है। हाँ, ये वाला जो पोर्शन है, ठीक है, इसको कॉपी करूँगा ध्यान से देखो गाइस, मुझे लिखना पड़ेगा डब्ल्यू आई। बेसिकली अब मुझे यहाँ पे डबल कोट्स लिखना है and then W I and then इस तरीके से मुझे लिख देना है। इतना लिखने मात्र से अगर मैं आपको दिखाऊं तो गाइस वो कुछ आपको इस तरीके से दिखाई दे रहा है, परफेक्ट, ठीक है। इतना मेरा काम हो चुका है। ठीक, ये जो डिव आपको दिखता है उसके नीचे मुझे आना है। इस डिव के नीचे मुझे आके एक और क्लास नेम मुझे यहाँ पे, ऑल राइट, इसको मैं हटाता हूँ। बेसिकली यहाँ पे आके मुझे यहाँ पे लिखना होगा वेदर का मेरा इन्फो। अब मेरा जो वेदर का इन्फो है गाइस वो हमें दिखाई देगा यहाँ पे, ठीक है। तो बेसिकली तो सिंपल आपका एच टी एम एल है, जिसको आप चाहो कुछ भी लिख सकते थे। यहाँ पे गाइस मैं लिख देता हूँ टेम्परेचर, ठीक है, जो भी मेरा टेम्परेचर होगा। एंड यहाँ पे स्पैन टैग फिलहाल के लिए गाइस मैं खुद से 25.5 और डिग्री सेल्सियस में लिखना चाहूँगा यहाँ पे डॉलर। एंड आई थिंक यहाँ पे guys we don't have this dollar, हमें एम परसेंट यूज़ करना पड़ेगा आई थिंक गाइस, ठीक है। And I think this is it. Control S save करता हूँ, परफेक्ट। देखो मुझे इस तरीके से दिखाई दे रहा है, कितना कूल है ना ये। तो मेरा ये जो डिव है गाइस इसका काम कंप्लीट, ठीक है। ठीक, इसके नीचे मैं चलूँगा, एक और डिव लूँगा यहाँ पे class name and this time it will be my description class name. And यहाँ पे guys we have weather conditions, ठीक है। सो स्पेलिंग एकदम सही लिखना, वेदर कंडीशन, परफेक्ट। देखिए क्या होता है, देखते इतना लिखने मात्र से अभी आपको इतना कुछ पता चल नहीं रहा है, लेकिन वेदर कंडीशन के ठीक नीचे मैं चलूँगा एंड वेदर का मूड कैसा है, लाइक क्लाउडी है कि आ, ये, आ, मतलब जो भी हो, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ इस तरीके से सनी, ठीक है। कंट्रोल एस सेव कर देता हूँ। ठीक, सनी के नीचे मैं चलना चाहूँगा, I mean not delete and पे चल के ठीक उसके नीचे मैं चलना चाहूँगा एंड मुझे एक और डिव यहाँ पे देना है। एंड नाउ अब मुझे बताना है कि वो किस प्लेस पे है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे चल के इस तरीके से प्लेस दे देता हूँ सिंपल, ऑल राइट परफेक्ट, ठीक है। मैंने यहाँ पे प्लेस जगह नाम दे दी है एंड यहाँ पे दो चीज़ें मुझे देनी है, लाइक फिलहाल के लिए मैं लिख देता हूँ इस तरीके से पूना एंड यहाँ पे मैं लिख देता हूँ इस तरीके से इंडिया, ठीक है। कंट्रोल एस सेव करता हूँ एंड बूम गाइस, अब आप देख सकते हो एटलीस्ट मुझे इतना दिखाई दे रहा है जो कि कुछ ऐसा दिखना चाहिए था। ऑल राइट गाइस, अब यहाँ पे मुझे चलना है, ठीक है। इस जगह पे क्लास नेम देना चाहूँगा and that will be my guys date, perfect, ठीक है। इस ये जो डेट मैंने दी गाइस, ठीक, इसके नीचे मैं यहाँ पे चलना चाहूँगा एंड मैं यहाँ पे डायरेक्टली जावास्क्रिप्ट का कोड तो लिख सकता हूँ, आपको मालूम ही है। सो मैं लिख देता हूँ न्यू डेट, ठीक है। बेसिकली मैं क्या कर रहा हूँ, मुझे डेट चाहिए, डॉट टू लोकल स्ट्रिंग होगा यहाँ पे, लोकल स्ट्रिंग। आप चाहो तो आ, कुछ भी लिख सकते हो, लाइक अगर आपको सिर्फ टाइम का चाहिए होता तो आप टाइम लिख सकते थे। एंड दिस इज इट. इतना लिखने मात्र से गाइस आप देख सकते हो मुझे यहाँ पे कितना औसम दिखाई दे रहा है, ठीक है। मेरा ये भी पार्ट कंप्लीट हो गया, मेरा ये पार्ट कंप्लीट हो चुका है। अब ठीक इसके नीचे मुझे चलना है। अब यहाँ पे जो कुछ भी डेटा हमें मिलना चाहिए था वो अब हमें मिलेगा, ठीक है। ठीक, इसके नीचे मैं चलता हूँ, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ our four divided section, four, all right perfect, ठीक है। आपको याद है ना फोर कॉलम सेक्शन क्या है गाइस, ये जो आपको दिखाई दे रहा है ये आपका फोर कॉलम सेक्शन है, ठीक है। तो गाइस यहाँ पे हमें चलना है, सबसे पहले क्लास नेम दे देता हूँ इसको एंड that is your extra, ठीक है। एक्स्ट्रा टेम्परेचर का हमारा जो भी इंफॉर्मेशन है वो यहाँ पे आने वाला है, ठीक है। अभी मुझे क्या करना गाइस, देखो इतना ऑटोमेटिक हो गया ये। यहाँ पे ये जो पोर्शन है एक लेफ्ट साइड को दूसरे राइट साइड को, तो मुझे ग्रिड यूज़ करना, वो सब ऑलरेडी सी एस एस का पार्ट उसको रहने दीजिए। लेकिन मैं दिखाना चाहता हूँ कि इसका एक अलग कोड है, इन दोनों का अलग कोड है, इसका एक अलग कोड है, इन दोनों का अलग कोड है, तो वो कुछ इस तरीके से वहाँ पे गेम हो रहा है, ठीक है। अब आप बहुत ध्यान से देखते रहना मैं गाइस यहाँ पे क्या करता हूँ, मैं यहाँ पे चलता हूँ, नॉट यहाँ पे, ऑल राइट, ठीक है, इस जगह पे क्लास नेम चलता हूँ, ठीक है। यहाँ पे मैं इसको दे देता हूँ टेम्परेचर मीन मैक्स इन्फॉर्मेशन जो भी है वहाँ पे टेम्परेचर इन्फो मीन मैक्स, चलो ठीक है। एंड ठीक यहाँ पे एक क्लास नेम इसको मैं दूंगा and that is two sided section, ठीक है। टू साइडेड सेक्शन किस लिए, क्योंकि गाइस यहाँ पे मैंने बताया ना एक इसके लिए एक इसके लिए, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। Two sided section and basically H T M L का पार्ट है, इस पर आप चाहो तो आप अपना खुद का कुछ भी यूज़ कर सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है। सो मैं यहाँ पे पैराग्राफ लिख देता हूँ एंड उस पैराग्राफ पे guys I have this anchor tag, ठीक है, क्लास नेम दे रहा हूँ मैं, यहाँ पे चलता हूँ and again W I W I कुछ भी लिख दो गाइस आप यहाँ पे, and we have our sunset, ठीक है। तो इसको मैं कर देता हूँ इस तरीके से, all right, and I think everything is perfect. मैं यहाँ पे चलना चाहूँगा, ऑल राइट गाइस आप देख सकते हो मुझे सनसेट दिखाई दे रहा है, ठीक। ये जो पैराग्राफ जहाँ ख़त्म हुआ, ठीक है, ठीक उसी के नीचे मैं चलूँगा, वापस मैंने एक पैराग्राफ लिया एंड उस पैराग्राफ को मैं यहाँ पे चल के गाइस मैं लिखना चाहूँगा एक्स्ट्रा इन्फो लेफ्ट साइड, ठीक है। आप आई थिंक यहाँ पे we have already that part also. And यहाँ पे गाइस मैं बाय डिफॉल्ट अभी फिलहाल के लिए मैं इस तरीके से लिख के मुझे एक बी आर टैग यूज़ करना पड़ेगा एंड मैं यहाँ पे इस तरीके से गाइस लिख दूंगा सनसेट, ठीक, कंट्रोल एस सेव करता हूँ एंड बूम गाइस आप देख सकते हो मुझे इतना ऑटोमेटिक आ चुका है। अभी इसे कोई मुझे कॉपी एंड पेस्ट और मुझे उसको खेलना है, ठीक है। टू साइडेड, ये देखो ये जो दिख रहा है आपको टू साइड वाला जो पार्ट है इसको कॉपी करो, यहाँ पे चल के पेस्ट कर दो, दिस इज इट. अब यहाँ पे सेम चीज़ आ गया है। अब इंस्टेड ऑफ ये जो सनसेट आपको दिखाई दे रहा है गाइस, यहाँ पे मुझे कुछ और पार्ट ऐड करना होगा एंड मुझे यहाँ पे आई थिंक रेन ऐड करना होगा, तो मुझे यहाँ पे बारिश दिखाई देगी, ठीक है। एंड यहाँ पे इंस्टेड ऑफ सनसेट मुझे यहाँ पे गाइस सॉरी नॉट रेन, वहाँ पे गाइस मुझे चाहिए ह्यूमिडिटी, ठीक है। जो भी होगा गाइस हम यहाँ पे ह्यूमिडिटी देखेंगे, सो ह्यूमिडिटी। तो इतना हो जाने के बाद गाइस वापस ये जो पार्ट है, ठीक है, यहाँ पे जो आपको दिखता है यहाँ पे ये जो टेम्प लिखा डिव, ठीक, इसके नीचे मुझे आना है। मैं यहाँ पे चलना चाहूँगा इस तरीके से एंड यहाँ पे क्लास नेम देना चाहूँगा एंड अब मैं यहाँ पे लिखूँगा वेदर एक्स्ट्रा इन्फो, ठीक है। एंड ठीक उसी के नीचे चल के ये जो टू साइडेड दिखता है आपको, कॉपी करूँगा यहाँ पे मैं इस जगह पे, ठीक है, paste and then paste, control S save करता हूँ मैं। ऑल राइट, आई थिंक मैंने कहीं तो कुछ गड़बड़ कर दिया गाइस, आप देख सकते हो, like we have this weather extra info. All right, all right guys, मैं हटाना चाहूँगा वापस सब कुछ, क्योंकि मुझे ये जो टू साइडेड दिखाई दे रहा है आपको, ये टू साइडेड, इसको कम्प्लीटली कॉपी करना है अच्छे तरीके से।
आप देख सकते हो कॉपी हो चुकी है, पेस्ट नीचे and then paste, this is it. तो आप देख सकते हो मेरा सब कुछ हो चुका है। मेरा जो यूजर इंटरफेस था वो मेरा पार्ट कंप्लीट हो चुका। मुझे फिर भी ऐसा कहीं ना कहीं लग रहा है लाइक हमारा जो ये फॉन्ट है उतने अच्छे तरीके से नहीं दिखाई दे रहा जैसा ये दिखना चाहिए था यहाँ पे, ठीक है। कोई बात नहीं, उस फॉन्ट को भी हम टैकल कर लेंगे, उसका कोई बड़ी बात नहीं हमारे लिए। ऑलराइट गाइस, तो आप देख सकते हो कि मैंने यहाँ पे प्रेशर एंड इसका जो आइकन है चेंज कर दिया एंड लास्ट वाले का मैंने speed and then strong wind मैंने जो आइकन है वो चेंज कर दी। तो अब एटलीस्ट जैसा हमें यहाँ पे दिखना चाहिए था वो मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे जो भी डेटा हमें मिल रहा है वो मैं चाहूँगा कि मुझे वो एपीआई के थ्रू मिले। आई I mean mean, हमारे एपीआई में जो भी डेटा है, जो रियल टाइम डेटा है, वो मुझे यहाँ पे दिखाई दे, ना कि मेरा हार्ड कोडेड हो, ठीक है। तो सबसे पहला काम अब हमारा क्या होता है, हमारा सबसे पहले काम है कि react के थ्रू मैं रियल वर्ल्ड ये जो एपीआई है, रियल एपीआई, इसको मैं कॉल कैसे करूँ, रेस्ट एपीआई को कॉल कैसे हम कर सकते हैं, ठीक है। देयर आर मल्टीपल वेज। मैं आपको सबसे simplest and easiest and effective तरीका बताना चाहूँगा। देखिए ये जो कुछ भी हो गया सो इसको रहने दीजिए, ठीक है। मैं टॉप पे चलना चाहूँगा इस जगह पे। ऑलराइट परफेक्ट। देखो सबसे पहला काम होगा मेरा क्या गाइस, मैं यहाँ पे चलता हूँ एंड ये जो डेटा है मुझे ऑन द स्पॉट चाहिए, खुद से चाहिए, राइट। एंड दूसरा ट्रिक ये कि जब मैं सर्च बटन पे क्लिक करूँ तब भी मुझे वो चाहिए। तो उसके लिए गाइस मैं क्या करूँगा, हमारा ये जो बटन है यहाँ पे मुझे एक इवेंट फायर करना पड़ेगा, दैट इज ऑन क्लिक, ठीक है। एंड मैं यहाँ पे लिख दूंगा गाइस इस तरीके से गेट वेदर, ठीक है। आप कुछ भी लिख सकते हो, वेदर इन्फो, चलो ठीक है, कंट्रोल एस सेव कर देता हूँ। एंड सबसे इंपॉर्टेंट हमारे लिए ये है कि यूज़र जब भी यहाँ पे भी कुछ लिख रहा है वो यूज़र क्या टाइप कर रहा है उसका डेटा भी मुझे चाहिए। एंड हमने प्रीवियस वीडियो में समझ लिया था जब हमने यू नो हमारा टू डू लिस्ट की थी, बहुत ज़्यादा सिंपल है। डेट्स वाई मैंने आपको पहले वो करके दिखा आपको वैल्यू हर इनपुट फील्ड की वी हैव आवर वैल्यू, ठीक है। एंड यहाँ पे we have our on change and this is it. अब ये जो वैल्यू है एंड देन ये जो मेरा अनचेंज है, इसके लिए मुझे कोई ना कोई एक स्टेट वेरिएबल लगेगा, है कि नहीं। तो वो जो मेरा स्टेट वेरिएबल लगेगा इसमें यहाँ पे चलता हूँ कॉन्स्ट, ऑल राइट, मैं यहाँ पे चलना चाहूँगा कॉन्स्ट, मेरा स्टेट वेरिएबल का नाम होगा गाइस सिंपली सर्च वैल्यू। तो S C A R search value इस तरीके से लिख देता हूँ, come you know set, and again आपको यहाँ पे अच्छे से लिखना है search value, all right perfect, चलो ठीक है, कंट्रोल एस सेव एंड यहाँ पे मुझे इसको लिखना पड़ेगा स्टेट, चलो ठीक है। इतना मेरा पार्ट कंप्लीट हो चुका है। एंड बाय डिफॉल्ट अब मैंने आपको कहा था, याद है मेरा बाय डिफॉल्ट पुणे आता है, मैं यहाँ पे पुणे लिख दूंगा। तो गाइस आपको अपना सिटी का नाम या स्टेट का नाम जो भी यहाँ पे आप चिपका दीजिएगा, ठीक है। दिस इज इट. अब ये जो पोर्शन है मैं डायरेक्टली इस, आ, जो यूज स्टेट हुक है यूज़ नहीं कर सकता, आई नीड टू इस तरीके से इंपोर्ट इसको भी, ठीक है, यूज स्टेट, चलो ठीक है। ये जो सर्च वैल्यू है कॉपी करूँगा, यहाँ पे पेस्ट कर दूंगा एंड यहाँ पे मैं चाहता हूँ कि यूज़र जो भी लिखे वो मेरे सर्च वैल्यू जो मेरा स्टेट वेरिएबल है वहाँ पे वो ऐड होता जाए ऑटोमेटिक, ठीक है। तो वो मैं कैसे करूँगा, देखो गाइस अगेन मुझे यहाँ पे फैट एरो फंक्शन लगेगा, ठीक है। एंड मैं यहाँ पे इवेंट पास करना चाहूँगा एंड यहाँ पे गाइस यही है मेरा set search value will have the value of event dot target dot value, this is it, चलो ठीक है। तो यूज़र क्या लिख रहा है वो हमने गेट कर ली, स्टोर भी कर दिया मैंने इस पर, हमने इस पर एक इवेंट भी फायर कर दिया दैट इज ऑन क्लिक पे गेट वेदर इन्फो, ठीक है। तो ये जो मेरा गेट वेदर इन्फो है अब मुझे इसके साथ खेलना है यहाँ पे, तो इट्स सुपर डुपर ईजी।
Const get weather info will be equal to fat arrow function, this is it, ठीक है। एंड मैं चाहूँगा कि बाय डिफ़ॉल्ट ये जो uh, आप कह सकते हो हमारा ये जो वेदर इन्फो ये जो फंक्शन है ये बाय डिफ़ॉल्ट कॉल हो, क्योंकि फर्स्ट टाइम सिर्फ और सिर्फ फर्स्ट टाइम के लिए, ठीक है। मैं चाहूँगा जब मैं इसको पेज रिफ्रेश करूँ तो बाय डिफ़ॉल्ट मुझे पुणे मिल रहा है, मैं सर्च बटन को क्लिक नहीं कर रहा हूँ। फर्स्ट टाइम जब मैं पेज को रिफ्रेश करता हूँ तो मैं सर्च बटन को क्लिक नहीं करता हूँ, बाय डिफ़ॉल्ट मुझे डेटा दिखता है। एंड आप देख सकते हो गाइस यहाँ पे बारिश हो रहा है पुणे में अभी। ऑलराइट, एंड हमने एक कमी इसमें देखी एंड that is कि गाइस अभी तक मैंने जितना भी सर्च किया कभी रेन आया ही नहीं था ऑप्शन में, <laughs> ठीक है। तो अब हम इस वीडियो में क्या करेंगे कि ये जो रेन के बदले आपको जो दिखाई दे रहा है उसका हम आइकन चेंज कर देंगे, वो इस वीडियो में करेंगे, ठीक है। ऑलराइट, आपको बिल्कुल टेंशन नहीं लेना, लेकिन अभी ये चलो इस तरीके से मुझे पुणे मिल रहा है, तो वो जो मुझे by default on the spot मिल रहा है, पेज रिफ्रेश होती आप चाहते हो कि कोई फंक्शन कॉल हो जाए तो वो हम कर सकते हैं with the help of useEffect hook. Clean up function को मैं हटा रहा हूँ, यहाँ पे मैं इसको हटा रहा हूँ। तो मैंने सिर्फ और सिर्फ एक एम्प्टी एरे पास कर दी। इट मीन्स कि अब मैं सिर्फ और सिर्फ जब पेज को करूँ refresh for the very first time तो ही मेरा ये जो यूज इफेक्ट के अंदर जो भी मैं चाहता हूँ वो रन हो, एल्स ना हो। एंड मैं चाहता हूँ कि for the very first time मैं चाहता हूँ मेरा ये जो फंक्शन है वो कॉल हो जाए। दिस इज इट, मेरा ये काम कंप्लीट हो गया, ठीक है। ऑलराइट, मुझे यहाँ पे चलना है। अब मुझे यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, I mean it's super duper easy. सबसे पहले तो मुझे इस फंक्शन को एसिंक फंक्शन क्रिएट करवाना पड़ेगा, ए इस तरीके से, परफेक्ट। चलो ठीक है, यहाँ पे मैं चलता हूँ, मैंने एसिंक अवेट यूज़ करेंगे एंड जब आप यूज़ कर रहे हो तो we need some try and catch block also. तो इस तरीके से ट्राई एंड कैच मैंने यहाँ पे रख दी एंड यहाँ पे मैं guys simply cancel I mean console dot log ये जो भी एरर होगा मैं यहाँ पे चिपका दूंगा, ठीक है। तो गाइस सिंपली इसके अंदर मैं चलता हूँ, let U R L will be equal to मेरा जो यू आर एल है, ये जो भी मेरा यू आर एल होगा, I think all right perfect. चलो ठीक है, इसको मैं कॉपी करूँगा यहाँ पे इस तरीके से मैंने कर दी पेस्ट, ठीक है। अब बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि ये जो पुणे तो मैं खुद से लिख रहा हूँ ना, मुझे थोड़ी खुद से लिखना है, यूज़र ने जो यहाँ पे लिखा होगा वो मुझे यहाँ पे चाहिए इन प्लेस ऑफ सिटी। तो हम क्या करेंगे, ये जो मेरा पोर्शन है इसमें गाइस हम ऑब्जेक्ट लिटरल्स या टेम्पलेट स्ट्रिंग भी आप कह सकते हो, टेम्पलेट लिटरल्स। तो बेसिकली यहाँ पे चल के मैं इस तरीके से डॉलर, ये हमारा जो एक्मा स्क्रिप्ट 2015 है ई एस सिक्स, वहाँ पे हमने ऑलरेडी देख चुका है। सिंपली मेरा ये जो सर्च एंड देन मेरा ये जो वैल्यू होगा ये कहाँ से आ गया, तो बेसिकली इसे कोई कॉपी कर लेता हूँ मैं, कॉपी एंड देन पेस्ट, ठीक है। ऑल राइट, ये पूरा का पूरा क्यों कॉपी हो रहा है, इसको मैंने copy and then paste, this is it, मेरा इतना काम हो चुका है। एंड ये यूनिक आईडी आपके पास होना जरूरी है। एंड नाउ गाइस ये जो आपको एपीआई आईडी दिखाई देता है, आई मीन आपका जो भी आईडी है, एक बेसिक रूल ये है कि आपको इसको सिक्योर रखना है ताकि बाकी लोग इसका यूज ना कर सके। And for that we use the environment variable dot E N V. मैंने ऑलरेडी उसके ऊपर वीडियो बनाया गया, इस टॉप पे आप लिंक देख सकते हो, उसको एक बार जरूर चेकआउट कीजिएगा। फॉर आई थिंक फॉर आज की वीडियो के लिए, React JS की वीडियो के लिए इतना इज इंपॉर्टेंट, ठीक है। आई मीन इतना आपको कुछ मैटर नहीं करेगा क्योंकि एट द एंड हमें मालूम है कि हम इसको चेंज करने वाले हैं, ठीक है। एंड ऑब्वियसली मैं भी चेंज कर दूंगा। अब मैं चाहूँगा कि आप अपना खुद का आईडी यूज़ करें, ना कि मेरा। चलो ठीक है, इतना मेरा काम हो गया।
अब मैं क्या करूँगा गाइस, यहाँ पे मैं चलता हूँ कॉन्स्ट, तो कॉन्स्ट एंड मैंने यहाँ पे लिख दी रेस्पॉन्स, क्योंकि वी नीड सम रेस्पॉन्स, तो फेच एंड यहाँ पे गाइस सिंपली मैं ये जो यूआरएल पास कर दूंगा, ठीक है। अब मुझे डेटा यहाँ पे मिल रहा होगा, तो उस डेटा को गाइस मुझे कन्वर्ट करना है ताकि मैं प्रॉपर उसको रीड कर सकूँ। सो कॉन्स्ट, ठीक है, मेरा data will be equal to, यहाँ पे मुझे जो भी डेटा मिलता है उसको मुझे कन्वर्ट करना रहता है, ठीक है। सो रेस्पॉन्स जो है उसमें मैं ये इस, एक सेकेंड मैं इस तरीके से पास कर दूंगा जेसन, ठीक है। एंड द बेस्ट पार्ट ये ना गाइस कि ये आपको प्रॉमिस रिटर्न करता है, इट मीन्स फ्यूचर में डेटा विल बी इधर फुलफिल्ड और गेट रिजेक्टेड, तो वो हमें तैयार रहना है कि हाँ भाई डेटा मिलेगा या नहीं, तो उसके लिए we need to write await. And same जब हम उसको कन्वर्ट कर रहे हैं you know रीडेबल फॉर्मेट में, तो भी हमें अवेट का यूज़ करना पड़ता है। एंड ये सब कुछ मैं ट्राई एंड देन कैच के अंदर लिख रहा हूँ, इनकेस कुछ गड़बड़ी हो जाता है तो कैच उस एरर को कैच कर लेगा एंड हमें कंसोल पे वो थ्रो कर देगा। चलो ठीक है, इतना मेरा पार्ट कंप्लीट हो चुका। अब मैं आपको कुछ चीज़ें दिखाना चाहूँगा like console dot log and मैं लेट्स गो विथ डेटा, ठीक है। मैं एज इट इज़ रखता हूँ, मैं ये जो डेटा है दिखाना चाहूँगा कि यूज़र ने जो भी सिटी लिखा, क्या मुझे उस सिटी का डेटा आ रहा है, कंसोल पे मैं आपको दिखाना चाहूँगा, ठीक है। मैं यहाँ पे चलता हूँ, ऑल राइट, useEffect Hook जो है बता रहा है कि इसको भाई आपने डिफाइन नहीं किया, वैसे क्या एरर आ रहा है, use effect is not defined, perfect, उसको हम यहाँ पे कर देते हैं डिफाइन। चलो ठीक है, अब मैं यहाँ पे चलना चाहूँगा इंस्पेक्ट पे, ऑल राइट, इसको मैं वापस एक और बार रिफ्रेश करना चाहूँगा, सब कुछ परफेक्ट है, ठीक है। कंसोल पे मैं जाना चाहूँगा, अब ध्यान से देखना, यहाँ पे मैं रिफ्रेश करूँगा एक बार। ये जो पुणे है, पुणे को मारो गोली, मैं यहाँ पे लिखना चाहूँगा मुंबई, ठीक है। यहाँ पे कुछ नहीं होगा क्योंकि हमने अभी तक कुछ चेंजेस की नहीं है, बट एटलीस्ट मैंने Mumbai spelling I hope perfect है। एंड बूम गाइस, देखो मुझे यहाँ पे एक इन्फो दिखाई दे रहा है, that is unexpected token in, इस तरीके से सत्रहवें नंबर पे। सो गाइस अब हम क्या कर सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। एंड <laughs> बेसिकली मुझे थोड़ा सा समय लगा and I just realised you know क्या हुआ यहाँ पे। एक्चुअल में गाइस मेरा ये जो एपीआई है वो एपीआई कभी भी हम ऐसे कॉल करते हैं कि नहीं ना, मुझे प्रॉपर एपीआई लगेगा यहाँ पे। तो इसको कॉपी कर रहा हूँ, ठीक है। ध्यान से देखा यहाँ पे क्या गलती कर दी, यहाँ पे मैंने एच टी टी पी एस जो हमारा सिक्योर कनेक्शन होता है वो तो मैंने ऑल राइट गाइस, क्योंकि गाइस वो हमें प्रॉपर जेसन नहीं दे रहा था। आप यहाँ पे देख सकते हो जेसन डॉट पार्स वो हमें प्रॉपर फाइल नहीं दे पा रहा था, डेट्स वाई, ठीक है। कंट्रोल एस सेव करता हूँ। अब यहाँ पे ये जो पूना आपको दिखता है इसको मारो गोली, यहाँ पे सिंपली चल के हमें अपना खुद का कोड ऐड करना है इस तरीके से, ठीक है। And, uh, that will be our search value. So मैं लिख देता हूँ search value and I think value perfect. चलो ठीक है, कंट्रोल एस सेव। अब मैं यहाँ पे चलना चाहूँगा एंड बूम गाइस, अब मुझे मेरा मुंबई का पूरा डेटा आ रहा, ऑटोमेटिक आ गया। तो गलती हमने क्या की थी गाइस कि यहाँ पे जो एच टी टी पी एस था वो मैंने नहीं इंक्लूड की थी, बट अब कर दिया तो सब कुछ परफेक्ट हो चुका है। दिस इज इट, इतना ही करना था। अब देखो बहुत इंपॉर्टेंट है एंड डैट इज़ कि यहाँ पे मुझे टेम्परेचर चाहिए, यहाँ पे मुझे ब-, बताना है कि कौन सा सिटी है, क्लाउडेड क्या है कि सनी है कि क्या है, ठीक है। एंड वो सब कुछ बताने के लिए गाइस आप देख सकते हो कि सारा डेटा उथल पुथल है, यू नो। यहाँ पे आप देख सकते हो मेन जो एक ऑब्जेक्ट है उसके अंदर टेम्परेचर है, देन वेदर एक ऑब्जेक्ट है उसके अंदर एक एरे है, एरे के अंदर एक और ऑब्जेक्ट है, देन जाके हमारा क्लाउड बता रहा है। तो ये जो पोर्शन है इसको मैं कैसे टैकल करता हूँ, ध्यान से देखो।
बहुत ज़्यादा सिंपल है, ठीक है। सो गाइस मैं यहाँ पे चलता हूँ। अब मैं ऑब्जेक्ट डिस्ट्रक्चरिंग करने वाला हूँ यहाँ पे कॉन्स्ट, एंड मैं यहाँ पे चलना चाहूँगा। सबसे पहले मुझे क्या चाहिए गाइस, सबसे पहले आई नीड द टेम्परेचर, ठीक है। एंड टेम्परेचर मेरे मेन के अंदर है एंड देन टेम्प के अंदर, ठीक है। तो इसको मैं कॉपी करता हूँ, पेस्ट, यहाँ पे मैं चलता हूँ, मुझे लिखना पड़ेगा मेरा डेटा डॉट मेन इस तरीके से, ठीक है। कंट्रोल एस सेव। तो अब मुझे टेम्प मिल जाएगा। यहाँ पे मैं एक बार console dot log and then temp करके दिखाना चाहूँगा कि मुझे टेम्प में क्या वैल्यू आ रहा है। एंड बूम गाइस, आप देख सकते हो मुझे टेम्परेचर बता रहा है, ठीक है। एंड ये जो टेम्परेचर मुझे बता रहा है ये फ़ारेनहाइट में बता रहा है। एंड यहाँ पे इन्होंने बहुत अच्छे से बताया हुआ है कि अगर आपको टेम्परेचर चाहिए इन सेल्सियस तो आपको यहाँ पे कुछ कोड लिखना पड़ता है, ठीक है। सो एंड लिखना है आपको सिंपली यहाँ पे, एंड देन गाइस सिंपली आपको लिख देना पड़ेगा यहाँ पे मैट्रिक, ठीक है। I hope this is it, you know, sorry मुझे यहाँ पे यूनिट्स भी लिखना पड़ेगा इस तरीके से। तो ये ऑलरेडी उन्होंने अपने डॉक्यूमेंटेशन पे दिया हुआ है इतना, एंड मुझे यहाँ पे all right, I hope everything is perfect and this is it. 302 जो पहले मुझे दिखाई दे रहा था, अब मुझे 28 डिग्री सेल्सियस, 28.99 डिग्री सेल्सियस मुझे मिल चुका है। बेसिकली सेल्सियस में डेटा मुझे आ चुका है। अब मैं थोड़ी देर के लिए क्या करता हूँ इस बी के बदले यहाँ पे मैं सी लिख देता हूँ, कंट्रोल एस सेव करता हूँ, मुझे डेटा नहीं मिलेगा क्योंकि इसकी एक लिमिट है, फ्री वाले का लिमिट है कि आप इतना ही कर सकते हो, उससे ज़्यादा नहीं। तो आपको पता चल गया कि डिस्ट्रक्चरिंग किस तरीके से हो रहा है, ठीक है। इसको मैं हटाता हूँ, यहाँ पे मैं चलता हूँ। Now after temp I need the humidity, and आप देख सकते हो गाइस ह्यूमिडिटी भी ऑलरेडी यहीं पर ही पड़ा हुआ है, ह्यूमिडिटी ऑल राइट यहाँ पे देखो, और प्रेशर भी हमारे पास इधर ही पड़ा हुआ है, ठीक है। सो मैं यहाँ पे चल के humidity and we have our pressure, उसको भी मैं यहीं पर ही पेस्ट कर देता हूँ, दिस इज इट। नाउ ये तीन हो जाने के बाद गाइस आई नीड वेदर का मूड कैसा है। <laughs> अब जैसे आप देख सकते हो मेन एंड देन क्लाउड्स, ठीक है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखो कैसे करोगे गाइस, आप मुझे बताओ। कॉन्स्ट, मुझे जाना पड़ेगा वेदर के अंदर, ठीक है। पहले मैं यहाँ पे चलता हूँ, मेरा ये जो डेटा है, डेटा डॉट मेरा ये जो वेदर है, ठीक है, मैं यहाँ पे चलता हूँ वेदर। देखो वेदर के अंदर एरे है, वेदर एक एरे है एंड बेसिकली ये एक एरे ऑफ एन ऑब्जेक्ट है, ठीक है। सो एरे मेरा पहला जो भी एलिमेंट है जीरो से स्टार्ट होता है ना, डॉट उसके बाद जीरो मतलब इसके अंदर मैं आ चुका हूँ, एंड इसमें मेरा क्या है वो मेन करके जो भी है डॉट मेन, ठीक है, इस तरीके से। एंड आई थिंक मुझे मेन लिखने की नीड भी नहीं है, वो जो मेन है मैं डायरेक्टली यहाँ पे लिखूंगा, एंड वो जो मेन है गाइस उसको मैं कुछ और नाम देना चाहूँगा, एंड दैट्स वाई मैं यहाँ पे इस तरीके से लिख देता हूँ वेदर का मोड, ठीक है। मैं यहाँ पे सिंपली इस तरीके से वेदर एंड देन मैं लिख देता हूँ मोड, दिस इज इट। तो मैंने क्या किया गाइस, डिस्ट्रक्चरिंग की, साथ ही साथ मैंने उसका नाम भी चेंज कर दिया ताकि मुझे मेन से किसको क्या पता चलेगा मेन मतलब क्या है। अब मैंने वेदर का मोड लिख दिया यहाँ पे, ठीक है। एंड इतना हो जाने के बाद guys I need to go with यहाँ पे simply name will be equal to मैं डायरेक्टली डेटा लिख दूंगा, क्योंकि नेम जो है आप देख सकते हो सिटी का जो भी नाम है वो बाय डिफॉल्ट है, उसके लिए कुछ करने की नीड नहीं है। And then guys after name we have this speed, और वो स्पीड किधर है, एंड वो जो मेरा स्पीड है गाइस आप देख सकते हो विंड के नीचे है, dot wind and then speed, ठीक है।
सो आपको इस तरीके से कॉन्स्ट यहाँ पे आपको लिख देना है विंड, आई थिंक वो स्पीड है, and this is it will be equal to data dot wind, आपको इस तरीके से लिख देना है। तो थाना का इसे कितना औसम मैंने आपको बताया था, मैं आपको बताऊंगा एक सिंपल ट्रिक, चाहे अब आपका कितना भी डिव हो आप बहुत ईजिली इसको टैकल कर सकते हो, ठीक है। स्पीड मेरा हो चुका है, नाउ कंट्री मुझे चाहिए। कंट्री अगर आप ध्यान से देखोगे तो मेरा कंट्री कहाँ है, कंट्री यहाँ पे आप देख सकते हो सिस्टम के अंदर है, ठीक है। सो, मैं चलता हूँ कॉन्स्ट एज इट इज़ रख देता हूँ data dot S Y system and यहाँ पे वी हैव आवर कंट्री, ठीक है, एंड साथ ही साथ वी हैव आवर सनसेट। अब देखो सनराइज वो टोटली आपके ऊपर है, एटलीस्ट इतना आपको पता चल गया तो बाकी आप खुद से कर लोगे। दिस इज इट, ठीक है। इतना मेरा काम कंप्लीट हो चुका। अब भी ये सभी डेटा मुझे वन बाय वन चाहिए एंड मुझे डेटा पास करवाना है। अब वो कैसे होगा, उसके लिए इसमें अगेन एक अपना खुद का ऑब्जेक्ट क्रिएट करूंगा। यहाँ पे माई न्यू वेदर लिख देता हूँ, माई न्यू वेदर इन्फो, ठीक है, आप कुछ भी लिख सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है। And will be equal to this is it. And यहाँ पे गाइस आप देखो ये जो भी होगा मेरा टेम्परेचर कॉमा मेरी जो ये ह्यूमिडिटी, हाँ एक काम कर सकता हूँ या एक काम करता हूँ इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ, प्रेशर एंड देन यहाँ पे मेरा ये जो भी है इसको मैं करता हूँ कॉपी, ठीक है, और उधर ही पेस्ट हो गया, यहाँ पे चल के पेस्ट करता हूँ speed, speed, we have our country, country and then we have our sunset, ठीक है, सनसेट इसको मैं हटाता हूँ एंड यहाँ पे मैं कंट्री चिपका देता हूँ, दिस इज इट, कॉमा कर देता हूँ मैं। चलो गाइस आप देख सकते हो कितनी इजीली मैंने अपना खुद का एक यू नो सिस्टम क्रिएट कर लिया, एक ऑब्जेक्ट क्रिएट कर लिया, नॉट सिस्टम। अब ये जो भी डेटा है मुझे इसको अपने स्टेट वेरिएबल में ऐड करना है, तो उसके लिए गाइस मैं अगेन यहाँ पे चलता हूँ, कॉन्स्ट मुझे यहाँ पे चलना पड़ेगा, ठीक है, कॉन्स्ट यहाँ पे मैं लिख देता हूँ गाइस इस तरीके से टेम्प, अब मतलब टेम्परेचर का मेरा जो भी इंफॉर्मेशन है तो टेम्प इन्फो इस तरीके से लिख देता हूँ, कॉमा सेट टेम्प एंड इस तरीके से मेरा इन्फो, ठीक है, will be equal to use state, all right perfect. इसको एज इट इज छोड़ो फिलहाल, ये मैं इसको रख देता हूँ एक एम्प्टी एरे, ठीक है, आ, एक एम्प्टी एरे भी नहीं बोल सकते, एक एम्प्टी रख देता हूँ, खाली कुछ भी नहीं है, सिम नॉर्मल है, तो एम्प्टी डेटा आप कह लीजिए। कॉपी करता हूँ, ठीक, यहाँ पे मैं चलूँगा, ऑल राइट नॉट वहाँ पे, यहाँ पे मैं चलना चाहूँगा इस तरीके से सेट इन्फो एंड इस तरीके से मैं गाइस यहाँ पे रख के ये जो भी मेरा डेटा है कॉपी एंड देन पास, तो मैंने बेसिकली ऑब्जेक्ट पास कर दी यहाँ पे, ठीक है। आप चाहो तो गाइस यहाँ पे एक काम करते हैं, एक एम्प्टी ऑब्जेक्ट ही पास करवा देते हैं कि नहीं। ऑलराइट, आज मेरा माउस वर्क नहीं कर रहा, पता नहीं क्या हो गया, बट जो भी होगा गाइस आई होप आपको मजा आ रहा होगा। एंड आपने देख लिया कि गाइस एक एपीआई के साथ हम कैसे डील करते हैं, क्योंकि इतने सारे डेटा मुझे चाहिए था, उसको मैंने कितनी ईजिली एक ऑब्जेक्ट में स्टोर की एंड यहाँ पे बस मैंने पास कर दिया। दिस इज इट। अब यही जो डेटा है मुझे वन बाय वन यहाँ पे उनको कॉल करवाना है। एंड ह्यूमिडिटी की स्पेलिंग रॉन्ग मैंने लिख दी है, तो कंट्रोल एस सेव करता हूँ। I hope now everything is perfect, awesome. अब गाइस हमें खाली इतना करना है कि ये जो भी डेटा हमें यहाँ पे दिख रहा है मुझे उसको यू नो खाली यहाँ पे ऐड कर देना और कुछ नहीं करना है। इतना ज़्यादा सिंपल है, लेकिन मैं इतना कुछ एक ही पेज पे नहीं रखना चाहूँगा। सो मैं यहाँ पे चलता हूँ, वेदर के बाद मैं न्यू फाइल क्रिएट करूँगा।
आप लिख सकते हो यहाँ पे वेदर कार्ड, ठीक है, वेदर कार्ड कुछ भी आप लिख सकते हो डॉट js, ठीक है। इसमें react एरो फंक्शन वो तो लगने ही वाला है, you know, तो इसको मैं हटाता हूँ, परफेक्ट। एंड अब ठीक इसमें मैं क्या करूँगा, ये जो मेरा आर्टिकल वाला पोर्शन आपको दिख रहा है तो पूरा इसको गाइस मैंने डिलीट कर दिया। आप देख सकते हो कितना ऑसम एंड सिंपल सा दिखाई दे रहा है अभी ये, ठीक है। यहाँ पे चल के ठीक इसके अंदर मैं पेस्ट करना चाहूँगा, दिस इज इट. अब इस तरीके से जब मैंने पेस्ट कर दिया, अब वो सभी डेटा वन बाय वन जो मैंने यहाँ पे गेट किया है मुझे उसको एज अ प्रॉप्स यहाँ पे पास करवाना है, ठीक है। अब मैं वो कैसे पास कर करवा सकता हूँ, I mean it's super duper easy. आप चाहो तो इसमें कॉन्टेक्स्ट पे यूज़ कर सकते थे, यूज़ कॉन्टेक्स्ट यूज़ कर सकते हो, लेकिन मैं आपको सिंपलेस्ट बताता हूँ with the help of props and वो बहुत ईजिली इस पर वर्क कर जाएगा। सो, यहाँ पे मुझे चलना है, ये जो भी मेरा वेदर है, ठीक है, कंट्रोल डी कंट्रोल डी करो एंड यहाँ पे ये जो पहला इसको आपको कैपिटल करना पड़ेगा। सबसे पहले हम इसको गेट करेंगे, टॉप पे मैं चलता हूँ, सबसे पहले यहाँ पे इसको मैं इंपोर्ट कर लेता हूँ, ठीक है। So we need to import weather card from dot forward slash weather card dot जैसे तो हमें you know लिखने की नीड नहीं है। ये जो वेदर कार्ड अब एक कंपोनेंट ये बन के रेडी हो चुका है। मैं यहाँ पे चलना चाहूँगा simple and it's super duper easy, weather card and this is it. अब ध्यान से देखो, ये जो पोर्शन है that is set info and basically ये टेम्प इन्फो जो है गाइस इसको मुझे अब पास करना है, ठीक है, एज अ प्रॉप्स। तो मैं यहाँ पे चलता हूँ, temp info will be equal to temp info, ठीक है, एंड दिस इज इट. मेरा ये पार्ट कंप्लीट हो चुका है एंड यही सेम टेम्प इन्फो को मैं कॉपी करूँगा, यहाँ पे मैं चल के गाइस इस तरीके से यहाँ पे एज अ प्रॉप्स पास कर दूंगा एंड मैं चाहूँ तो गाइस इसको डिटो यहाँ पे जो इन्होंने किया है, ठीक है, इन सबको मैं कॉपी करूँगा इस तरीके से। यहाँ पे मैं चल के गाइस बहुत ही सिंपली कॉन्स बेसिकली डिस्ट्रक्चरिंग करूँगा अपने, ठीक है, ध्यान से देखना, paste and will be equal to my ये जो भी टेम्प इन्फो आपको मिल रहा है, दिस इज इट. इतना ज़्यादा सिंपल था ये, ठीक है। एंड अब एक चीज़ मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि ये जो मेरा टेम्परेचर है यहाँ पे सपोज ये जो भी मैंने लिखा है, ठीक है, इसको मैं हटा के इस तरीके से you know हम डायरेक्टली जावास्क्रिप्ट का पार्ट लिख सकते हैं इनसाइड अ कर्ली ब्रेसेस। यहाँ पे मैं खाली इस तरीके से टेम्प लिख दूंगा, मतलब ये वाला टेम्प, ठीक है। एंड अगर मुझे यहाँ पे डेटा मिलता है तो ये सब कुछ वर्क कर रहा है, बट हमें डेटा <laughs> नहीं मिल रहा है, ठीक है। तो वो जो डेटा क्यों नहीं मिल रहा है मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा। यहाँ पे जैसे मैंने इतना लिखा एंड यहाँ पे हमने एक कॉन्स्ट की, तो ये जो टेम्प का डेटा का इस मुझे यहाँ पे मिल जाना चाहिए था, लेकिन वो नहीं मिला क्योंकि यहाँ पे हमने अभी भी उसको रॉन्ग लिखा। तो it is my B and boom guys see 25 degree Celsius मेरा वर्क कर गया, हो गया मेरा काम। अब मुझे क्या करना है, खाली सपोज ये जो मेरी आ, आपको मैं जैसे दिखाना चाहूँगा, सपोज ये जो पुणे है, ठीक है, मैं पुणे के बदले क्या है वो मेरा नाम है, कॉपी, ठीक है। अब जहाँ पे भी आपको पूना दिखता है, पूना है यहाँ पे, सो यहाँ पे चल के खाली आपको नाम लिख देना है। आपको याद है कंट्री, कॉपी इंडिया के बदले कंट्री ऐड कर देना है, दिस इज इट. अब आप देखो गाइस पुणे इंडिया ऑटोमेटिक हो गया। यहाँ पे मैं चल के मैं यहाँ पे इस तरीके से लिख देता हूँ मुंबई, एंड बूम गाइस, मुंबई का जो भी डिग्री सेल्सियस है यहाँ पे आप देख सकते हो मुंबई एंड इंडिया। सेम उसी तरीके से गाइस अब आपको खाली ह्यूमिडिटी के बदले ह्यूमिडिटी कॉपी करना है। यहाँ पे ये जो दिखता है ह्यूमिडिटी, इस जगह पे आपको वो ह्यूमिडिटी चिपका देनी इस तरीके से, ठीक है। एंड आई थिंक ये कॉमा यहाँ नहीं लगेगा एंड ह्यूमिडिटी में ये टाइम, टाइम कुछ होता भी नहीं है। उसी तरीके से गाइस आपको अब वन बाय वन ये जो आपका सनसेट की जो भी टाइमिंग हो रही होगी आपको कॉपी करना है एंड यहाँ पे आपको वो जो सनसेट है चिपका देना है, ठीक है। एंड उसी तरीके से गाइस आपका ये जो स्पीड है, यहाँ पे जो स्पीड बहुत हम, आ, यहाँ पे चलना है, चिपका देना है। एक सेकेंड कहाँ गायब हो गया, ऑल राइट यहाँ पे मैं चलना चाहूँगा, ठीक है, इस तरीके से हटा के एंड ऑल राइट गाइस इस तरीके से मेरा ये स्पीड मेरा काम हो गया, ठीक है। ऑल राइट यहाँ पे जो प्रेशर है इसको भी मैं हटाना चाहूँगा एंड यहाँ पे मैं इस तरीके से लिख देता हूँ प्रेशर, दिस इज इट। अब आप देखोगे गाइस ऑटोमेटिक मुझे सारा डेटा आ रहा है। एक प्रॉब्लम है एंड डेट इज की गाइस ये जो पोर्शन दिख रहा है आपको 162 वाला जो दिखाई दे रहा है, अभी ये जो पोर्शन है इसको मुझे कन्वर्ट करना होगा टाइम में, तो वो मैं कैसे कर सकता हूँ, ठीक है गाइस, वो बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, टॉप पे आना पड़ेगा इस जगह पे, ठीक है। यहाँ पे ध्यान से देखो गाइस, मैं लिख देता हूँ converting let seconds will be equal to मेरा ये जो भी सनसेट की वैल्यू है, ठीक है। बेसिकली सेकेंड्स को मुझे टाइम पे कन्वर्ट करना है, ठीक है। सो वेयर मैं यहाँ पे let's go with let only फिलहाल के लिए मैं यहाँ पे लिख देता हूँ गाइस इस तरीके से डेट विल बी मेरा ये न्यू डेट जो मैंने लिखा यहाँ पे सिंपली, ठीक है। एंड ठीक इसके अंदर गाइस मैं क्या करना चाहूँगा कि मेरा जो ये सेकेंड है उसको मैं मल्टीप्लाई करना चाहूँगा वन थाउजेंड से। यहाँ पे जो भी टाइम होगा, ठीक है, सनसेट वाला, उसको मैंने वन थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर दिया ताकि मुझे मिली सेकेंड्स मिले। एंड जब मिली सेकेंड्स एक बार आपको मिल जाएगा, हम उसको बहुत ईजिली कन्वर्ट कर सकते हैं टाइम में, ठीक है, जावास्क्रिप्ट की मदद से। इसमें react तो कुछ है नहीं, जावास्क्रिप्ट है। सो लेट मैं यहाँ पे लिख देता हूँ guys time S T R will be equal to, देखो कैसे मैं सिंपल हाँ मतलब फंडा अपना और टेम्पलेट लिटरल्स मैं यहाँ पे लिखता हूँ dollar. It's super duper easy and that is जो भी अब मेरा ये डेट है डॉट मुझे क्या चाहिए, मुझे आवर्स चाहिए। सो गेट आवर्स करके कुछ है, all right get hours, this is it, ठीक है। मुझे यहाँ पे कॉलन इस तरीके से लगेगा, स्पेस देने की नीड नहीं है। अगेन मुझे यहाँ पे डॉलर लगेगा एंड आई थिंक मुझे इसको इस तरीके से क्लोज करना ज़रूरी था, परफेक्ट, ठीक है। एंड अगेन मुझे यहाँ पे इस तरीके से सेम डेट डॉट, अब मुझे गाइस क्या चाहिए गाइस, मिनट्स, गेट मिनट्स, ठीक है। एंड इसको मुझे एज इट इज चिपकाना है एंड जो भी वहाँ पे टाइम होगा सो होगा, मोस्टली वो पीएम होने वाला। अब ये जो टाइम एस टी आर है इसको मैं कॉपी करूँगा एंड सनसेट के बदले मैं चिपका दूंगा एंड बूम गाइस सी, एक सेकेंड, एक कर्ली ब्रेसेस क्या कर रहा है, एक एक्स्ट्रा कर्ली ब्रेसेस है कहीं तो भी ये वाला। एंड बूम गाइस सी, आप देख सकते हो उन्नीस बज के अठारह मिनट, सात बज के अठारह मिनट पी एम में सनसेट होगा। Humidity, pressure and then speed मुझे मिल चुका है। अब सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये है कि सनी में चलो ये ठीक है, एकदम परफेक्ट है क्योंकि हमने सनी यूज़ किया हुआ था वहाँ पे।
एंड मैं आपको बताना चाहूँगा ये जो वेदर का जो मूड है इस जगह पे होगा, ठीक है। सो यहाँ पे वी डोंट नो कि वेदर का मूड किस तरीके का होने वाला है। I mean we need one more event variable यहाँ पे भी, ठीक है। I mean state variable not event variable, const. मैं यहाँ पे चलता हूँ एंड uh, आप कुछ भी लिख सकते हो। मैं यहाँ पे गाइस इस तरीके से uh, लिख देता हूँ वेदर का करंट स्टेट क्या होगा, ठीक है। सो वेदर, ठीक है, यूज स्टेट, चलो परफेक्ट। फिलहाल के लिए मैं इसको एम्प्टी छोड़ देता हूँ, ठीक है। अभी मुझे क्या करना होगा यहाँ पे एक मैं आपको बताता हूँ, फिलहाल एक ही यूज स्टेट यूज़ होने वाला है, तो मैं डायरेक्टली react लिख सकता हूँ। अब मेरा टोटल ये जो वेदर मोड आपको दिखाई दे रहा है इसके ऊपर डिपेंड है कि हमें क्या दिखाना है यहाँ पे। लाइक वेदर मोड अगर सनी है तो सनी दिखाना है, वेदर मोड अगर क्लाउडी है तो क्लाउडी दिखाना है, उस तरीके से, ठीक है। सो मैं क्या करता हूँ यहाँ पे मैं चलता हूँ, मुझे आना पड़ेगा ठीक इसके नीचे यहाँ पे, ठीक है। मैं यहाँ पे आता हूँ गाइस। अब मैं यहाँ पे देखो बहुत ईजिली इसको यूज़ कर सकता हूँ with the help of useEffect hook मैं यूज़ करने वाला हूँ। इसको मैं हटा देता हूँ एंड मैं चाहूँगा कि मेरा ये जब वेदर का जो मूड है अगर उसकी वैल्यू चेंज होती है तो ही सिंपल, ठीक है। एंड यहाँ पे एक और कंडीशन मुझे लगाना है कि अगर मुझे वेदर मूड का डेटा मिलता है तो ही, ठीक है। मैं ऑल राइट एक्चुअल में इसको कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट कर देना है। अगर वेदर मूड का डेटा मुझे मिला तो ही, मतलब एपीआई मेरा अगर चला तो ही मुझे यहाँ पे स्विच केस यूज़ करना पड़ेगा। परफेक्ट, ठीक है। एंड स्विच केस में अगेन मैं यहाँ पे वेदर मोड ही ऐड करने वाला हूँ इस तरीके से। वेदर का मोड क्या था हमारा, ठीक है। एंड उसके बेसिस पे देखो अगर वेदर का मोड था क्लाउड, ठीक है, मैं डेटा देख लेता हूँ एक बार यहाँ पे C L O U D S cloud, ठीक है। अगर वेदर का डेटा होता है क्लाउड, देन यहाँ पे आपको ये जो दिखता है पता है, यहाँ पे जो भी हमें दिखाई दे रहा था उसको मुझे ऐड करना है। एंड एंड वो जो मेरा स्टेट वेरिएबल होगा वो होगा मेरा वेदर स्टेट। मैं यहाँ पे चलूँगा weather state, sorry not weather state, ये सेट वेदर स्टेट होगा, सेट वेदर स्टेट यहाँ पे इस तरीके से। एंड यहाँ पे गाइस सब मैं पता क्या करूँगा, डबल कोट्स के अंदर डब्ल्यू आई सॉरी इस तरीके से day hyphen and then cloudy में लिख दूंगा इस तरीके से, ठीक है। एंड दिस इज इट। अगर अब क्लाउड्स वाला कहीं पे भी अगर हमें वेदर का वो जो मूड दिख गया तब मैं उसको ये दिखाना चाहूँगा। तो सिंपली जब भी अगर क्लाउड्स होगा तो गाइस हमें ये वाला जो भी आइकन है वो दिखाई देगा सिंपली। अब उसी तरीके से इसी को ही मुझे गाइस कॉपी करना है, पेस्ट एंड देन पेस्ट। तो मैंने आपको बताया था स्टार्टिंग में लाइक अगर क्लियर होता तो उसके लिए हमने कुछ लिखा नहीं था, लेकिन मैं यहाँ पे चल के लिखना चाहूँगा गाइस हेज। अगर यहाँ पे हेज होता है, ठीक है, तो मैं यहाँ पे लिखना चाहूँगा इस तरीके से फॉगी वाला डे। एंड देन मैं यहाँ पे चलता हूँ, all right we have clear करके सनी का कुछ था नहीं। सो अगर सब कुछ होता है clear then we have again यहाँ पे ऑल राइट गाइस मैंने एक्चुअली क्लियर पे भी कुछ और लिखा है, तो लेट्स गो विथ सनी, यहाँ पे sunny and I think all right perfect.
सो इतना है। एंड देन डिफॉल्ट पे गाइस मैं क्या करता हूँ कि ये जो है इसी को कॉपी एंड देन पेस्ट चिपका देता हूँ। दिस इज इट, ठीक है। तो अब टोटली हमारे वेदर मोड के ऊपर डिपेंड रहेगा कि हमारा स्टेट वेरिएबल क्या होने वाला है एंड वो जो आइकन होगा उसको मैं अपडेट करूंगा ऑन द बेसिस ऑफ जो भी यहाँ पे मोड दिखाई देगा। एंड यूज इफेक्ट बता रहा है कि डिफाइन नहीं किया गया है, इट्स टोटली फाइन क्योंकि हमने हज़ार बार देख चुका है यूज इफेक्ट अगर नहीं किया गया तो इस तरीके से कर देंगे एंड हमारा काम हो जाएगा। एंड अब एक बार देखते हैं कि use effect is not defined. Use effect यहाँ पे यूज इफेक्ट गाइस ये ऑलरेडी डिफाइंड है, अभी तो हमने जस्ट डिफाइन किया। एंड बूम गाइस आप देख सकते हो यहाँ पे हमें डेटा दिखाई दे रहा है, सब कुछ जो भी डेटा आ रहा है वो सब कुछ dynamic हमारे रियल एपीआई के थ्रू हमें मिल रही है, बट यहाँ पे मुझे वो आइकन नहीं दिखाई दे रहा है, ठीक है। एंड उसका रीज़न है कि कुछ ऐसा है, so dollar curly braces and ये जो मेरा वेदर स्टेट है इसको मैं करूँगा कॉपी, ठीक है। यहाँ पे मैं कर दूंगा पेस्ट एंड सिंपली मैंने पेस्ट कर दी। आपको यहाँ पे बैक टिक देना है इस तरीके से। This is it and boom guys see. अब अगर सनी है तो मुझे ये दिखाई दे रहा है लेकिन वो नहीं दिखना चाहिए, ठीक है। मैं एक बार जरूर चेक करना चाहूँगा क्या ये परफेक्टली वर्क कर रहा है। मुंबई लिखता हूँ and sunny, all right boom guys, अब आप देख सकते हो मुझे सनी पे ये परफेक्टली दिखाई दे रहा है। एंड मैं यहाँ पे चल के गाइस दिल्ली करना चाहूँगा, let's go with Delhi. Delhi में कैसा ऑल राइट गाइस, एक चीज़ हम देख सकते हैं कि मुझे ये सनी ही दिखाई दे रहा है जबकि ऐसा होना नहीं चाहिए, ठीक है। तो वेदर का जो भी स्टेट है यहाँ पे आप देख सकते हो मेरा वेदर स्टेट, उसको मैं गाइस डिफाइन कर रहा हूँ जब जब हमारा यहाँ पे वेदर का जो भी मूड है वो चेंज होता है, ठीक है। तो ये जो मेरा वेदर मूड है उसके बेसिस पे हम सब कुछ देख रहे हैं यहाँ पे। ऑलराइट गाइस, तो आई जस्ट रियलाइज कि हमने सनी के बदले तो कुछ चेंज ही नहीं किया। यहाँ पे मुझे चेंज तो करना पड़ेगा, मुझे यहाँ पे लिखना पड़ेगा गाइस हमारा जो वेदर का मूड है, this is it and boom guys. Now अब आप देख सकते हो मिस्ट, <laughs> ऑसम गाइस, अभी तक हमने मिस्ट के बारे में भी देखा नहीं है, तो दिस इज इट। मैंने कहा था ना जैसे जैसे हम वर्क करते गाइस हमें एक एक चीज़ पता चलता है क्या है क्या नहीं है। तो ये सो गाइस ये जो मिस्ट है इसको भी मैं कॉपी कर लेता हूँ, यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। एंड आई थिंक ये जो मिस्ट होगा वो इस तरीके से नहीं, इस तरीके से होगा, ठीक है। मिस्ट मतलब हल्का सा फॉगी टाइप, अगेन वही सेम चीज़ है। सो गाइस मुझे इतना कुछ <laughs> मिल तो नहीं रहा है, ये जो डस्ट है वही मैं चिपका देता हूँ यहाँ पे, ठीक है। अगर मिस्ट आया तो हमें डस्ट दिखना चाहिए। एंड अगर मैं यहाँ ऑल राइट गाइस ऑसम देखो आ चुका है। मैं उसी तरीके से गाइस अगर मैं यहाँ पे लिख देता हूँ और लेट्स गो विथ पोखरा, ठीक है, जहाँ मैं बॉर्न हुआ था, एंटर हिट करता हूँ एंड बूम गाइस आप बहुत क्लियरली देख सकते हो पोखरा नेपाल का है, जहाँ पे मैं बॉर्न हुआ था नेपाल में। आप देख सकते हो नेपाल दिखा रहा है, क्लाउड क्लाउड आ चुका है, degree temperature, sunset, humidity, pressure, speed सब कुछ आ चुका है। So this is it guys, आज इस वीडियो के लिए इतना ही। आई होप आपको बहुत मज़ा आया होगा। हमने react इन वन वीडियो में कहीं सिर्फ react समझा नहीं, हमने उसको प्रैक्टिकली करके देखा कि कैसे ये वर्क कर रहा है। डिफरेंट डिफरेंट प्रोजेक्ट्स हमने किए, रियल वर्ल्ड एपीआई के साथ आपको मैंने वर्क करके दिखाया कि कैसे आप डेटा गेट कर सकते हो। एंड नाउ ये इसको अगर आप होस्ट कर दोगे इसको देन आप कहीं पे भी यूज़ कर सकते हो। एंड बहुत ही जल्दी इसके ऊपर भी वीडियो आना है कि होस्ट कैसे करना है। एंड बाय द वे मैंने ऑलरेडी एक वीडियो अपलोड कर भी चुका हूँ कि react प्रोजेक्ट को आप कैसे फ्री में होस्ट कर सकते हो, ठीक है। सो गाइस आपको आज का वीडियो कैसा लगा मुझे नीचे कमेंट करके जरूर बताना।
So this is it guys, आज इस वीडियो के लिए इतना ही। लेकिन इसको मैं एक और ट्रिक आपको दिखाना चाहूँगा जाने से पहले। देखिए गाइस, यहाँ पे मैंने कुछ इस तरीके से किया, राइट। यहाँ पे मुझे इसको डिस्ट्रक्चरिंग करना पड़ा, क्यों ना क्या हो इन सबको मैं कॉपी करूँ and instead of temp info directly यहीं पर ही चिपका दूँ, तो मुझे इतना कुछ लिखने की नीड नहीं पड़ेगी, ठीक है। मैंने डायरेक्टली यहाँ पे डिस्ट्रक्चर किया एंड वो जो डिस्ट्रक्चर के डेटा को मुझे पाने के लिए पता क्या करना पड़ता, टेम्प इन्फो को भी नीड नहीं पड़ती। मेरा जो टेम्प इन्फो जो स्टेट वेरिएबल है डायरेक्टली स्प्रेड ऑपरेटर यूज़ करता। अब बाय डिफॉल्ट डिस्ट्रक्चर हो गया, टेम्प इन्फो के अंदर मुझे सिर्फ और सिर्फ ये सब डेटा मिल रहे होंगे। इन सब डेटा को गाइस मैंने यहाँ पे डायरेक्टली डिस्ट्रक्चर कर दिया, दिस इज इट। अब मैं यहाँ पे चलता हूँ, फिर भी मुझे डेटा मिल रहा है। <laughs> था ना ये ऑसम ट्रिक। तो यही है गाइस, डिफरेंट डिफरेंट ट्रिक्स है जो आप जैसे जैसे प्रैक्टिस करोगे, जैसे जैसे आप समझोगे कॉन्सेप्ट को, आपको पता चलता जाएगा। एंड दैट्स वाई मैंने कोई एकदम use you know e commerce project वो सब ऐड नहीं किया, क्योंकि गाइस आठ नौ दस घंटे लगते हैं एंड मुझे मालूम है आप में से बहुत सभी लोग देखते भी नहीं उसको, ठीक है। सो दैट्स वाई गाइस इस प्रोजेक्ट को रखा था कि छोटे छोटे प्रोजेक्ट के थ्रू आपको पता चले कि कैसे वर्क करना है एंड देन वो ई कॉमर्स भी मैं जल्दी लाऊंगा एंड उससे भी आपको पता चल जाएगा। तो गाइस उस वीडियो को भी देखने के लिए मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि आपको नोटिफिकेशन जरूर आता रहे। So this is it guys, आपको ये प्रोजेक्ट कैसा लगा नीचे कमेंट करके जरूर बताना। So this is it guys, आज इस वीडियो के लिए इतना ही and I really hope guys आपको बहुत ही मजा आया होगा, क्योंकि हमने basic to advance with five project complete React JS को देख लिया है, समझ लिया है एंड I know अब आप मास्टर जरूर बन चुके होंगे। Now it's totally up to you कि आप कितना प्रैक्टिस करते हो, आप कितना हार्ड वर्क करते हो इस सारे कॉन्सेप्ट को एकदम समझ के एक रियल वर्ल्ड प्रोजेक्ट में इंप्लीमेंट करने के लिए, ठीक है। हालांकि मैंने आपको ऑलरेडी दिखाई चुका है। सो गाइस बताना चाहूँगा आपको वीडियो कैसा लगा प्लीज़ नीचे कमेंट कीजिएगा, अपने सभी दोस्तों को सारे सोशल नेटवर्किंग साइट्स पे जरूर शेयर कीजिएगा एंड बताना चाहूँगा गाइस इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। एंड अगर आप मेरे ऐसे ऑसम कंटेंट देखते रहना चाहते हो, अगर आप मेरे चैनल को सपोर्ट करना चाहते हो, देन गाइस प्लीज मेरे चैनल thapa टेक्निकल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। राइट साइड में एक रेड कलर का बेल आइकन एक घंटी दिखाई देगा, हिट कीजिए, क्लिक कीजिए ताकि आप डेली ऐसे ऑसम वीडियोस को मिस ना करें। So till then guys, thank you so much, take care.